इसके बाद आता है मालिक, chapter number 4, इसके बाद एक और इसमें है Cobb-Douglas, Cobb-Douglas production function, yes, इसके बाद यहाँ पर आता है मालिक, Cobb-Douglas production function, वो आपको पूछा जाता है, Cobb-Douglas production function, वो आपको पूछा जाता है, 2 मिट रुकिएगा, यहाँ पर एक और चीज पूछी जाती है आपको, type of cost यहां पर एक और चीज आपको पूछी जाती है type of cost यहां दोगा तो accounting cost था direct cost था, indirect cost था, sunk cost था incremental cost था, वो चीज आपको पूछी जाती है, फिर एक और चीज आपको पूछी जाती है fixed cost variable cost फिर आता है, अच्छा total cost फिर आता है average fixed cost average variable cost average total cost यह वह concept है जो आपको next पूछे जाते हैं और इसके साथ साथ इसके कर्व भी पूछे जाते हैं इसके साथ साथ इसके क्या पूछे जाते हैं करव बना के आना का यह करना को सौल करना इसके बाद मारिके इसके बाद के बाद काय है। मार्किट सब्सेरा क्वेशन को आपको banks एया तो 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 नैस्टनल मार्केट इंडरनाशनल मार्केट जोगरिफिकल मार्केट रीजनल मार्केट वह सारे मार्केट इसके इन्दर में आते हैं इसके बाद फिर आपको चालू होता है प्राइस यह सबसे इंपोर्टन जहां से mcq आएंगे कि price कैसे determine होंगे यह वो point है जिसमें से mcq आते हैं और फिर तीसरा आता है type of market इसमें से भी सबसे ज्यादा mcq आते हैं याद होगा तो market चार प्रकार के होते थे perfect competition, monopolistic, monopoly and oligopoly याद आ रहा है तो इस chapter में यह दो पर जाता ध्यान देना पहले वाले पर नहीं भी दिया तो भी चलेगा mcq यहां से फसेंगे यह और last में आपको याद होगा तो आपका chapter था chapter था BC कौन सा बिटा, business cycle, chapter कौन सा था बिटा, business cycle, अब business cycle के अंदर में तुमको क्या पूछा जाएगा, सबसे पहले तुमको चार phases पूछी जाते, expansion, peak, contraction and through या recession, yes or no, यहां mcq नहीं आता बच्चा maximum यही चार पढ़के चल जाता और यहां mcq नहीं फस्ता, फस्ता है indicator में कौश्चन बनते हैं indicator पे, yes, जो indicator वाला concept अब लड़कों के लिए था, लड़कों के लिए नहीं था, यादे, लड़किया लड़किया लेफ्ट देखे राइट चले जाती थी, इसलिए indicator वाला उनके लिए नहीं था, तो मारने वाली नहीं है मेरको, नहीं ना, आठी है, so indicator वाला concept था, जिसके ओपर question फूछते हैं, फिर internal and external causes, internal and external causes, कि आखिरियो होते क्यों है, internal and external causes, यानि यह दो पर focus ज्यादा करके जाना, पहले वाले जो है, वो तुमको by default में याद आ जाएंगे, expansion, pk, contraction, वो by default में, तुमने एक बार class में भी पढ़ा है, तो भी तुमको येस, तो चलो, आज हम marathon चालू करने जा रहे है, इको का marathon शांदार तरीके से चालू करने जा रहे है, मैं आप सबको option देता हो, कोई भी chapter तुम्हारे मर्जी से उठाओ, वहां से चालू करेंगे, कि मैं मेरे मर्जी से उठाओ, जल्दी से बताओ, मैं मेरे मर्जी से तुम्हारे मरजी से उठाओं हां बोलो एक मिन ऐसा चिलना ना गायको जल्दी से सहाथ उपर कर देने का गेम और चाप्टर नुमर वन वा मतलब यह मैराथान से आउट हो गया बर ना चाप्टर नूमर फाइव यह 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 चाप्टर नमबर बूलो बिटा फॉर ठीक लेटस्टार्ट कि आहाँ हाँ जी विया चाप्टर नमबर फॉर अब बड़े ध्यान से सुनिये यह जो मैरतों है मैं चाप्टर नमबर फॉर से चालू करने जारों मोई पढ़ाएंगे हम सभी पर हम चलू करने जा रहे है चाप्टर नमबर चार से सुनो सब्सक्राइनoda चाप्टर नमबर फोर किसके उपर बेज रहें कि मार्केट एंड टाइप तो भया इसके तीन यूनिट है त्यांद सुनना इसके किते यूनिट है तीन लिखते रहना बिना बूले राइट सर यूनिट नमबर वन आपका होता है मार्केट यूनिट नमबर टू आपका होता है बोलो बिटा प्राइस और यूनेट नमबर थ्री आपका होता है बेटा डिफ्रेंट टाइप ओफ मार्केट एंड प्राइस आज की दिन 100 परसेंट फोकस करके जाना मार्केट एंड प्राइस पूछ इधर-उदर मत देखना आज की दिन ध़्यान लगा है तो इंटर में व वापस मिलेगी है इना फुर्स्ट फ्लोर से थाड़ फ्लोर पर पहुंच जाओगे नहीं तो यहां से सीधा ग्राउंड फ्लोर से आउट इतने मौकें मिलेंगे नहीं, चलिए, सरस्वती माता की जै, चलो, लेट स्टार्ट, सबसे पहले बात आई थी पेटा, unit number one की, unit number one आपको बताता है, market मतलब क्या होता है, unit number one बताता है, market मतलब क्या होता है, क्या तुम्हें याद है, market is a place where buyer and seller bargain for price, याने, market is a place where buyer and seller bargain for price, तो क्या-क्या जरूरी है, क्या-क्या जरूरी है, क्या market में buyer जरूरी है, yes, क्या market में seller जरूरी है, yes, they should bargain for that particular product, अच्छा मुझे एक बात बताईए, क्या economics में market मतलब कोई fixed place होता है, नहीं, so market does not refer to a fixed place, market does not refer to a fixed place, market कोई fixed place की बात नहीं कर रहे हैं, हम market का मतलब भूलते हैं, market for a commodity, market का मतलब क्या है, बुलो बटा, commodity, हम कोई fix place की बात नहीं कर रहे हैं, हम बोल रहे हैं, market for a commodity, for example, cloth, cloth is a commodity, तो हम cloth के market की बात कर रहे हैं, ना की cloth कहां मिलता है, तो हम किसी पेट की बात नहीं कर रहे हैं, हम product की बात कर रहे हैं, अच्छा जी sir, sir, अब तीसरा point आता है, type of market, अब market के कई प्रकार है, type of market, सबसे पहले on the basis of geographic location, सबसे पहले बनता है, geographic location की basis पे मार्केट में, सबसे पहले आता है local market, सबसे पहले क्या आता है local market, अभी local Markets मतलब कया है जो आपके local area harua local region के अंदर का Markets होता है उसको हम कहते है local कर डी जिनल मारकेट डूसरा क्या मारकेट मारकेट री मार्केट क्या होता है जैसे leben see market yard आज पूलिए की जितनी सबस्झे है यह सारी इसारी के बिट मार्केट के अंदर में आती है तो इसको हम कहते है रीजिनल मार्केट एक रीजन का मार्केट यस जैसे अगर मैं स्ट्रॉबेरी की बात करूं तो यह हो गया महामलेश्वर तो महामलेश्वर इस अ मार्केट फॉर स्ट्रॉबेरी राइट तीसरा होता है नैशनल लेवल मार्केट तीसरा कॉन सा होता के basis पर हमारा पास cya market everybody repeat with me local market regional market national market international market logic clear है मालिक सबका ठीक है यह geographic location के basis पर हुआ दूसरा कई market जो based होते है वो time based होते है कैसे based होते हैं time based होते है पहला होता है very short period market पहला कॉन सा market होता है very short period मार्केट फरेग्जाम्पलन Canberink कि सबærमर्केट यह कि किरे पेरिशबल की अरО कर्द क्षाशब केzer गोड़ए मोबाइल muj बहुत इजी जल्दी जल्दी अपग्रेड होते हैं तो इन मार्केट फ injakन फ्रेक्ट का यह जल्दी जल्दी चेंज होता है हिस वह कहता है short period market फिर आता है बटा long period market long period market के example क्या है sir durable goods for example AC yes AC को 10-10 साल कुछ नहीं होता तो इनका जो market है यह long period market होता है और एक होता है very long period market एक होता है very long period market very long period market कौन से हो गए sir let's say railway railway के जो coaches होते है यह बहुत लंबे सालों तक के टिकते है Airline बहुत लंबे सालों तक के टिकती है, Buildings बहुत लंबे सालों तक के टिकती है, तो इनके जो market हो गए, यह बहुत long period market हो गए, yes or no, तो time के basis पे भी market होता है, बोलो कौन कौन सा, very short period, short period, long period, very long period, are you getting the point, yes, अच्छा जी sir, अच्छा जी sir, sir, इसके बाद में nature of transaction के basis पे होता है, nature of transaction के basis पे भी market होता है, एक होता है, spot market, एक क्या होता है, spot market, spot market को एक और नाम से जाना जाता है, cash market, गया, कोई product लेना था, for example, chocolate लेना था, बरवर है, आप गये, पैसे दिये, chocolate ले लिया, simply, short period market, with nature of transactions, spot market, yes, एक होता है, कौन सा बेटा, बोली जल्दी से, forward और future, forward और future, forward और future, forward और future market क्या होता है, सीधे शब्दों में भाई सा, उधारी, उधारी, आज product ले लो, पैसा कर देंगे, future date पे देंगे, तो यह हो गया आपका forward या future market, जिसको हम क्या बोलते हैं, या credit market भी बोलते ह है, इसको अलग शब्दों में क्या का जाता है, credit market भी कहा जाता है, इसके बाद में, nature of transaction के बाद में आता है, regulation के basis पर market, पहला होता है, कौन सा? regulated market, कौन सा होता है बोलो बेटा, regulated market, regulated market कौन सा है बेटा, let's say SEBI, SEBI किसको regulate कर रही है stock market को, याद आ रहा है क्या, तो यह हो गया regulated market, मतलब कोई authority है जो उसको regulate कर रही है, for example insurance, insurance को कौन regulate कर रहा है, IRD है, telecom को कौन regulate कर रहा है, यह हो गयен मारेट दूसरा हो गया अन्रेगुलेटेड मार्कट अब अन्रेगुलेटेड मार्केट आपने इसाफ से आप कुछ भी भाव बोल सकते हो ए ऩह दो लोग हैा अब जाधा भी बोल सकते हो एसनो को पुछ फ्राइस को करें अच्छा जी रेगुलेशन के अलावा एक होता है वाल्यूम मेंले होता है एक तक patience करते हैं कुछ लोग होते हैं काय में deal करता है wholesale, wholesale market हो गया yes wholesale as well so for example prestige for male clothes आप सभी जानते है prestige का जो ground floor है यह male clothes का retail market लक्समी रोड पर जाओगे रीटेल मार्केट है कोई भी शॉप पर जाओ जाकर एक शर्ट लेलो निचे नहीं देगा क्योंकि वो होलसेल मार्केट है वहां जाओगे देगा क्योंकि वो रीटेल मार्केट है तो वॉल्यूम के बेसेस पर किते मार्केट हुए दो लास्ट कॉम्पिटीशन यादा रहा है कॉम्पिटीशन के बेसेस पर मार्केट था पहला था पर्फेक्ली कॉम्पिटेटिव पर्फेक्ली कॉम्पिटेटिव मार्केट दूसरा था इंपर्फेक्ली कॉम्पिटेटिव मार्केट दूसरा था imperfectly competitive market यहां पर selling identical products perfectly competitive market वो market होता है जहां पर सारे लोग many buyer many seller similar product sell कर रहा है सीदे शब्दों में भाहिया एफसी रोड सीदे शब्दों में भीया कौन सब्दा एफसी रोड women oriented market yes or no वहां पर mail जा भी रहा है तो क्यों या तो थैली पकड़ने या तो पैसे ले देने बात समझ वहां पर जा भी या तो तीसरा आंकों को शांती देने तीन आरे लॉजिक समझ ना भाई तीन तरह के लोग है न वहां पर बरे बरे की नहीं या तो एक थैली पकड़ने वाले दूसरा पैसे देने वाले और तीसरे कौन कि दूसरों कुछरी खरूदी करते दिखने वाले ऐसे तीन तरह के-क मार्किट कितरों के मार्ट फारती इसको भोलते परफेकली कॉमपे टीम मार्किट सर क्या हम सकते हैं시면 वह भी perfectly competitive बोल सकते हो yes many buyer many seller selling similar और identical goods एक होता है imperfectly competitive market एक कौन सा होता है imperfectly competitive market हम इसको क्या कह सकते हैं हम इसको कह सकते हैं कि imperfectly competitive market के अंदर में जिसको हम oligopoly market भी बोल सकते few seller many buyer yes हर एक का अपना एक unique character है हर एक का अपना उनिक करेक्टर है और सबके सब बिल्कुल कैसे बिटा अलग चलो 123 स्टाइप आफ मार्केट जल्दी से बोलो कितने बेज़े पहले पर बेज़े बेज़े बिटा जोगरफिकल लोकेशन पहला बेज़े जोगरफिकल लोकेशन कितने पार्ट होंगे इसके चार एवरिबाडी कहां वेरि शॉट शॉट्र लॉंग भरड़ाएया लाओ मझे ले तरहोंग निकालना है थीक है यह वह नहीं मझे चाहिए बीच भीच में समंझ में हाँ हाँ हम तो कैसे धोगा आपके दोस्त को सब्सकर हाँ क्जाट कर अपने दोस्त को एमेजीन कर अपना दोस्त कैसा वेरीस पर कुछ और दोस्त शॉर्ट बंट कुछ और लॉंग फिर वेरी लॉंग है अठर Canalải आपने अपने को इमाजिन किया खुद को है हाँ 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 चलो नेचर अफ ट्रांजाक्शन के बीच में किते दो स्पॉट मार्केट मतलब कैस्ष पैसा दे प्रोडक्ट ले दूसरा कैसा उधारी फॉर्वड और फ्यूचर यहीं पे आपको टाइप ऑफ मार्केट्स ट्रक्चर यहां पे अपको ताइप अपने आपको किया आपको अपिध स्ट्रक्चर ताइप आफ मार्केट स्ट्चर भी मिलीगा, मार्केट स्ट्चर के कुछ टाइप है, मैं पहला बताने जा रहा हूं, इसका डीटेल हम यूनिट 3 में देखेंगे, पहला होता है perfect competition, याद आ रहा है तुम्हार को, पहला क्या होता है पिटा, perfect competition, अब यह perfect competition क्या होता है, perfect competition के सेंद तेंदर आर्देर मेनी बायर है हां यहां में जवाब देती है आर्या दियर मेनी बायर आर्देर मैनी इसलर सीविलेट forty नो तो गुर्देन दिफ्रेंट नच कहां आर्य यू प्राइसमेकर और क्राइस-टेकर क्योंकिटीशन जौदब लिए तुम ज्यादा भी नहीं रख सकते कम भी नहीं रख सकते स्टेक तबाइस बंबह। मैंने अहां पर मैंने यह एलग नहींत ओस है प्राईज टेकर ठीक है ये जनरल है यूनिट 3 जब पढ़ाऊंगा उसमें हम डीटेल में जाएंगे एक एक कोईट के उपर तो पहले समझेंगे ये मार्केट का स्ट्रक्चर है और पहले मार्केट का स्ट्रक्चर तो मार्केट किस किस तरीके से फॉर्म होता है पहला तरीका फॉर्म होता है perfect competition मेनी बायर मेनी सेलर सेलिंग सिमिलर गूट एक्जामपल सोचते जाना तो तो मारा माइंड ओपन होते जाएगा क्या मैं यहां पर अगेन FC road या लक्षमी road को रख सकता हूं? Yes, FC road मैंने load लिख दिया FC road अब perfectly competitive market many buyer many seller selling similar goods camp हो सकता है, Delhi के अंदर में cannot place हो सकता है तो अलग-अलग जेगा के अंदर में अलग-अलग market हो सकते है, दूसरी चीज Monopoly अच्छा poly का मतलब क्या होता है? seller और Mono का मतलब होता है one तो there is only one seller there is one seller there is many buyer जब देने वाला ही एक है तो प्राइस तो वही होगा जो वू बूलेगा है की नहीं? एक अनार, सो बीमार तो अनार देने वाला बताएगा ना अनार कित्ते का दूंगा बीमार थोड़े न बताएगा तो their price their price maker their price maker अच्छा तीसरा होता है Mono Polistic Mono Polistic के अंदर में many buyer many seller different goods different goods एक तरीके के नहीं अलग अलग विगड़े विगड़े तरीके के goods अच्छा इसका example क्या था? IRCTC Indian Railway Mono Polistic का example क्या है? कोई भी हम mall ले सकते हैं क्या? अगर हम शॉट में बात करें तो हम mall ले सकते क्या? there are many buyer there are many seller but selling different goods mall के अंदर में जब आप जाओगे तो different goods अच्छा ऐसा नहीं है mall के अंदर में कपड़े का दुकान नहीं होगा पर जो कपड़े भी होँगे वो भी किस तरीके से होँगे? अलग-अलग yes or no? and चौथा बोलो बिटा oligo poly oligo poly के अंदर में क्या होता है बिटा? few seller many buyer they are price taker also example क्या है बिटा? telecom हम 150 करोड को टच करने जा रहे हैं सर भारत के अंदर में yes or no? telecom देने वाले कितने? 4 telecom देने वाले कितने? 4 geo हो गया VI हो गया अगर cover जाया तो BSNL भी हो गया और वो Airtail ले देखे 4 चला कितनों को रहे? 150 करोड लोग को तो यह जो मार्केट हो गया कौन सा मार्केट हो गया? oligo poly market are you getting the point? यह चार मार्केट स्ट्रक्चर यहां आपका unit number one क्या होता था? over unit number one जो था यह आपका क्या होता है? over क्या में इसात रिवाइस करने का दम रखते हो बिना बुक देखे? ठीक है? चलो, what is market? market is a place where? buyer and seller bargains buyer and seller bargains for price ठीक है? अच्छा बताईए can there be many buyer many seller? yes market refer to a fixed place? no market refers to a market for a commodity market के type कितने है? आइसा 5 किसके basis पे? geographical time based nature based regulation based volume based competition based ठीक है? market के structure कितने है? 4 perfect competition monopoly monopolistic and oligopoly याद आ रहा है तुम लोग को yes अच्छा अब unit number one का last point आता है unit number one का last point आता है revenue याद होगा तो concept of MR TR AR sir what do you mean by MR marginal revenue total revenue average revenue revenue ठीक है देख बेटा product बेचके तेको क्या मिलेगा revenue ठीक है अब तेको याद दिराता हूँ हम लोगों ने कही न कहीं marginal utility नामका चीज़ जरूर पड़ा होगा marginal utility क्या था एक additional product को बेचके जो utility आती है उसको आप क्या बोलते हो या नीचे आती है marginal utility किसी भी product की उपर जाती है या नीचे आती है नीचे आती है क्यूंकि जैसे ही आदमी एक एक product consume करके ते जाता है उससे मिलने वाली जो utility है यह क्या होती है याद आ रहा है इतना कुछ upsold utility word को replace कर revenue से है marginal revenue एक product बेचके जो revenue आएगा उसको हम क्या कहेंगे marginal revenue so revenue derived from one unit sale of a commodity is called as marginal revenue ठीक है ऐसे मैंने 10 product sale किये तो total revenue बन सकता है क्या बिटा अच्छा अगर बुरा ना लगे सकता है यहाँ मैं जवाब देना total revenue is equal to marginal revenue one plus marginal revenue two plus marginal revenue till marginal revenue in याद आ रहा है what is marginal revenue difference of total revenue total revenue at n unit minus total revenue at n minus one याद आख या जिसी कर रहा हो utility को revenue से replace कर रहा हो utility को revenue से replace कर रहा हो है तो सोचना वियर मार्जिनल रेवेन्यू इस जीरो total revenue is maximum क्या marginal revenue negative भी हो सकता है yes क्योंकि कई बार product loss में भी sale करना पड़ता है तो marginal revenue negative possible है yes possible है पर क्या total revenue negative होगा या declining होगा तो जहां marginal revenue negative हो जाता है total revenue declining हो जाता yes अब average revenue कैसे निकलेगा total revenue divided by number of units क्या निकलेगा क्या विदा average revenue याद आरा है आपको सो सबसे पहले हम लिखेंगे MR फिर लिखेंगे TR फिर लिखेंगे AR marginal revenue it is addition to total revenue by selling one additional unit so it is an addition to total revenue by selling one additional unit क्या ऐसा भी कह सकता हूं marginal revenue is total revenue at n unit minus total revenue at n-1 ऐसा कह सकता हूं क्या marginal revenue is change in total revenue ऐसा भी तो mcq हो सकता है ना रहाया ना अच्छा चैन marginal revenue बी पॉजिटिव जीरो और निगेटिव अच्छा marginal revenue बी पॉजिटिव और निगेटिव अच्छा क्यूं सुनों logic बताता हूं सपोझ मैंने एक प्रोड़क्त बेचा जिसमें से 10 रुपय का profit आया थीक है बात समझना मैंने एक प्रोड़क्त बेचा जिसमें से कितने का profit आया 10 रुपय का profit आया अब दूसरा product अगर मैं बेचूंगा don't you think consumer law of demination marginal utility लगा रहा होगा next product just go same price चाहिए आ लो प्राइस पे चाहिए जब उसको नेक्स पॉर्डट्च लो मज़ें नीजी बढ़ेगा यह मारजिनल रेव्गिवयन्यू कम हो जाएगा यह मारजिनल कम हो जाएगा पर मेरे टोटल ड्रिवेंगरीष होगा इन्क्रीज्व होगा न अ यस okay फिर आपता है बिटा टोटल डविव पिटल रविविनुः गॉटल रविनुः इस total revenue is marginal revenue one plus marginal revenue 2 till marginal revenue n total revenue increases at diminishing rate आपका total revenue increase होता है यार से पूछो तुम्हारे लिए सगी बीवी को सोड़का है मैं पूछो क्यों हो दूसरा प्रोड़क्ट से भी उतना ही रेवन्यू थोड़ेन मिलेगा कंशुमर बोलेगा ना नेक्स्ट प्रोड़क्ट में को सस्ते में दे तो मेरा टोटल रेविन्यू इंक्रीज होगा हमन्हे भार वैर मारिणलेवन्यू इस गेरो ।ोकल रेविन्यू में दे प्र रत्रश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ट focus रिविक्टिवस्टर ए venya n Antonio massage number of units, अच्छा इसको ऐसा लिख सकता हो क्या, average revenue is equal to P into Q upon Q, ये भी एक बार MCQ में पूछा गया है, भाई, total revenue का formula क्या था, total revenue का formula क्या था, P into Q, तो एक बार MCQ में ऐसा पूछा था, कि average revenue is equal to P into Q upon Q, और whatever, it should be P into Q upon Q, अच्छा, आपको बुरा ना लगे, तो GB sir को बीच में लाके सिर्फ पी लिख दू तो चलेगा क्या, तुम्हाला एक सांग हो का, माचा मैं जर पकाए, क्या किला तुम्हीं, अरे बारा काइट्स नहीं किला, क्यों आनी क्यों गिला, जब दो लोग, जिनकी सोच मिलती हो, एक साथ आते तो वो अलग ही हो जाते हैं, वो भीड में से अल आवरेज रेवेन्यू क्या शो करता है, प्राइज, आपका आवरेज रेवेन्यू ही क्या शो करता है, प्राइज, समझ में आया, तो आवरेज रेवेन्यू के ऊपर यह है, चार बनने वाले MCQ, यह चार MCQ बन सकते हैं, आवरेज रेवेन्यू पर, यह चार MCQ बन सकते हैं, पक्का मालिक चलिए यहां आपका यूनिट वन पर्फेक्ली ओर होता है चलो फिर से एक बार तर्ड रिविजिन कि मार्कित मतलब वेरब और एंचलर बारगेन फॉर यह घडिया बेटे बहुत बढ़्या अच्छा के टाइप कितने पांच वॉदीशन बेस्ट वॉल्यूं बेस्ट वॉल्यूम बेस्ट कॉंपेटिशन बेस्ट मार्किट के स्ट्रक्चर कितने चार परफेक्क कॉंपटिशन मोनोपली मोनोपलेस्टिक ओलिगोपोली ठीक है कि रेविन्यूस के तरह के जनरेट हो सकते तीन एक प्रोड़क्त बेच के जो आएगा वो मार्जिनल ऐसे सारे मार्जिनल को जोड लिए तो टोटल डिवाइड बाइन नंबर आफ यूनिट्स एवर प्रोड़क्त का प्रोड़क्त का प्राइस कैसे डिटर्माइन होता है क्या seller decide करता है अकेले क्या buyer decide करता है अकेले याने market में जो भी price determined होता होगा यह price determined होता होगा by interaction of demand and supply तो any price क्या बोला बेटा मैंने है एनी price क्या बोला बेटा मैंने है एनी price is determined by interaction of demand and supply एनी price is determined by interaction of demand and supply चल मेरे हाथ पर concentrate कर है right is sell left is demand ठीक है right मतलब you know supply left is demand are you there यह किते है फोकस यह क्या है supply यह क्या है अगर supply 500 डिमांड ही 100 प्राइस कहां जाएगा उपर या नीचे पक्की बात क्योंकि देने वाले ज्यादा है और लेने वाले कम बरे बरे तो लेने वाले कम है वह बोल रहा भाई तू दे थोटी के नहीं तो किसी और से ले लूँगा भूत है बहुत है बात समझना देने वाले बहुत है तो supply ज्यादा है डिमांड कम है प्राइज गिरेगा प्राइज गिरेगा चलो थोड़ा सा उल्टा कर लेते हैं कि दिमांड बहुत ज्यादय पर देने वाले कम है कि प्राइज प्राइज बढ़ेगा क्यों बढ़ेगा तो बेच वही पाएगा इसकी अफॉर्ड का पैसे बिलीटी हो ही हुआ है तो भाया हरे एक जनने ले पाएगा जो आफोड कर सकता हूं ले पाएगा अगर दिमांड ज्यादा है सप्लाय कम है तो चल सुन मैंको चाप्टर रोमबर टू से लौफट को से लौफ डिमांड बता if the price goes up the demand goes paki what law of supply बता if the price goes up supply goes up fix है चलो revise करते है law of demand if the price goes down demand goes up if the price goes up demand goes down paki बत ये उठाया मैंने law of supply को रग दिया यह law of supply दिखे रहे अब आते है law supply law supply if the price goes up supply goes up क्या था रहा है ultra game था if the price goes up supply goes up ठीख है यह उठा के मैं लिखिए रखदिया law of demand क्या था price goes up demand goes down law supply क्या था price goes up supply goes down ठीक है अब इस बहुत अच्छे ध्यान है तुम्हारा फिर एक बार बोल जिनका ध्यान नहीं जिनने गड़बड किया वापस से law of demand price goes up demand goes down law of supply अब इस दो concept को पकड़के हम ध्यान से price निकालते हैं we know price is determined by interaction of demand and supply supply 500 का है demand 100 की है price की दर जाएगा नीचे बरबर है याने supplier को जब तक भाव नीचे नहीं करता बेचते जमेगा नहीं अब supplier अपना price reduce करेगा यह consumer के लिए law of demand आ जाएगा यह बोलेगा price reduce हुआ है quantity demanded goes up लेकिन अब भी difference होगा अब भी market में बिकेगा का product नहीं supplier को और निचे आना पड़ेगा supply के ऊपर pressure बढ़ेगा price नीचे आएगा और price नीचे आएगा consumer के लिए law of demand बढ़ेगा law of demand में वो ज्यादा consume करना चाहेगा at certain point there will be equilibrium so a product quantity demanded is equal to quantity sales is called as equilibrium quantity price at which quantity demand is equal to quantity sold is called as equilibrium price market में sale होता है at equilibrium price at that price is the price determined by the interaction of demand and supply are you getting the point of demand is a real life में आपकी मम्मी को फोई product लेने के लिए ठीक है आपकी मम्मी को let's say purse लेने के लिए यह पर्स दिखाना मादे माड़े माडम एक नंबर परस यह इधर से आइसा खूल सकता हाइड तो है इधर से आइसा भी कूल सकता एक नंबर माडम देखो इधर से आइसा खूल सकता मस्त इसको इसको ऐसा टिचुक करके बटन है कभी भी खोलने का चेंज ऐसा नहीं खराब हो जाए एक नंबर चीज है माडम इसको आप आइसा मोड सकते पूरा कपूरा ऐसा थेक के देख लो कुछ नहीं होने वाला एक नंबर चीजे लेके जाओ कितने रुपए माडम सिर्फ आप के लिए बो नी करवा रहे हैं सौ रुपए 20 रुपए अंडर्स्टन मम्मी इसन नोन बायर हम अजम्शन लेते हैं बायर इस रैशनल नो अबाउट दो मार्केट वं में नी कितने रुपए बुली बीस अब यहां पर मम्मी को बता है बहुत सारे तु देगा नहीं दिखने वाला है एक नंबर प्रोड़क्ट माडम लेके जाओ ऐसा प्रोड़क्त कहीं मिलेगा ने थेके 20 रुपए माडम देखो ना आपका ना मेरा 40 रुपए चोड़ू बैक कर रहे और माडम इसके साथ पता है आपको किस्मी चॉकलेट किस्मी चॉकलेट भी फ्री है माडम अपने यहां आज स्पेशल आफर चल रहा है यह लेके जाओ 20 रुपए बोथ रेदी टो टेक अप्राइज इस देटर्माइन बाइड रेडी टो टेक अप्राइज अब दूसरे प्राइज अगर प्राइज को छोड़के किसी ब्यादर फैक्टर के कारण डिमांड उपर गई don't you think there will be shift in demand कर प्राइज को छोड़के shift होगा expansion contraction नहीं क्या होगा shift in demand कर अगर प्राइज को छोड़के किसी ब्यादर रीजन के कारण demand बढ़ी तो new equilibrium वही रहेगा या equilibrium उपर चल जाएगा या shift to right or left as the case may be ठीक उसी तरीके सगर supply बढ़ा तो new supply curve will be form demand will go up or down हाँ या ना simple चब्दों में if the price if any factor change other than price the equilibrium quantity or the equilibrium quantity supplied will also shift right or left up or down अब तीसरा और आखरी point सर सोच का मच की बताईए कई प्रोड़क्त ऐसे रहते हैं जिसके price पल-पल में change होते रहते हैं for example stock of a commodity हाँ या ना crude prices stocks you know फिर gold का rate market के अंदर में continuously change होते जा रहा जब यह continuously change होते जा रहा जब यह क्या होते जा रहा continuously change होते जा रहा तो equilibrium भी भहें टिका रहेगा या continuously shift होता रहेगा पूरा game यह है equilibrium के साथ क्या होगा step number one आपको बताया जा रहा है कभी भी sale equilibrium पही होगा point number two demand बढ़ी supply remains same new equilibrium will be formed demand same supply chain new equilibrium will be formed दोनो simultaneously change equilibrium will shift continuously equilibrium will shift continuously are you getting the point यही आपकी unit two में price determination and equilibrium shifting price determination and equilibrium shifting आई यह मेरे साथ लिखिये सबसे पहले है sir price कैसे determine होगे price is determined by interaction of demand and supply herein after d is equal to demand लिख के रख लेना s is equal to supply yes अच्छा law of demand बोलो बिटा law of demand क्या था कुछ याद नहीं आ रहा बोलते जाओ बोलते जाओ if the price goes up demand goes down law of supply below law of supply below if the price goes up supply goes up determination of price माननलो 5 quantity demanded quantity supplied 100 500 बुल बिटा जब प्राइस पांच से चार रुपय आएगा will quantity increase will quantity increase quantity demanded increase हो जाएगी क्यों increase हुई law of demand if the price goes down demand goes up लेकिन law of supply price जैसे ही उपर जाएगी तो supply उपर जाएगा लेकिन price नीचे आ रही है तो supply भी कहा आ जाएगा नीचे समझ में आया क्यों ऐसा चल रहा है और नीचे करो तीन इधर भी 300 पर पहुझ गए इधर भी 300 पर पहुझ गए अब ध्यानत जून यह वह price है जहां number of buyer ready है देने के लिए number of seller ready है देने के लिए तो इस price को हम क्या कहेंगे equilibrium price और इस quantity को हम क्या कहेंगे equilibrium quantity तो don't you think so curve कैसा बनेगा आप तो जानते ही है हमारी x कहां रहती है नीचे and y कहा है मेटा उपर सुन एक सेकंड के लिए pain रोक law of demand demand कर्व अपवर्ड स्लूपिंग होता है या downward स्लूपिंग होता है जाएगा वैसे वैसे quantity demanded क्या होते जाएगी कम या ज्यादा अगर प्राइज उपर जाते जाएगा तो quantity supplied कहा जाते जाएगा ज्यादा येस अब मुझे बात बता यह हो गया supply कर्व कैसा रहता था पॉजिटिव डोंट यू तिंक यह जहां एक दूसरे से मिल रहे हैं इस पी पॉइंट को हम क्या कहेंगे equilibrium सो तीन हमारे लिए equilibrium प्राइज हो गया and 300 हमारे लिए equilibrium quantity हो गया तो बताओ तो बताओ तो बताओ पहला concept price कैसे determined होता है बिटा interaction of demand and supply कैसे determined होता है बिटा interaction of demand and supply यह clear है मालिक से यश अब आते हैं next point के उपर ब्रो next point के उपर next concept है what is the effect of shift in demand oblique supply curve अब वह कहते हैं देखो यह तो तुमने एक product के लिए बता दिया कि यह प्राइज यही रहेगा पर reality में ऐसा होता है क्या नहीं प्राइज जो होता है वो क्या होता है बदलता रहता है demand जो होती है वो क्या होती है बदलती रहती है यह सो नो इसे कुछ ऐसे समयाता हूं यह अभी शादियों का सीजन है फटाकों का सीजन है बात समझना दिवाली आई पटाकों का सीजन शादिया आई फटाकों का सीजन डोंट यह उनका सीजन चल रहा है इस ताइम पे फटाकों का प्रोडक का demand जो होगा यह जादा होगा यह कम होगा जादा अब सिर्फ प्राइज एक फैक्टर है क्या प्राइज निच्च आया इसके लिए आप demand कर रहो यह there are also other factor other factor, so will the demand curve for फटाकास will go up because demand will increase, is it only because of price, no there are other reason also, so shift of demand, if if demand curve shift, understand, demand curve shift होगा, if any factor change other than price, अगर कभी भी factor, कोई भी factor change होता है other than price, तो आपका DC क्या होता है shift, अगर demand increase हुई, तो DC shift to demand decrease हुई, तो DC shift to, बोलो, इस जवाब पर तुम्हारा graphic depend करेगा, इस जवाब पर तुम्हारा graph depend करेगा, अगर demand increase होती है, तो demand curve कहां जाता है बिटा, right, और demand decrease होती है, तो यह कहां जाता है बिटा, left, याद आ रहा है तुमको, चलो याद करके देखते हैं, तो अगर यहां जा रहा है, तो we call it as increase और यहां जा रहा है, we call it as decrease, तो आप बताईए, क्या मैं कह सकता हूं, new equilibrium will form, it will be higher, new equilibrium will form, and it will be lower than earlier equilibrium, everybody, आपको सवाल पूछे जाएंगे, equilibrium के साथ क्या होने वाला है, equilibrium के साथ क्या होने वाला है, generally equilibrium पे हम सेल करते हैं, अगर सिर्फ क्या मान रहे है, demand बढ़ रही है, supply को हम constantly मान रहे हैं, सिर्फ demand बढ़ रही है, तो demand curve will shift to right, अगर demand curve shift to right हुआ, तो आपका new equilibrium जो फॉर्म होगा, वो higher पे फॉर्म होगा, और demand curve अगर lower जा रही है, मतलब demand curve left में बन रहे है, तो जो new equilibrium फॉर्म होगा, वो कहा फॉर्म होगा, lower side में आहो, अरे बीटा समझ रहे हैं क्या, if supply curve shift supply curve shift होता है, यहां जो सुन बीटा, any factor change other than, बुल बीटा, price, तो आपका SCB क्या हो जाएगा, shift बोलो बीटा, increase in supply हुआ, तो आपका SC shift होगा, कहां बीटा, upward या downward, यह तुम पहले fill in the blanks करके देखो, decrease in supply हुआ, तो आपका supply curve shift होगा, यह बताओ कहां पर, if there is an increase in supply, supply curve shift to below right, there is a decrease in supply, supply curve shift to left, equilibrium quantity, decreases, equilibrium quantity, increases, equilibrium quantity, decreases, and increases accordingly, So, याद होगा तो आपका supply curve भी बनेगा, याद होगा तो आपका supply curve भी बनेगा, supply curve is moving upward, यह बोलते है supply increase, इसको हम कहते है supply decrease, and accordingly equilibrium will shift, and accordingly equilibrium will shift, ठीक है, चलो, इस unit को वापस revise करते हैं, यहां तक के, यह unit हमारा अदा हो चुका है, price कैसे determined होता है, बुल जल दिए, how price is determined, interaction of, नहीं, सब लोग नहीं बूल रहे है, how price is determined, law of demand क्या बोलता है, if the price goes, the demand goes, law of supply क्या बोलता है, बरवर तो हमने एक चार्ड बनाया, 5 रुपे price था, तो quantity demanded 100 रुपे थी, बेचने वाले जादा आएंगे, क्योंकि price higher है, जैसी price नीचे लेके जाओगे, खरीदने वाले जादा आजाएंगे, बेचने वाले कम हो जाएंगे, येस, ठीक उसी तरीके से, आप price all drop कर दोगे, कहीं न कहीं, कुछ लोग क्या आएंगे, equalize आएंगे, और इसी price को हम कहते है, equilibrium price, इस quantity को हम कहते है, equilibrium quantity, तो generally कहां sell होते हैं product, at equilibrium, या buyer बेचने के लिए ready है, seller sell करने के लिए ready है, इसको हम कहते है equilibrium price and equilibrium quantity, अब एक और concept आया, क्या equilibrium हमेशा सेम रहेगा, नहीं, demand हमेशा सेम रहेगी, नहीं, supply हमेशा सेम रहेगा, नहीं, याने there will be shift in demand, तो अब next concept आया, what is the effect of shift in demand, मानलो supply सेम रहा, demand बढ़ गई, तो new demand curve will be form higher or lower, supply बढ़ गया, new equilibrium quantity will increase or decrease, are you getting the point, अब आते हैं, इस unit के last part पर, simultaneous increase and decrease, अब हम क्या बोल रहे हैं, कुछ product ऐसे भी तो हो सकते हैं, जिनके price continuously supply और demand दोनों एक साथ उपर नीचे जा रहा, अब तक हम क्या कह रहेते हैं, या तो shift demand उपर जा रहा, अब हम कह रहे हैं, दोनों एक साथ हो रहा, simultaneous shift in demand curve और supply curve, simultaneous shift हो रहा है, demand curve में भी and supply curve में भी, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ, equilibrium price and equilibrium quantity will also shift कैसा, simultaneously अगर बदल रहे हो तुम तो बदलेंगे हम भी, तो बदल रहे हो तुम तो बदलेंगे हम भी, तो यह बार-बार change होता रहेगा, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ, क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ कि यह हो गया आपका demand curve, यह हो गया आपका supply curve, आपका equilibrium बार-बार क्या करता रहेगा, move करता रहेगा, equilibrium will move simultaneously, Sir, कौन से product के लिए, stock for example, stock का price continuously change होता रहे था, क्योंकि इसकी demand और supply continuously क्या होती रहती, change, तो इनकी equilibrium quantity भी क्या होती रहती, change, इनकी equilibrium quantity भी क्या होती रहती, change, are you getting the point, तो यहाँ पर यह बनेंगे आपके supply curve, यह बनेंगे आपके demand curve और यह simultaneously क्या होती रहेंगे, change, everybody, yes or no, yes, चलो, start, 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 दो unit यहाँ पर आपके खतम हो गया, chapter number 4 के, revise करना चाहेंगे, 0 से मेर साथ, ठीक है, चलो, 0 से, page पल्टाओ, आओ, मेर साथ, 0 से, 4th revision of the same thing, market मतलब, place where, buyer and seller, bargain for, price, bargain for, price, market means a fixed place, yes or no, market means a fixed place, yes or no, market means a fixed place, और a fixed place, और a market means a price, market for a commodity, type of market किते है, पहला, रेगिल, जोग्रिफिकल लोकेशन के बेशिस पे चार, local, regional, national, time के बेशिस पे चार, दोस्त को याद करने का, very short, short, long, very long, फिर आता है, नीचर के बेशिस पे, spot market, future market फिर आता है, है, regulation के बेशिस पे, regulated market, unregulated market, फिर आता है, competition के बेशिस पे, perfect competition, imperfect competition, याद आ रहा है, फिर market के चार structure है, बोलो, पहला, perfect competition, दूसरा, तीसरा, चौथा, एक ऐसा market जिसमें एक seller है, मैं नीवायर है, मोनोपली, few seller, many buyer, many buyer, many seller, same product, many buyer, many seller, different product, पक्की बात, अच्छा, एक product बेच के जो revenue आया है, उसको हम क्या बलते हैं, marginal revenue को mathematically बोलो, total revenue at n unit minus total revenue at n minus 1, समझ में है, हाँ, what is total revenue, sum of all marginal revenue, तो भाया इसको ऐसा भी बोल सकता हो, total revenue is equals to summation of MR, ये भी तो एक mcq न, summation of MR, ये अपने GB भाव की language में, ठीक है, मैं को नहीं पता ही ये e कैसा बनता है, पर जैसा भी बनता है, ऐसा ही दिखता है, समझ नहां क्या ना तुमको, अच्छा, क्या मैं कह सकता हू, total revenue is MR1 plus MR2 plus MR3 till MRN, yes, what is average revenue, total revenue divided by number of units, या average revenue को टोटल revenue को फर्मुले के एक और दिखे से तोड़ते पी इन्टो क्यू अपन क्यू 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 गया है पो जाएंगे तो AR is equal to P, यह unit 1 खतम unit 2 price कैसे determine होता है, बोल बेटा, price is determined by interaction of, law of demand बोलता है, if the price goes up, demand goes, if the price goes up, supply goes up, यह क्या कहता था, law of supply, है तो जनरली ऐसा price जहां पर देने वाला देने को रेडियो और लेने वाला लेने को रेडियो इस price को क्या बोलते है, equilibrium price generally market में price क्या होगा equilibrium price लेकिन यह तो तब की बात है जब demand और supply को constant मान रहे पर real life में demand और supply will be formed, yes or no, right, ठीक उसी तरीके से, अगर supply curve, supply भी increase हुआ है, supply decrease हुआ, new equilibrium will be formed, accordingly, new equilibrium quantity, it will be increase or decrease, yes or no, अब तीसरा सवाल आया, मान लो कोई ऐसा product हो, जिसकी demand और supply continuously change हो रही है, for example stop, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ, equilibrium quantity and equilibrium price will also simultaneously shift, समझ में ही बात, तो उन्होंने पहले बोला price कैसे निकालते हैं, दूसरा बोला, सिर्फ demand बढ़ी, सिर्फ supply बढ़ी, तो price कैसे निकालते हैं, तो हम बोलते, equilibrium quantity नहीं आएगी और उसी सबसे price निकलेगा, पर price हमेशा एक ही तरीके से निकलेगा, interaction of demand and supply, या तो equilibrium quantity बढ़ेगी, या equilibrium quantity कम होगी, ठीक है, फिर उन्होंने बोला, अगर price दोनों भी continuously change हो रहे हैं, तो क्या, तो हम बोल रहे है, equilibrium भी continuously क्या होगा, change, but तीनों point पे हमारा point एक ही है, the product price will be interaction of demand and supply, सिर्फ equilibrium quantity and equilibrium price according to the transaction क्या होते रहेगा, छेवी, अबर बेस concept lies same, the price is determined by interaction of demand and supply, are you getting the point, दो युनिट खतम, आते हैं तीश्रे युनिट पे, तक गए क्या, तक ना नहीं है बिटा, अब बहुत कम दिन बचे हैं, आज अगर ठक जाओगे और आज मेहनत नहीं करोगे, मैं आपको एक बात अभी भी बताता हूँ, आपने से कुछ लोग ऐसे होंगे, जो दो घंटा, ढाई गंटा, तीन गंटा बैठेंगे आज के दिन बाद में के चक्कर में तुम इदर बैठे हो, अगरी करोगे की नहीं, अगर तुमको लगता है तुम अवरेज बच्चे हो, छे घंटा टिका के बैठने का, क्योंकि ये तुमारे नॉलेज का टेस्टिंग नहीं है, तुमारे पेशन्स का टेस्टिंग है, पुछो ऐसा क्य बैठने का है, रात में आड़ बजे जाने का है, तो ये प्रैक्टिस तुमारे फाउंडेशन की नहीं है, ये प्रैक्टिस तुमारे इंटर की है, उदर जाना है तो टिका के बैठने का, फेवी कॉल लगा के, कई पॉइंट ऐसा आएगा जिसमें तुमको बोर होगा, और ये ही तुमारा पेशन्स रिस्टिंग होगा, पिछले छे महने में नहीं पड़ा, आज मौका है, लॉजिकली सोचके देख, सेल्फ पढ़ने बैठता होता क्या, एक घंदा हुआ इन टोटल, एक घंदा एक मिनित में एक बहुत बड़े चाप्टर के दो यूनिट आउट ह जिसको हमने multiple time revise भी कर लिया, और मैं आपको बोलता हूँ, शाम तक मेर साथ टिक गए आज, तो मैं आपको पूरा economics फिर एक बार वापस से revise करवा के दोंगा, पर टिक ना पड़ेगा उसके लिए, तो तुमको message करके बुलाएगी, हाई बेबी, I am alone, can you please come, उसको बलने का ब जित्ते बच्चे online हैं, तुमने चुप चाप टिक के बैठने का आज कोई भी वीडियो आए, कोई भी लिंक आए, इदर उदर जाने का नए, बुलाती है, मगर जाने का नए, फोकस आता है, कध्यास कुतरासार का अभ्यास, इस ओनो, चल, अब थर्ड यूनिट पर आते हैं मेरा बच्चा, यूनिट नमबर थ्री, अब यहां पर आएगा, इम्पॉर्टन, डिफरेंट प्राइज, इन डिफरेंट मार्केट, अलग-अलग मार्केट में प्राइज कैसे आएंगे, अलग-अलग मार्केट में प्राइज के प्राइज के प्राइज के ते चार बोल कौन से, पर्फेक्ट कॉमपटेशन, मोनोपली, मोनोपलिस्टिक अन ओलीगोपोली, यह चार तरगे के मार्केट स्ट्चर ते, यहां हम पढ़ेंगे डिटेल में और उस हर चीज में प्राइस कैसे आएगा, वह यह पर्फेक्ट कॉमपटेशन, पर्फेक्ट कॉमपटेशन, यह लिप्स्टिक लगा इसको, पर्फेक्ट कॉमपटेशन, पर्फेक्ट कॉमपटेशन क्या होता है भाइसा, पर्फेक्ट कॉमपटेशन, हां जी, देर आर बोलो, लार्ज नंबर ओलो, बॉलो, बॉलो, लार गुट्ज और सर्विसेज जो बहुत सारे लोग एक लार चावित की ईडीं में करें यहानि क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ यहां पे जो प्रोड़क्ट होगा तो कैसा होगा homogeneous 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 मतलब क्या बटा एक जैसा तो इसके अंदर में जो product deal होता है यह product कैसा deal होता है बटा homogeneous deal होता है yes are you price maker or price taker you are price taker why you are price taker because of huge competition because of huge competition you are price taker yes जैसे एक बात समझेगा भाई साब एक बात समझेगा मालेक अगर तुम अगर तुम market में हो तो तुमको वही price देना पड़ेगा जो market दे रहा है तुम market से ज्यादा charge करोगे customer निकल जाएगा market से कम charge करोगे तो दूसरे लोग भी price कम करने आ जाएंगे तो तुमको लगभग लगभग वही price देना पड़ता जो market में बिक रहा है तो your price taker अच्छा मुझे एक बात बताओ ऐसे market में entry एक्जिट करना है किसी बायर को या seller को आराम से एंट्री कर सकता है आराम से एक्जिट कर सकता है यह सोनो ऐसा कुछ एक है लक्षमी रोड़ पर लड़के नहीं जा सकते सोच के देखो मतलब बायर कोई भी हो सकता है येस अच्छानक किसी को लगता है कि यह बहुत बीड़ाने वाली है मैं भी अपना प्रोड़क महाँ पर जाके सड़क के किनारे छोटा सा ठील लगा के बेच दूंगा बेच सकता है येस तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ फ्री एंट्री एंड एग्सिट फ्रॉम मार्केट कोई भी आएगा कोई भी जाएगा नो सेलिंग कोस्ट क्या है मिटा नो सेलिंग कोस्ट करना पड़ता को बेचना तो क्या करना पड़ता यह बात अलगे काम होना चीए सिर्फ मार्केटिंग के बरुसे काम होगा क्या नैं कंटेंड भी होना चीए अब मुझे बात बता ऐसे और पर्टिकुलर मार्केट के अंदर में selling की कोई कॉस्ट होती है क्या नहीं कि इसको भी पता है जो बंदा बेच रहा है उसको भी पता है वैसे भुष सारे लोगमार्केट में आएंगे तो कोई बाजवाली तुकान में में आएगा तो हमारे पास भी एक बार आके जाएगा तो ऐसे केस में जो selling की cost होती है advertisement यह वह बहुत ज़्यादा नहीं होती आपको वस perfect competition में जाकर करके खड़े रहना है और कुछ नहीं करना बताईए ऐसे case में price क्या होगा अब मेरी बात ध्यान से सुन और दिमाग में बैठा ले अगर perfect competition है तो price हमेशा कौन सा रहेगा equilibrium price price will always be equilibrium price that is price is determined by interaction of Bulbata demand and supply price is determined by interaction of demand and supply तो यह हुआ डिमांड कर यह हुआ supply कर equilibrium पर हम लोग क्या करेंगे sale बरबर तो ऐसे case में firm का average revenue is equal to marginal revenue और यही आपका क्या बनेगा price एक product बेचके भी उतना ही revenue बनेगा जितना 10 product बेचके बनेगा क्या परफेक्क कॉंपटिशन में बैटे हो तो आपका AR will be equal to MR और यही आपका क्या माना जाएगा बिटा price यह है MCQ तो परफेक्क कॉंपटिशन में price equilibrium price रहेगा तो आपका AR हमेशा कैसा रहेगा equal रहेगा AR से AR will be equal to MR which will be equal to price yes अच्छा अब मेरी एक बात समझना यहने if the price is equilibrium price तो दोंट यू थिंक यू रेडी तो सप्लाए यू आर रेडी तो सप्लाए यू आर रेडी तो सप्लाए अगर प्राइज इक्विलिविरियम प्राइज है तो आप unlimited quantity इस प्राइज पर सप्लाए करने के लिए रेडी हो लेट मीं ग्यू एन एग्जामपल लेट मीं ग्यू एन एग्जामपल येस आप क्या करते हो आप मार्केट में सामने वाले से निगोशियेट करके प्राइज आ गया सामने वाला बोलता भी है मेरे को 10 पैकट चाहिए हमने निगोशियेट कर लिया सब कर लिया 10 पैकट हमारे पास कितने पैकट मिल रहे पांच दुकान क्या बलेगा एचोट टूं एक कामगर गडवावन से और पांच ल equilibrium price, you are ready to supply any number of quantity at the given price, you are ready to supply any number of quantity at a given price, therefore your demand curve is बोलो बिटा horizontal straight line to x-axis तो ऐसे case में जो आपका demand curve है आप बेचोगे equilibrium price पर तुम्हारा curve कैसा दिखेगा horizontal straight line parallel to x-axis जो शो करेगा perfectly elastic demand curve जो शो करेगा perfectly elastic demand curve तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ क्योंकि आपका AR MR के जित्ता था मतलब आपके price के जितना था तो यही आपके demand भी शो करेगा इस price पर आप कितना भी demand दे सकते तो price ले उतनी demand आजाएगी तेरी तो अगर आप match कर देते हो price को जितने में वो मंग रहा है और आप भी देने के लिए रेडियो तो अब वो कितने भी product मांगे you are ready to supply मान लीजा आपके पास तुरंत अविलेबल निया आप क्या बोलोगे बेंजी एक काम को आपको दस यह यह छे ले के जाओ कल किसी आदमी को बेच देना मैं चार मंगा के रखेगा business इस तरीके से ही होगा yes or no चलो आओ रिपीट वित मी पहला competition कॉंपेटिशन कौन सा होता है बिटा पर्फेक्ट कॉंपेटिशन पर्फेक्ट कॉंपेटिशन बोलो जल्दी से लाज नमर ऑब बायर लाज नमर ऑब सेलर सेलिंग similar goods प्रोड़क कैसे होंग यह प्राइज मेंकर प्राइज टेकर कभी एंट्री कभी एक्जिट सेलिंग कॉस्ट लगने वाली इक्विलिविर्यम प्राइज पर्फेक्ट कॉंपेटिशन है अब अगर वह प्राइज अचीव हो गया तो आर्यू रेडी टू सप्लाइं अनलिमिटेट कॉंटिटी येस इस इसी लिए आपका एर भी क्या शो करेगा आपका एमार और वही आपका प्राइस भी होगा और वही आपका डिमांड गर्व भी शो करेगा येस और नू अच्छा सुर बताईए बताईए कि इन कि शॉट रन कि इन लॉंग रन कि देख बेटा कि शॉट रन में क्या होगा कि शॉट रन के अंदर में आप तीन आउट पूट निकाल पाएंगे पहला सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कि शॉट रन के अंदर में आप सुपर नॉर्मल प्रॉफिट भी निकाल पाऊगे कोई न कोई एक ऐसा कस्टमर आये जिसको तू प्रोडक्त मार्केट प्रइस से उपर में बेज दे पॉसिबल हो सकता है लक्षमी मार्केट में आया सामने वाला भी जलदी में था आप भी जलदी में थे आपको भी 10 दुकान में देखना नहीं था उसने बोला मैडम यह प्रा तो एंटेटेन भी नहीं करता वो जाता बोलता अब यह कितने का है मैंडम साव रुपए क्या भाई आसी लगा ना मैंडम देखो साव रुपए का है लेना है लोग नहीं तो छोड़ दो वो बंदा निगोशियेड भी नहीं करता मार्केट के अंदर में याने शॉट तर्म में वो सूपर नॉर्मल प्रॉफिट भी जनरेट कर सकता है नॉर्मल प्रॉफिट तो उसने बनाना ही बनाना है से एस अच्छा कुछ प्रोड़क के पीछे लॉसस भी हो सकते हैं क्या आरेज रेवेन्यू इस लोवर देन और आवरेज कॉस्ट कई बार ऐसा होता है भीड में खादी बैक फट जाता है को उठाके लेके जाता पाईसी नहीं दिता तो शॉट रन के अंदर में ऐसे मार्केट में तीनों सिचुएशन पॉसिबल है शॉट रन में ऐसे मार्केट म य्दि कर सकते अंदर में उसको सिर्फ नॉर्म पी जनेेट कर सकते और नॉलम परफित नहीं हो ने कुए लॉट कि बार आप tunnel जब आएगा उस पाता चल जाएगा वह आपके पास आने वाला नहीं है हुए है तो हम कब कहेंगे शूपर प्रॉफिट आए भूल बिटा यह यह एवरीज रहे है और एवरेजे रहे ही इसनुट गॉल अव्रॉच्ट नॉर्मल पॉपेटिस अगारे जनुट तू अवरेज पॉस्ट अट आगारें इसायर ने अनुट इसटन हां पर लॉंग रन के अंदर में आपको सिर्फ और सिर्फ क्या ने वाला है बिटा नॉर्मल प्रॉपिट एवरीबादी डिविजन नंबर थ्री चलो जल्दी से आओ परफेक्ट कॉंपटिशन हम रिपीट लाज नंबर ऑबायर है सेलिंग बैट कैसे होंगे है प्डट कैसे होंगे हो बढ़का थेकार प्राइस तेकर प्राइस्टेकर फ्री Siem के शैउλλά की कोस्ट नहीं हां जैसे मार्केट में आप प्रोडबक हमारा बेसलाइन बिल्कुल शिम्पल है हमेश्चा क्या होना चीए वेसलाइन ब conference पर अगर वह प्राइस पर देने के लिए वाले रेडी है लेने वाले unlimited quantity ले सकते हैं तुम दे सकते हो unlimited quantity येस क्योंकि तुमने प्राइस बार्गें कर चुका है और तुम उतने प्राइस पर कुछ भी दे दोगे तो इसलिए तुमारा जो यहां पर कर बनता है कैसा बनता है horizontal straight line to x-axis यहां पर आपका AR क्या बन जाता है MR राइट शॉट रन में आप क्या कर सकते हो तीन आउट्पूट है आप super profit भी जनरेट कर सकते हो normal profit भी जनरेट कर सकते हो losses भी आ सकते हैं पर long run में आप सिर्फ और सिर्फ क्या जनरेट कर पाओगे normal profit yes or no right आपके मन में सवाल उटेगा sir long run में भी तो हम कुछ लोगों से निकाल पाएंगे बिल्कूल आप निकाल पाओगे फिर losses भी होंगे तो उसको average आप सिर्फ क्या करते हो normal profit is that done that was your perfect competition next part आता है बेटा बुलो monopoly oh my god monopoly है बोलते जाओ बोलते जाओ कि लिप्स्टिक लगाओ monopoly को monopoly मतलब one seller कि मैंनी कि बायर कि इंडियन ड्रिल्वे आपको याद है जब आपके regular class चल रहे थे मैंने आपको एक शेयर सेजिस्ट किया था वो था मैं आप मां इंडिया बरवर उस ताइम पे वो 2080 संथिंग प्राइस पे था या 2100 आप 2227 तच करके आए या आपका foundation का बहुत सारा फीस निकल जाता था और शायद इंटर का टैक्स का भी इसा नो चलो आओ पर हमें क्या हमें तो भी आके बढ़ना है वन सेलर मैंनी बायर अच्छा मुझे बात बताईए प्रोडक्ट अगर वह अकेला परन तर्फ अननो पलिव 嘗ह था तो हर कोई के पास मिलने वाला प्रोडक्त होगा या वनीडीbn प्रोडक्त होगा जा版 इस विलबि युनीक प्रोडक्ट अर शर्विस ऐसा अब गुड़्स या तो यह यह दिता है या से सर्विसेश क्या हमयल देते हैं there is no close substitute जब आप monopoly market में होते हो तो आपके कोई close substitute नहीं होते है इनका जो demand curve होता है वो downward sloping होता है इनका जो demand curve होता है वो downward sloping होता है पुछो न क्यों monopoly बेचने वाले को घमन रहेगा इस price पे चाहिए तो लो नहीं तो जान दो तो इनकी prices generally high रहेंगे which makes the demand curve lower जब तक के इनके price नीच्चे नहीं आते high demand नहीं आएगे इसी के लिए downward sloping बेटा जब भी downward sloping होता है हम इसे negative sloping भी तो कह सकते हैं और हम इसे convex to origin भी तो कह सकते हैं यस एक बात दिमांग में फिट कर लो इन तीनों में से कुछ भी आ सकता है जब भी DC downward sloping होगा आप इसी को negative sloping भी बोल सकते हो इसी को convex भी बोल सकते हो तीनों में से कुछ भी बोल सकते हो अच्छा मुझे बात बताओ ऐसे market में generally entry मिलती है क्या no so there are many barriers to new entry there are many barriers to new entry are they price maker और price taker price maker है चुस के पास ही ऐसा किसी और के पास है नहीं सिर्फ उसी के पास ही है तो वह अपने हीसाब से price बनाएगा जिसके कारण ही demand curve क्या होता है डाउनवर्ड sloping क्योंकि अगर मैं unique product और बना ही महीं रहा हूं तो मैं वह price पे बेचूँगा जो price मेरे को चाहिए लेने वाला लेगा जिसकी पेंग काइसेटी नहीं कोई बात नहीं वेटा थैंक्यू इस और नो पर एक्जाम्पल रेल्वेस से आप जाके पूछते हो गया ऐसा कैसा आपने इत्ता प्राइस क्यों लगाया ऐसा थोड़े नहीं होता आप आई से भी होंगे का रेल्वे की टिकेट आप पूछ भी नहीं सकते मोनोपुली मार्केट है जो price दिया ले ना इले नहीं तो चुप चाप पेष्टी मामंडल आने का है यह प्राइस देने का नहीं तो चले जाने का अब आप पो रहा हूं सर यहां से नाखपूर जाना है एसी टू टायर की टिकेट है तीन हजार दो सुर रुपए यही बस की टिकेट प्राइस की अटरा सो अब जिसको वहां नहीं मिल रहा उसने इदर जाने है तो जाने का अपने अपनी पॉइंट है फिर क्या उल्टी करते वें जाओ फिर अपना अपना तुम देखो या तो यह price पे करो या तो तुम देखते बैठो अपना अपना राइट अच्छा सर ब पास patent registered हो आप monopoly कैसे बनते हैं आपके पास patent register हो या तो control over market हो आपका market में control भहुत उपर है तो आपका monopoly बन जाती फिर economies of scale आपका scale of production इतना बड़ा है for example preaching scale of production ही इतना वड़ा है कि आप डिफॉल्ट में monopoly बन जाओगे next business combination business combination ही कुछ ऐसा बना के रखा है कि आप monopoly बन जाओगे अच्छा जी क्या मैं ऐसा कह सकता हूं सोच के बताना demand curve of monopoly is equal to market demand curve यह सबसे ज्यादा पूछा गया mcq है पर समझना और फिरी लिखना monopoly का चो demand curve है यही total market का demand डिमांड करव है do you agree यज़ अगर देने वाला ही वह है तो market की जितनी demand है वो उसी को पूरी करनी है तो monopoly का demand curve is equal to market demand curve सबसे ज्यादा पूछा गया mcq monopoly का demand curve is equal to market का demand curve काम गथम येस monopoly का demand curve is market का demand curve तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि इनका एवरेज रेवेन्यू is downwards looping because marginal revenue is also downwards looping but MR is below AR आपका marginal revenue भी नीचे जाएगा आपका average revenue भी नीचे जाएगा पूछो ना क्यों हो? downwards looping demand कर वे ब्रो downwards looping demand कर वे but आपके एक प्रोडक्त का revenue कम नीचे जाएगा as compared to the total revenue average revenue तो MR AR बोत आर नेगेटिवली स्लूप्ड MR ने आर बोत आर नेगेटिवली स्लूप्ड बरबर लास्ट पॉइंट इन शौट रन लॉंग रन शौट रन के अंदर में इस पॉसिबल आप सूपर प्रोफिट जनरेट करें पॉसिबल है इस बिल्कुल पॉसिबल है इस पॉसिबल आप नॉर्मल प्रोफिट जनरेट करें बिल्कुल पॉसिबल है इसका मतलब यह थोड़ी ने लॉसस नहीं होगा ने तो कभी रेल्वेल ने तो लॉसस दिखाने नहीं चाहिए पर आप सुनते ओना रेल्वेल लॉसस में था ऐसा नहीं है रिसोर्स अगर नहीं बीकित तो वो लॉसस यह पर जनरली धिल्स प्रॉफिट और सूपर नॉर्मल प्रॉफिट बट ऐसा नहीं बोल सकते कि लॉसस कभी आएंगे यह नहीं यह सो नो मान लीजे सर रेल्वे का एक पर्टिकुलर ट्रेन थी वह कोलाप्स हो गई रीसेंटली बहुत सारी होई है हां तो रेल्वे को प्रॉफिट हुआ है न कही हो सकते हैं चैंसे बहुत कम हैं बाद हो सकते हैं हैर्ड इन लॉड़न और इन लॉग रन मॉल इटा क्या सूपर प्रॉफिट आ सकते है ये? in इन लॉंग रन सूपर प्रॉफिट हो सकता है नॉर्मल प्रॉफिट भी हो सकता है क्यूंकि आप मोनोपली में बैठे तो सूपर प्रॉफिट लॉंग रन में जनरेट हो सकते हैं यह M.C.Q. में पूचा जाता है Can there be super profit in long run, in monopoly, yes. आहो, चलिये, अब मुझे एक और बत पत रही है, is price discrimination possible in monopoly? price discrimination is possible in monopoly, price discrimination is possible in monopoly, पूछो न, क्यों, price किसके control में, वो डिसाइड करेगा न, किसको गित्ते में देने हैं, तो क्या price discrimination possible है, absolutely yes, क्या price discrimination possible है, absolutely yes, आहो, बरबरे मालिक, शॉब, come on, monopoly, बुलो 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 रुकना नी, आज की दिन नी रुकना, बुल, one seller, many buyer, similar product, unique product, full control over the price, कोई आस पास में ठीकेगा, नहीं, firm का demand गर्व, क्योंकि बेच ची अकेले रहे तो demand गर्व कैसा रहेगा, downward sloping, इसी को क्या कह सकते हैं, negative sloping, इसी को क्या कह सकते हैं, convex to origin, ओ, convex बोलते हैं, origin is the wrong thing, बट इसे convex shaped भी बोलते हैं, यहाँ पर two origin is wrong, सिफ डाउनोड लिखो, यह ज्यादा बेटर हैं, अच्छा जी सर, सार, सर, monopoly के sources क्या है, हो सकता है, patent आपके नाम से register हो, आपका market पे control हो, production आप बहुत ज्यादा करते हो, combination आप बहुत ज्यादा है, अच्छा जी सर, यानि क्या, monopoly का demand कर्व, market का demand कर्व है, येस, पूरा market इस के हाथ में है, आपके, तो पूरा demand कर्व, आप अके लिए हैंडल कर रहे हो, येस, तो आपका AR भी downward sloping दीखेगा, MR भी downward sloping दीखेगा, क्योंकि सब put downward sloping चल रहा है, अच्छा जी सर, short run में आप तीन तरह के profit बना सकते हैं, super profit, normal profit, losses, long run के अंदर में super profit continue रह सकता है क्या, yes, normal profit भी हो सकता है क्या, yes, अब आपके मन में सवाल आएगा, सर, सिप super profit क्यों नहीं हो सकता, long run में, क्योंकि ऐसा हो सकता है, अगर कोई sector monopoly sector है, तो बहुत सारे competitor बीच में कुछ जाए, और उसको monopoly ना रहने रहे, तो उस case में क्या हो सकता है, आपके profit divert हो करके normal profit पे आ सकते हैं, समझ मैं है, इसलिए सिर्फ super profit नहीं हो सकता, यह उसका logic था, is that done, तीसरे कौन सा था बीटा, monopoly stick, चल बीटा, बहुत जल्द इस chapter को हम end करने आ रहे, monopoly competition, कैसा बीटा, monopoly competition, मालिक मजा आ रहे हैं नहीं आ रहे है, हाँ यहाँ हाँ, good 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 good, बोलो, क्या करेंगे, हवन करेंगे, साले, बोल जल्दी, हाँ, monopolistic में, many buyer, many seller, बोलो, differential goods, या different goods, क्या मैं कह सकता हूँ, it is a mix of, it is a mix of, perfect competition and monopoly, price maker, price taker, they are also price taker, again, यहाँ पर freedom to entry and exit होगा, freedom of entry and exit in short run in short run long run in short run बताईए सर whether super profit possible है, yes, that is when your average revenue is higher than your average cost, सर नॉर्मल प्रॉफिट पॉसिबल है, yes, that is your average revenue is equal to average cost, सर यहां पर losses भी हो सकते हैं, yes, that is when your average revenue is lower than your average cost, तो तीनों चीजे पॉसिबल है सर, एन्यवन, long run में क्या होगा, only normal profits, long run के अंदर में आप सिर्फ और सिर्फ normal profit generate कर सकते हैं, काम गतम, that is your average revenue must be equal to your average cost, normal profit generate करो, काम गतम करो, आओ, यहने अब तक मैं एक बात बोलू क्या, इस चीज को और छोटा करना है, यह long run और short run, cut, copy, paste, perfect competition में डाल देना, बरबर है, यहां super profit नहीं आ रहा है, super profit से पर एक ही जगह मिला आप तक, कहां पर बिढ़ा, monopoly, बरबर, last, बोलो, oligopoly, few seller, many buyer, few seller, many buyer, प्रोडक्ट कैसे रह सकते हैं, differentiated और homogenous दोनों भी हो सकते हैं, डिपेंड करता हैं, आप टेलीकॉम में प्रोडक्ट होमोजीनियस ही है, येस, पर कार की केस में डिफरेंशल है, टेहीं को सकते हैं, it is a form of अमॉंग फिर्म फर एक्जाम्पल पेपसी ने प्राइस कम किया को प्राइस कम करना पड़ेगा क्या अगर पेपसी ने प्राइस कम किया तो क्या को भी प्राइस कम करना पड़ेगा येस करना ही पड़ेगा क्यों नहीं तो लोग सब्स्टिटूट पे शिफ्ट हो जाएंगे काई पर shift हो जाएंगे, substitute पर shift हो जाएंगे और इसलिए इनका interdependence बहुत जादा है इसलिए इनका interdependence जो है, यह बहुत जादा है अच्छा, sir, क्या मैं कह सकता हूँ, there is huge advertisement cost there is huge advertisement cost, क्योंकि few ही seller है तो लोग अपने तरफ आएं, इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, बहुत advertise करना पड़ता है इनकी जो demand curve है, यह कैसी रहेगी, याद होगा तो king demand curve, कुछ याद है क्या, इनकी जो demand curve है, यह कैसी curve होती है, बहुता आ सकते है, एक जगा वो stick आ जाती है, वही जो market में चल रही होती है इसके उपर का part elastic, इसके नीचे का part inelastic firm price is kinged to market price, firm's price is kinged, kinged मतलब एक जगा आके रुक जाता है, तो वही product पर बेचना होता है, जिस पर market अब इसको ऐसा समझो, मान ले, Pepsi ने अपना price 10 रुपे से 8 किया तो कोला को पता है, उसके लोग कहा हो जाएंगे, shift, 2 रुपे के चक्कर में तो कोला भी price नीचे करेगा, यहने आप आगाए market के जगर पे वापस तो आप kinged होते हैं, या तो दोनों को मिल के price बढ़ाना है, या तो दोनों को मिल के price कम करना है, पर अगर किसी ने भी किया, दूसरों आटोमाटिक यह करेगा ही करेगा, या दोगा तो, जियो ने जब अपना data pack free कर दिया था, Airtel has to do the data pack free, यह करना ही पड़ता है, yes or no, क्योंकि market उस तरीके से चल रहा है, तो इसके अंदर का जो demand curve होता है, बोलो बीटा, यह कैसा होता है, बीटा, kinged demand curve, इसके अंदर का जो demand curve होता है, यह कैसा होता है, kinged demand curve, short run के अंदर में, आप क्या कर सकते हो, sir, short run के अंदर में super profit, normal profits और other profits generated हो सकते है, yes, long run के अंदर में only normal profit, you are again price taker, जो market रखेगा, वोई आप रखोगे, तो in, in, बीटा, short run, long run, long run के अंदर में आप कौन से profit generate करोगे, बीटा, नॉर्मल profit, यहां पर, super normal भी generate करोगे, normal भी generate करोगे, कई बार क्या सकते हैं, losses, average revenue higher than average cost, average revenue is equal to average cost, average revenue is lower than average cost, गंदे लोग, the biggest chapter, comes to an end, एक बार पलट के देख लो, it exactly took one and a half hour to complete chapter number four, एक बार पलटो, मैं तुम्हारा recap करवाता हूँ, ठीक है, एक quick recap है, unit number one हमेसी बता रहा था market क्या होता और market का structure क्या होता है, unit number two बता रहा था price कैसे निकलेगा, तो price कैसे निकलेगा, जनरली interaction of demand and supply, फिर दूसरे पार प्टो उसने बोला, सिर्फ demand बड़ा, supply नहीं बड़ा, तो हम बोलेंगे नया demand करव upward या downward, yes or no, equilibrium quantity will increase or decrease, फिर तीसरे पार प्टो उसने बोचा, demand भी बदल रहा, supply भी बदल रहा, अब क्या हम बोले equilibrium quantity and price will also change, simultaneously, फिर यहां से हम गई, unit number 3 पर type of markets के उपर, किसके उपर गए बोले जल्दी से, type of markets, जब हम type of markets के उपर गए, तो हम लोगों को समझ में आया, कित्ती प्रकार के market रहते हैं मालिक, 4, yes, अगर मैं सुनना, और short कर, सुन, दिल तक पहुचे तो सम्झाना, perfect competition, monopolistic oligopoly, short run में, super, normal, नौसेज, long run में, normal, यहां, तीनो, same, short run में, long run में, super profit, normal profit, clear मालिक, yes or no, topic will be over, chapter number 4 is over तुम कह रहते हैं, होगा नहीं, ऐसे कैसे नहीं होगा कैसा दिमाग है हाँ, वही एंड में आज एक declaration होगा सर आज जब आप lecture end करेंगे by the end of the lecture एक gift है आप सभी लोगों के लिए आप को में से बहुत सारों के लोगों के पास अभी तक audio revision नहीं है मेरे तरफ से पूरे भारत को एक gift सिर्फ तुम कोई नहीं, पूरे भारत को एक gift lecture end होगा, आज आपको एक link दूँगा उस link के अंदर में दो folder बनाया folder 1, audio revision for all topic folder number 2, topic wise, unit wise chapter along with their solution यह extra है, apart from जो हमारे test series में हो रहा है उसके अलावा, और extra solve करो तो वो करके दूँगा, उससे, सारे audio revision वहीं से डाउनलोड कर लेना सबके लिए प्री है, but क्योंकि वहाँ पर unauthorized लोग ना है इसके लिए सिर्फ अपना नाम, नमबर डालना, बाकि भी नाम डालना, नमबर डालना अक्सेस मिल जाएगा, दो फोल्डर बनाएवे होंगे, एक फोल्डर में audio है, एक फोल्डर में test papers है और unit wise paper along with answer उदर ही दिये, मतलब मेरे को भी आपको यह करने की ज़रूत नहीं और ऐसा हर लेवल के लिए बनाया है, foundation, inter, final, but अब तुम उस stage पर आ चुके हो, कि वो हर तरह के question को क्या कर सको, अचीव कर सको, is that done, yes चलो, अब एक बड़ा topic हो गया, क्यों नहीं एक छोटा topic ले, yes or no, अब आप बोलोगे, sir, एक काम करते, ब्रेक ले लेते हैं हम लोग छोटा सा, हाँ, हाँ, बिल्कुल लेते हैं, तकलीफ क्या है, कितने ही तो दिन बचे हैं exam में, बहुत दिन बचे हैं, बहुत बहुत ब् ड़ के बाद दो महिने का break ही है, परवा ने धीघरें आ भरके बाद मोजे लेकी ब्रेंगर लेक भर्त करता है,all दिसेंबर के बात को थो अगर तुन्हें इधर कम ब्रेक लिए तो उधर ज्यादा मिलेगा क्योंकि फिर तुम्हारा इंटर का एक्जाम बाद में आएगा नहीं तो फाउंडेशन का फिर छे मेने बाद ही पर मैं तुम्हार को एक और बात याद दिला दू फिर से एक बार सर क्या आप हमारी हाँ गलती से डिसेंबर अटेंब फेल हुआ बच्चा तू बीसी के उड़ जाएगा बीसी आर उड़ जाएगा और पूरा मैक्रो पढ़ना पड़ेगा जिसके लिए खलास लगेगी तो ठीक है पूरा सेम है मांन के चल मैक्रो तो पूरा ही नहा करना पड़ेगा पॉइंट 1 पॉइंट 2 तू आटुमैंट 근हीं न्यू फी में पॉइंट 3 मत में कुछ टॉपिक एडा अकांट में कुछ टॉपिक एड अपकॉपिक एड और जर्ध भरा सीन लौ में भी है नहीं है और मैं आपको इसके पहले भी लेक्चर में बोल चुका हूं अभी भी लेक्चर में उबड़ों प्लीज द्यांजा सुनना तुम्हार पास ऑप्शन नहीं और घरवाले देंगे नहीं क्योंकि अगर तुम यहां नहीं निकले न अभी तुमको बहुत आपने से बहु जो जेन्विनली पढ़ रहा है न विटा उसकी पूरे चांजा से पास होनेगे और हो जाओ इंस्टिटूड बहुत दर्द देता है मैं तुम्हार को बताओ और तुम में से बहुत से लोग होने न विटा अभी तक पेल का रिजल्ट नहीं देखा है पेल का रिजल्ट देखानी और देखो भी मत क्योंकि जिस दिन तुम्हारा रिजल्ट आएगा न ऐसा दिखेगा ऊपर इंस्टिटूड ऑफ चार्टर अकाउंट अडिया निच्चे तुम्हारा नाम और तुम आओगे सीधा नीच्चे तिल लगाने गया इंडिविजूल सब्जेक्स क्या ह पास या फेल के वर और उदर अगर पी के जगा एफ दिख जया न मैं इमानदारी से बता अभे इमोशनल डैमेज बहुत बढ़ा है वो एक्स के जाने से ज्यादा का दर देतर फेल हो जाना क्योंकि चल उसके जगह कोई तो आएगा यहां पर रिजल्ट छे महीने बादी आ मैं अभी भी कर सकता हूं येस तू अकेली ऐसी बैज है देख वाला उसके नीच्छे कुछ है क्या है कि मैंने तेवर नहीं बदले मैंने स्पीड बदलिये पढ़ाने की है है यह विचारक कुछ निकल जाएगा कुछ हो जाएगा बात समझ सुन मिटा दंदे पर धाम अभी तू क्या करना चेए दिख तू लास्ट मंत में है लास्ट मंत में तेरे मैराथवन जैसे खतम हुए तीन से चार दिन में तरे मैराथवन सारे खतम हो जाते नेक्स यह एक ही चीज करने का भुख उठाने का और सिद्धे mcq mcq अब मैक्सिमम बच्छा फांडेशन में गल्ती क्या करता है यह मैक्सिमम बच्छा एंड तक कि सीफ concept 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 अब्से बड़िय दूसरी गल्ती वह एक चाप्टर ही complete नहीं होता तुम यह गलती मत करो हर रोज तुमको पांच सब्जेक्ट पढ़ने का है हर एक को दो गंटा इससे तुम्हारा efficiency loss नहीं होगा तो दो गंटा है तुम्हारा पास account सिर्फ दो गंटा account करने का मतलब पहली गलती कंसेप्ट नहीं सिद्ध्य सॉल्विंग मैच्स सॉल कर mcq टिक कर इको रिलेटिवली बहुत इजी है तो इसको उस टाइम पर रख जिस टाइम पर बोर होता मतलब प्रैक्टिकल बोर हुए तो यह टॉपिक बीच में डालना और यह तिरको पता है तुँ आराम से कर भी लेगा यह सॉनो दूसरा account सॉल कर तुम क्या कर रहे हो तीसरी गलती तुम लोगों की है यह आ गया यह आ गया जंड उदर सॉल करने का है तु आडिट कर रहा है इंटर में आडिट है तिरको फाउंडेशन में आडिट करने का है इससे प्रॉब्लम में आपको बताओं क्या होने वाला है ब्रो इससे प्रॉब्लम ही होने वाला है कि जब तु पेपर सॉल करने जाएगा ना पेपर तो तो ते को जमता रहेगा पर writing practice ना होने के कारण paper complete नहीं होगा and you will then regret कि मा कसम writing practice कर लेता तो अच्छा होता तो ये गलती मत करो पहली गलती एक दिन में एक subject पढ़ना पूरी गलती है एक दिन में 5 subject पढ़ना दूसरी गलती दिखावा नहीं पढ़ाई कर दिखावा मत कर कि तू library join कर लिया तो तू पढ़ रहा है नहीं genuinely दो घंटे में target ले करके चल कि इतने question तो solve होने ही चाहिए तीसरी गलती concept पढ़ना नहीं अब last month सिर्फ और सिर्फ solving होनी चीज़ सिर्फ और सिर्फ कहीं अटके तो जाके concept पढ़ चौथी गलती चौथी गलती इस time पर emotional होना क्या होता है class में जब थी तब लग लग थी फिर दिल जुड़ा पास में आ गए मैं सिर्फ कुछ लोगों की बात करो कुछ तो अखंडी single चल रहे class होके भी उनको कुछ ही नहीं मिला मतलब कुछ भी नहीं मिला समझ में आया तो यह जो प्यार में पढ़े वे पंची है ना वेटा तुम्हारे class के चिडिया टो उड़ जाईगी तुम रह जाओ गे है का उया आप अपको अप्फरंड बोल रहे हूं और बहुत इमांदारी से ऐसा ब्रदर बोल रहू तो के लावा किदर भी फोकसनी करने गा रैइट हल फिललन उसके मरने की भी नियूज़ आई बूलने गा थैंक यू तिल लगाने गया सी एक बात समझ ऐसे relationship का कोई मतलब नहीं जो तेरे career के importance को नहीं समझ रहा हूँ this is the high time दोनों में इतनी understanding अगर होगी और वो understand नहीं कर सकते beat boy beat girl वो तुमारे कोई काम के नहीं वो तुमारे कोई काम के नहीं तिल लगाने गया this is the high time सिर्फ और सिर्फ पड़ाई के उपर focus करो solving के उपर focus करो emotional damage गया तिल लेने के लिए पचास बार याद आएगी मैं खुद बोल रहा हूं मेरा कुद का time था मेरे साथ भी यह हुआ था अब होता क्या एक्जाम का frustration इतना रहता था कि एक दूसरे पे निकलता frustration मा कसम एक्जाम का frustration इतना रहता सला एक दूसरे पे निकलता तेल लगाने जानने सामने आले को बोल सुन जगडा चालने हुआ सुन अभी नहीं रातने बात करते हैं रातने बात करते हैं तेल लगाने चुप चाप दोनों ने गोल्स के ओपर focus करने के यहां से तीस दिन बच पर अभी यह टाइम नहीं है emotional damage का टाइम नहीं है तुम्हारे mental peace को एक जगा रखने का घर में financial issue आये तिल लगाने गया तूसका कुछ नहीं कर सकता मम्मी पपा से जगड़ा हो sorry बोलके आगे बढ़ जाने का कोई भी अगले तीस दिन तुमसे जगड़ा करने है मेरी गलती sorry कि समझ में आया understand pressure तो बहुत आएंगे लेना कितना है तिरपे है लेना कितना है यह तिरपे है छटवा पॉइंट six pointers याद रख तेरे नीन के टाइम ढूंड पॉसिबली दुफेर में मत्सो अब क्यूंकि तू खाली हो गया ना तुम साले चालू तो करते हो कि और जो प्यारी प्यारी निल्डिया आती है हा अ कलत है कि दुफेर पेयर की टाइम पर तेरे पर रहेंगे तो जैसी हैबिट लगाएगा वैसलोब जाएबी दुफेर की टाइम अपने आपको जगा के रख उस ताइम पे practical subject उठा उस ताइम पे क्या उड़ा practical subject उठा solve कर और ऐसे topic अभी भी तुम्हार पास 30 दिन का time है एक और गलती से बता रहा हूँ बच जाना एक और गलती कौन सी है hard topic को हाथ में लगाने की गलती तिर पास 30 दिन बाकी है hard topic सबसे पहले उठा अब भी गड़बड होगी तो समझ आ जाएगा easy तो तू ऐसी कर लेगा तुमने में को chapter number 4 के उठाने बुला इसमें कुछ याद नहीं आ रहा था अब कैसा सब हो गया ठीक है अब तुम्हार को भी satisfaction हाँ चल चाप्टर फूर तो हो गया वन में नहीं भी पढ़ाऊ ना तुम में इस एक भी बुरा नहीं मानने आला क्योंकि वन तुमको भी पता है तुम 15 मिनिट में complete करोगे कि हजह छाएगा हो तो सब्सक्राइभ मि अनुक्त चाहेगा तुमसे वैसे हो समझ में ही बात तो इस सिक्स पॉइंटर थे जो तुमको एक्जाम से पहले रखना है अपने लिए ये बेसिक गलती मत करो मैं तुमको गैरंटी देता हूं तुम पास हो सकते हूं मतलब मैं आपको बात बताता हूं आप कोई भी क्लासेज लगा रहे हो बीटे कत्वम अलसो कि किसी टीचर के पास कोई जादू की छड़ी नहीं यह उनुग पास है हरी पॉर्टर नहीं है हम लोग और ना तुम हरी पॉर्टर पर जीतेगा वोई जो consistency के साथ आगे बढ़ेगा आप में इसे बहुत लोग मेरे से एक और बात पूछेंगे सर दिम में पढ़ना की रात में तीरे उपर है दुफेर में बस सो मत क्योंकि यह वो टाइम है जो तरी एक्जाम कर ताइम है बाकी तु कुछ भी कर हाल फिलाल में तीस दिन के लिए सब चीजों से आउट हो जागा सब चीजों बीट सोशल मीडिया आउट पचास बार मन करेगा कि चले यार यह कर लेते इदर जाके आजाते उदर जाके आजाते अपने मन को ही कंट्रोल करना है और इस दे में गेम ऑफ सक्सेस एस पर अध्याय सिक्स और पहगवद की तौल्स को में गेम ऑफ सक्सेस इस तो कंट्रोल यॉर्सेल्फ पचास बार मन बूलेगा दोस बूलेगा चलना एक काम करते चाय पी क्या आते लाइबरी से दोनों जन उठे चाय पीने के लिए गए एक घंटा वेष्ट दिड़ घंटा वेष्ट हो ताकि नही दोस्ट होगा समझ लेगा और दोस्ट नहीं होगा तिल लगाने के इंटर में नहीं डूस्ट बनाएंगे पते तो टिक ने तो राम टिक हाए तो वेलकम ने आयो बीड़कव केम ओर समझ् 멌 दोस्तों की कमी नए डिगरी वोंगी पचास आयेंगे पर दिमाग में यह होना जरूर ही है लोग आएंगे लोग जाएंगे सिए तो हम मन के दिखाएंगे तो जो तेरे साथ रहने वाला है तेरे दोस्त रहेगा वो आज भी समझ जाएगा कि नहीं कोई बात नहीं इसने नहीं बोल दे पढ़ने दे इसको इसको नहीं छेड़नेगा एक कोना पकड़ो चुप चाप अपने आपको लॉस्ट कर दो कि भाए मैं लॉस्ट हूँ क्योंकि कैसा होता तुम्हार को एक्सप्लेन दक नहीं कर पाएगा कि इसका फिलिंग क्या है अंदर के अंदर गुटता है वह एक्सप्लेन ही नहीं कर पाएगा कि हो क्या रहा है उसके साथ है इस दर दं मिठ चलो अब छोटा सा Topic बाट बदा topic हुआ है चलो फटा फटेए उसा Chapter No. 5, BC आजा बेटा, BC बुले तो वा बेटे वा BC बुले तो business cycle बहुती छोटा सा topic और फिर हम देंगे lunch break है ना, BC बुले तो business cycle बोलो, these are these are Rhythmic Fluctuation These are Rhythmic Fluctuation in Aggregate Economic Activity These are Rhythmic Fluctuation in Aggregate Economic Activity That and Economy Experience That and Economy Experience Can I say this trade cycle or business cycle? Also called as Trade cycle oblique business cycle Also called as Also called as Periodic Booms and Slums I said Booms Periodic Booms and Slums It is Natural Rise Oblique Fall In Economic Growth I will tell you that this chapter is a macroport This chapter is a macroport Yes Yes How did this curve happen? Do you remember something like this? What did we say? Expansion What did it say? Peak What did it say? Contraction What did it say? Through Expansion What did it say? Expansion What did it say? Expansion What did it say? Expansion So This is the 4 phases You have 4 phases Expansion 2 Peak 3 Contraction 4 Through Expansion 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 There is an increase in Expansion In India Now Now Market New record 20,550 Market New record 3 states In 2014 In You have only 1 state 3 states Madhya Pradesh confirmed Rajasthan and 36 issue Technically Telangana How did it say? How did it say? How did it say? Technically How did it say? As a government With clear majority Telangana So If you see economic expansion For example India FII market DII market increase national output Vipaksh people employment not where election you didn't go you didn't go you didn't go it it is not about Congress or it is about India is in expansion mode so there is no employment there is unemployment voluntary unemployment is investment increasing investment increase people enjoy high standard of living people enjoy high standard of living living yes peak peak highest point of business cycle peak highest point of business cycle input are difficult to find in input for example USA China are on their peak inputs not get to other people ask consumer start reviewing their expenditure consumer start reviewing reviewing their expenditure for contraction decrease in ulubita demand oblique investment decrease in demand oblique investment producer produce less price decrease price decrease consumer expect further decrease in price increase price last automata through producer anticipate lower lower cost employment increase slightly demand raise slightly contract contraction point as of now Iraq through Sri Lanka Dere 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 Vapas revive sir Pakistan s Pakistan through recession through again beach extreme then steps Vapas Dere growth through recession session part oh yeah oh अब इस पे आपको इतने mcq नहीं आते जितने इस पे आएंगे ins indicator ch indicator круп indicator कितर के अýडी के आट होते 라고 जल्दी हले एवरिवरिवान सतीन अग। पपा ने फोन करके बोला घरा बात करनी है लीडिंग इंडिकेटर है अपनी लग गई है यह सुनो इसी बीच मम्मी का भी आ जाना अभी तो और सुनो मैं और बताती हूं अब आपको पता है और लगेगी कोइंसिडेंट खोनी के बाद बहन आई क्या हुआ यह इत्ता शान्त क्यों बठा है लगेगी सब बोने के बाद उसको पता चलता आओ शिट मैं भी बोल सकती थी पाच्छे पॉइंट यह इस इंडिकेटर कित्ते है मालिक तीन एक दो तीन पहला है लीडिंग दूसरा है कोइंसिडेंट और तीसरा है लागिंग इंडिकेटर यह स्मालिक लीडिंग इंडिकेटर लीडिंग इंडिकेटर विच चेंग बफर दे एकनोमी चेंग इस बिफोर वी यल आउट्पूट चेंज सर कैसे पता चलेंगे पर एक्जामपल चेंज इन स्टॉक प्राइस भी यह मार्केट दना दन सिर्प उपर ही उपर जाए जा रहा है शो कर रहा है कि भी हम कहां जा रहें प्रॉफिट मार्जिन बड़े हैं प्रॉफिट मार्जिन क्या हो चुके हैं इंक्रीज सर देखिए कोविड के बाद लॉजिकली हमने नीचे जाना चाहिए पर आप अपने पपा से जाकर के डिसकॉशन करोगे ना टेक्निकली इंकम कम नहीं बड़ी है यह जैनुइनली ट्रैवलिंग का जो सेक्टर था कोवेड में पूरा राउन हो क्या था लोगों को मांका मेला इतना भर भर के हर जगह पे जा रहे हर जगह पे इतनी रशो रही आईपी ओ जैसी चीजों में भी रशो जा रही है यह सोनो यह अलग बात है कि लोगों को दो लॉट मिल जाते हैं है कि दो लॉट लगे अपने को दो लॉट लगे ताटा वाले सर बेचा गया एक बेच दिया वह पूरा का पूरा प्रॉपिट ही था एक ओल्ड करके रखाय पड़े रिंदो उसको बेचेंगे श्वास्तिक क कि शादी में कि उसमें भी उसने लव मैरेज करके आया तो कर्चा बचा है कि तुछल जा लेकर आजा रहे तेंजन कर्चा मत करवा और है कि यह मस्त है सर मतलब आप उसको अलाव करोंगे मैंने कुन से मेरे पपा की सुनी कि मैं नहीं सुनी मं उस से का से एक्सकेकरो मैं जो सुने गा कि लुए रहा कि हैं लुए का बड़्यू अच्थ घुलता है ऊंड॥ा पॉलता है वह उप्पा वह एंसलिट फलोर पेकर परम रहती है ला यह को बूलँ मैं पलमें की przeci है जुढ इंडेक्स आफ कंजूमर इंक्रीज काई कोज अबर्दस्ति होप सकने का हूं मेरी सुनते बैठेंगा मैं नहीं सुनी हो काई को सुनेंगा lagging indicator sorry coincident indicator बुलो coincident indicator में क्या होने वाला है मालिक which happens simultaneously which is also called as concurrent indicator it occur simultaneously with बुलो बीता business cycle it occur simultaneously with business cycle for example GDP the personal income etc. lagging indicator which happens after the event it shows historic performance जलाओ कर प्रवाइंस, Dienst बच अरिस व्परहर निनकोर एंद्रेश्टेंस, दौन्यूमर इंट्रेस्ग प्रविक्नूमर क्रश्यों किस्साध निनकोर प्रच किप्ते ऐसान्स हुआ सूक्राइश्ज satisfy कि विद्य। इस पर आपको questions expected होते हैं, last part आता है बेटा, causes of business cycle, कितने causes होते हैं, दो, एक होते हैं, external, एक होते हैं, internal, आखिर ये business cycle के चार phase होते ही क्यों है, वहिया सीधे से बताइए, आप खुशी या दुखी, किन reason के और जासे होते हो, दो, कुछ अपनी तकलीफ हैं, कुछ दूसरों के दीवी तकलीफ हैं, कुछ internal, कुछ external, सर, external मतलब कौन कौन सी, जो आपके हाथ में नहीं है, for example, war, war, एक external thing है, जो आपके control में नहीं है, कोई एक business उसको control नहीं कर सकता, पिर आता है, post-war reconstruction, post-war reconstruction, अभी आप सूच के देखें न, सर, अभी Iraq और Palestine, अगर मैं दोनों की बात करूं, तो war खतम होने की बाद, उनका जि जाएगा, yes, लोगों जो affect हुए है, उनके उपर जाएगा, तीसरी चीज, technological shocks, technological shocks, अचानक से technology अगर change हो जाती, तो आपके control में नहीं है, yes, वो आपके control में ही नहीं, यह beyond your control है, जिससे आपके business cycle affects हो सकते है, yes, for example, मेरी बात समझेगा, अगर पूरा world, आप जैसे अगर आप देखेंगे, पहले foreign से हम control होते थे, recent times पे India EV पे shift हो चुका है, तो अब इंडिया का impact दूसरे countries तो बहुत आ रहा है, for example, हम जिनसे crew खरीदते थे, उनका crew sell कम हो जाएगा, because हम आ रहा है, technology shift हो रहा है, तो since India is shifting, उनके ऊपर business cycle का impact पड़ रहा है, for natural factor, natural factor, flood, टाइफून, अर्थ को एक civil war, ऐसा कुछ अगर आ जाता है, तो national factors तो आपके demand cycle change हो जाएंगे, अभी कोई बोलते नहीं आता, अचानक से अगर नवंबर में बारिश आ गई, तो हो सकता है, जिन लोगों ने agriculture की खेती किया हो, या अधर किया हो, उनकी तो फसले बरबाद होने की chances हैं नहीं, जो आपके business को impact करेगी, कुछ internal issues भी है देश के, पहला change in demand, अगर demand में change हुआ तो business cycle change होगा, for example, अगर India की demand बढ़ गई, तो हम अचानक से expansion में चल जाएंगे, as in part of India हमारी demand ही कम हो गई, तो हम, you know, नीचे आ जाएंगे, then आता है change in income, simple है सर, अगर income बढ़ी, तो हम expansion या peak की ओड़ जाएंगे, अगर लोगों की income कम हो गई, तो हम contraction या recession में जाएंगे, तीसरा है सर, तीसरा है सर, macro, economic, policy, सर अगर यह favorable रही, तो आपको expansion या peak दिखाएंगे, अगर यह infavorable रही, तो आपको contraction या recession दिखाएंगे, फिर आता है मनी का supply, मनी supply अगर increase हुआ expansion या peak, decrease हुआ contraction या recession, फिर other psychological factors, अगर पैसिमिजम है या आप्टिमिजम है, पैसिमिजम है, contraction या recession आएंगा, अप्टिमिजम है लोग को लग रहा है कि हाँ भी हम तो growth पर ही जाने वाले हैं, तो expansion या peak आएगा, as per peak theory, as per sclumptor theory आती है यहां पर, sclumptor कहते है, new innovation आएंगे, तो expansion या peak देखने को मिलेगा, no innovation रहेंगे, तो आपको contraction या recession देखने को मिलेगा, तो एक हाप पीगू का theory, दूसरा स्कlumptor का theory, और तीसरा है Nicholas Caldor theory, price, increase or decrease के basis पे expansion या peak, contraction या recession आएगा, is that done, chapter number five is also over, chapter number five के तीन पार्ट थे, सबसे पहले समझना था what is business cycle, फिर समझना था four phases of business cycle, फिर समझना था इसके तीन इंडिकेटर और फिर समझना था आखे रिया आते क्यू है, internal causes and external causes, is that done, yes, before the break we have concluded with two-fifth of your syllabus, आते ही, सुनो, यहां से 45 minutes का break है, yes, two-fifteen, we will again meet and will start with chapter number three, yes, bye, बोलो बच्चो, ओके, yes, sir, welcome after the break, अब ध्यान से सुनिएगा पांच चैप्टर ते जिसमें से दो बड़े कर एक बड़ा कर लिया एक छोटा कर लिया, that is chapter number four was big chapter number five was small, ठीक है, अब हम करने जाना है chapter number three, 2 बात बोलता है यह कौन कौननी, पहले बात करता है, production की और दूसरी बात करता है किसकी लिटा, cost की, ठीक है, तो हम लोग सबसे पहले čालो करने जा रहे है, क्या बिठा, production, ठीक है हम लोग सबसे पहले चालू करने जा रहे है क्या बीटा production सर production मतलब क्या होता है production is a relationship between input and output production is a relationship between input and output इसको हम कहते है production yes or no so production ship is a relationship of input and output yes इसको ऐसा भी बोले जाता है transformation of resources into finished product transformation of resources into finished product is also called as production production creates utility production क्या बनाती है बिटा utility बनाती है अब utility के type होते है everybody याद आ रहा है मालिक utility के क्या थे बिटा टाइप चार तरेके की utility production कि थू आ सकती है पहला anyone form utility याद था आपको दूसरा क्या था मालिक प्लेस यूटिलिटी तीसरा यूटिलिटी था टाइम यूटिलिटी और चौथा यूटिलिटी है परस्नल यूटिलिटी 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 क्या होता है मालिक कनवर्टिंग य्यूटिटी यूट खेंगeln यूटिलिट यूटिलिटी यूट यूट लग नंवर्टेएम गया को कर दिया यूटलिटी नल चौही पश पाragenya को यूटिलिटी यूटियि ऑन क्या गएंगे बिडा दा 450 यूटि Easy Please write down converting natural resource into finished goods Converting natural resource into finished goods इसको हम कहिंगे form utility इन्टू फर्नीचर पर एक्जाम्पल वुड इन्टू फर्नीचर पर एक्जाम्पल वुड इन्टू फर्नीचर आ रहा है तो पहला हुआ form utility form utility मतलब क्या होता है कोई भी नाचरल चीज को काई में convert कर देना finished goods के अंदर में convert कर देना इसको हम कहते हैं form utility येस नेक्स्ट पेटाब प्लेस उटिलिटी प्लेस उटिलिटी का मतलब क्या होता है प्लेस उटिलिटी का मतलब होता है आप कोई भी प्रोड़क्ट को उस प्लेस से उठाओ इसको हम कहते हैं प्लेस उटिलिटी इसको हम चाहते हैं प्लेस उटिलिटी तो So, changing the place of resource, changing the place of resource, where it is of no use to a place of use. For example, call to factory. Treesra hota hai bita, apka time utility. Time utility ka matlab kya hota hai? Making available goods or services. Making available goods or services, where it is not normally available to it is available. Maan lijiye, maan lijiye, aap kahaan gai, aap apne mitra kyaan gai, aachanak rat ke anndar mein dedh bhaje, aapko jhorot mehsous hoi eek product ki jho aap lana bhuul gae hai. Aap kya kare? 10 minute mein blinkit kare dee, ab bling, dhyhanza samajhi ga, 10 minute mein kya kare dee, blinkit kare dee, ab yahaan peh blinkit joh services dee raha hai, isa bhi production hi kareenge, wo time utility ka raha hai. Generally making available of the product, where it is of not available generally, generally jhaan peh wo available ne ho ta, wo wahaan peh kya kare deeta hai? Available kare deeta hai, par yad rakhye, her product available ne ho sakta. Toh it must fall in goods or services to utility time utility making available. Making available material. at the time when not normally available, generally wou available ne ho ta, us time peh available karwane ko hum keetha hai time utility, us time peh available karwane ko hum kya keetha hai mita, time utility. Yes, aur phir aapta hai bhiita personal utility, personal utility ka matlab kya hota hai, using personal skills, for example spa. Barabar hai, jab aap spa mein jate ho, milti in a services, that is personal skill, har eek jan nahi diya paata. Barabar hai ki nahi, that is personal skill, for example spa, yahaan peh for example, haa bholo, blinkit. Toh, chaar tariki ki utility hootee hai hai, chaar tariki ki utility hootee hai everybody production maatlab kya batata, conversion of polona, arre bholo na everyone production of raw material into finished product, conversion of raw material into finished product, is kom kya keetha bhaa, production keetha hai, production se kya nikalti hai utility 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 kittte paghartar kya hothi hai, char, arre bolna mita, char koon koon sisi, form utility, place utility, time utility, personal utility, form utility, form utility, is converting dash into dash place utilities changing the place where resource is not normally available yeah where it is of no use to a great use time utility use time available karva ke dena jis time peo generally available hoti nahi hai yes or no and last personal utility personal utility means using the personal skill achha kya production ka matlab hota creation of a matter no men cannot create a matter what sir buski utility was al sakta hai what sir buski kya kar sakta hai utility yes or no maan lija aap wood ni bana sakte for wood se furniture bana sakte ho so ye mcq bhoat baar poochha gaya hai production does not means creation of a matter men cannot create a matter he can only change the utility ya fir form hi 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 production should not means a creation of a matter vyaise bhi men cannot create a matter kitni sahi line likhye dikhi hai men cannot create a matter man can simply accept his sorry yes or no man matter create kari ni sakta economics khud yeh kya rahe hai yo office security utility yes or no men can only add or create utility हम सिर्फ कोई भी प्रोड़क्ट में utility add कर सकते हैं या utility को modify कर सकते हैं उसके अलावा कुछ नहीं कर सकते हैं matter create नहीं कर सकते हैं अच्छा जी सर बढाएए four factor of production होते हैं four factor of production अगर हमें कोई भी चीज को produce करना है हमार पास चार factor of production है हाँ जी हाँ जी land labor capital entrepreneur अरे बड़े तो हमार पास चार factor of production है what are the four factor of production बोलो जल्दी से के अंदर में आ जाएगा तो बताइए water is also land yes in terms of economics economics में water को भी क्या माना गया है land माना गया है यहां पर land का मतलब होता है all free gift of nature क्या हवा भी economics में land का नाम है yes so all free gift of nature को हमलो क्या मानते विटा land मानते है all free gift of nature को हमलो क्या मानते है land मानते so what is land land का मतलब है all all free gift of nature land मतलब क्या होता cał all free gift of nature येस अच्छा क्या मैं कह सकता हूँ no human efforts to produce land आप पानी बना सकते हैं या पानी में से भी utility अड़ कर सकते हैं येस तो इसमें no human efforts are required क्या मैं कह सकता हूँ इसका supply is fixed ये अबंदंस में अवे लेवल नहीं है इसका supply fix है इस पैसिव फैक्टर अफ प्रोड़क्शन इस पैसिव फैक्टर अफ प्रोड़क्शन सर्फ पैसिव मतलब ये खुद हो करके कुछ प्रोडियूस नहीं करेंगे आपको इसे काम पर लगाना पड़ेगा इसा नहीं कर सकता उसको यूस पे लाना पड़ेगा अच्छा हेट्रोजीनियस या होमोजीनियस हेट्रोजीनियस इन नेचर टू पाल्ट अफ लैंड इस नोट सेम है न दोनों की फर्टिलिटी बिलकुल अलग होगी दोनों की यूस बिलकुल अलग होंगे इसलिए घर पर दो नले एक पीने का और एक समझा रही यह बात बरतंद होने का तो ऐसे दो अलग अलग है क्योंकि दोनों भी सेम नहीं है अच्छा बताइए क्या इसके एक ही यूस है या मल्टिपल यूस है मल्टिपल यूस पानी के मल्टिपल यूस है मल्टिपल यूस अलग अलग चीजों के लिए आप यूस कर सकते हो है ना नेक्सट नेक्सट इस इम्मोबाइल यह खुद होके कही नहीं जाएंगे है इसको आपको अच्छुली यूस करना पड़ेगा अच्छा जी जल्दी से बताइए चार फैक्टर फैक्टर किसी भी प्रोडक्शन के इंदर में चारो में से कोई भी यह चारो भी लग सकते है पहला लैंड हम किसको बोलते एकनोमिक्स में एकनोमिक्स में लैंड का मतलब होता है और फ्री गिफ्ट आफ नेचर कोई यूमन एफर्ट इसमें नहीं लगते क्योंकि यह नैच्रल रिसूर्स है करता है you have to make it move चलो लेबर हाँ जी भाई साव हाँ सिर्फ जो फिजिकल काम करते हैं उनको ही लेबर बोलते हैं क्या लेबर के अंदर में फिजिकल पर मेंटल दोनों भी आता है क्या येस एनरजी तो उत्ती ही लगती है फिजिकल हो या मेंटल एनरजी उत्ती लगती है ना सो लेबर मेंज मेंटल अंद फिजिकल एक्सर्शन येस अच्छा जी सर सर मुझे बताईए इस होमोजीनियस या हेट्रोजीनियस इस हेट्रोजीनियस इस हेट्रोजीनियस इस हेट्रोजीनियस आप मेंसे कुछ नालायक मुझे बोल सकते हैं सर ये होमोजीनियस होंगे कैसे इसका इसका और इसका सब का अलग अलग रहेगा तुम कैसे बोल सकते हो तो सब का अलग अलग रहेगा इटीज हेट्रोजीनियस सेम नहीं है सबका प्रोडक्शन कापैसिटी जो यह कैसा रहेगा विटा डिफरेंट अच्छा बताओ यह एक्टिव रहेंगे पैसिव रहेंगे एक्टिव खुदो के चालू पड़ जाएंगे देखा खुदो के चालू पड़ गए डिस इस एक्टिव फैक्टर अच्छा जी बताएंगे पास पुर बार्गेनिंग पावर यह गुड बार्गेनिंग पावर है पूर बार्गेनिंग पावर कई वीचार तो वीचार यह उन्हों आते हैं घर में रिपेरिंग करने के लिए पैसे नहीं देते हैं उनको कई बार इलेक्ट्रीशन आते हैं उनको पैसे नहीं देते हैं पैसे ही नहीं है कई बार पिज्जा डिलिवर करने आते बोलते हैं पैसे ही नहीं है तो क्या होता है तो क्या होता है नहीं मैं यह समझने की कोशिश कर रहा हूं तुम हस क्यों रहे हो कि दिखा कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं जिनकों हम सब कॉमन गए है कि समझ आ रहा है बट इस बात से हमें क्या समझ में इस बात से प्रभू हमें यह समझ में आया कि भाईया दे है बुलो बिटा दे है पूर बार्गेनी पावर कि बिचाले को जो पैसा मिले जो कुछ मिले उसमें मान लेना पड़ता है कि आर्दे मोबाइल येस डियार मोबाइल इस फैक्टर वह इदर से उदर हल सकते हैं कि देखें आप जा रहे हैं ना हम मत जाहिए तुम क्या है गेट से हॉल हॉल से किचन किचन से डाइनिंग टेबल तुम इदर उदर घूम रहे हैं यह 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 बात भी सही है जहां-जहां रिपेर्स की जरोत होगी वहां लेबर जा सकता है श्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्योश्यो औरन यह कुण चाहिं आ उन्र प्रोड्क्टिव लेवर उगय लेबर ही इस फैड़ी थेवल जल्दी थक जाता यह लेबरी इस यी पैरीशेबल में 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 स्प्लार नियुकर अच्छा बताति हीनिका सप्लाइट वह सकता है क्या प्लाय आफ लीयृबर के नौट बी एड्जेस्टेड लेबर का सप्लाइसर जल्दी से नहीं तुम वार को अचानक दुफेर में सुझेगा चलो अचानक बीच नहीं मिलता अरे लेहर द्यान से समझना लेबर दिहाडी पर वक करता है हो सकता है सुबह कहीं और चा चुका होगा हो तो तुम बोलोगे मेरे को अब इच मंगता ऐसा नहीं होता ऐसा नो जब तुम को यादा है तब नहीं है इच सप्लाइक के नौट भी एड्जेस्टेड तुम बोलोग अचानक से एक काम करो दो लोगों को लेकिया हो कई से आएंगे हैं अहीं से थोड़ी नहीं होता कई से भी आना पॉसिबल नहीं है इच सप्लाइक के नौट भी एड्जेस्टेड हां लेबर हैस चॉईस ओफ आवर्स ओफ वर्क वह अपने हिसाब से सिलेक कर सकता है दिन मे हिकन सिलेक्ट अब्त है जाट आउना ऐसया अचानक से कभी भी एट्स ओकी है बड ही ते हैं सिलेक्ट ऑर त horribly अटत इसे म hacks प्लेजर is that डण को एपस ए बता हीए कि यह तोनों भी इम्मोबाइल है यह दोनों भी मोबाईल है एक मोबाईल है एक मोबाई एक मोबाईल है mobile यह fixed है yes or no इसका supply कैसा है fixed इसका supply fixed नहीं है yes heterogeneous heterogeneous passive active ठीक है मालिक यह हो गए दो तीसरा आता है capital yes or no capital is a part of wealth of individual यह individual का वो पाल्ट है जो हो wealth के लिए यूज नहीं कर रहा understand there is a difference in wealth and differences capital wealth no income generation no income generation for example car जो car अपन लेकर के आ रहे हैं यह आपका wealth तो है पर आप इसको capital नहीं बोलोगे क्योंकि capital से वापस से income generate होती है हम capital किसी भी चीज को तब कहते हैं जब इससे वापस से income generate हो otherwise it is a wealth but not a capital इसलिए capital को क्या गया wealth of a person yes यह वह wealth है जिसको हमने वापस income production के लिए काम पर लगाया let me give you an example आपका batch पढ़ा करके मेरे को अगर लेट से हजार रुपए आए बरवर अब यह हजार रुपए यह हजार रुपए में से मैंने 300 रुपए stock market में लगा दिये और बचेवे 700 से कार खरीद ली लॉजिकली सोचके देख देख this 700 is also my wealth that 300 is also my wealth बट यह जो 700 है जो मैंने कार में लगा दिये यह purely मेरी wealth मानी जाएगी और 300 जो मैंने वापस capitalization पे लगाये उसको क्या बोलते हम capital so capital में आपका क्या होगा ब्रो capital में आपका क्या होगा capital में आपका income generation होगा for example इसे हम कहेंगे investment तो जो wealth में से आपका investment है इस part को हम लोग क्या कहते है बिटा capital so what is capital capital is produced means of production इसे क्या कहा जाता है produced means of production important बडियो के MC क्यू बनेगी it is also called as produced means of production या man-made means of production man-made means of production आपके मन में बहुत जोड सो उठेगा एक सवाल how capital is formed how capital is formed कुछ याद आ रहा है सबसे पहले आप क्या करते हो saving saving को आप क्या करते हो mobilize और इससे आप क्या करते हो investments तो सबसे पहले मेरे को salary आई मैंने 100 रुपे की salary को क्या कर दिया 300 रुपे इसको क्या कर दिया save इसको अलग निकाल दिया इस saving से में को 10 रुपे dividend आए तो जो मैंने 300 रुपे मेरे saving से निकाले इसको मैंने mobilize किया investment के लिए और उससे मेरे को again 10 रुपे का dividend आया इस investments income तो इसी तरीके से हमारे capital फॉर्म होता है हमारे को salary आई इसमें से हम कुछ पाट क्या कर देते save जो बहुत सारी saving हो गए saving को हम करते mobilize और उससे हम वापस से क्या generate करते capital investment करके उससे क्या generate करते capital so this is how capitalist forms अच्छा फिर हमारे मन में आता है type of capital capital के कितने प्रकार है एन्यवन चार एक दो तीन चार चार तरह की capital पहला है real capital पहला क्या है बिटा real capital real capital का मतलब क्या होता है physical goods for example building यह आपके real capital हो गए इसलिए देखिए accounts में भी जब आप इसको classify करते हो आप इसको real accounts लिखते हो यह हो गया आपका real capital दूसरा हो गया human capital आपके human capital आपके कौन हो गए बिटा employee येस तो economics के अंदर में human को भी क्या माना गया है capital माना गया है तीसरा जिसे छू सकते हो महसूस कर सकते हो tangible capital तो हर वह चीज जिसे छू सकते हो महसूस कर सकते हो, right? This is perceived by senses जिसे छू सकते हो महसूस कर सकते हो, ऐसा मस्तर टेबल तो यह कौन सा क्यापिटल हो के बटा, टांजिवल कई बार सिर्फ देखना होता है छूना ही सकते हैं छूना पॉसिवल नहीं है देख देखके कई बार बढ़ सकते हैं for example, goodwill yes or no, कई बार brand आप बार बार देखते हो, बार बार देखते हो तो आपको लगता है कि यह नहीं हार, यह बहुत बड़ा brand है goodwill yes sir, why capital is required why capital is required अच्छा मुझे एक बात बताओ, आदमी को capital चाहिए क्यूँ repairs and renovation हमें पैसे की जुरूद क्यों पड़ती है, आगे चलके जो assets हमने लिए इसको repair करें या renovate करने के लिए हम इसके लिए पैसे लेते हैं, या फिर creation of additional facility कोई additional facility क्रिए करने के लिए भी आप क्या कर सकते हो, capital ले सकते हो, for example existing car को repair करने के लिए पैसा लगेगा, आपको इसके लिए capital लगेगा, हो सकता है, कार ही नहीं की नहीं ले लो, creation of an additional facility, तो वाई वी नीड capital, we need capital for two thing, everybody, we need capital for two thing, पहला, repairs and renovation, दूसरा, creation of an additional facility, are you getting the point, yes, चलो वापस से, everybody, यहां तक का जितना पढ़े, सब रिकॉल कर रहे है, revision no.3, production मतलब क्या, बोलते जाओ, बोलते जाओ, शान नहीं बैटना, बावाल करना है, input and output, क्या हमें transform करना है, yes, किसको, resources को, काई में, finished product, production creates utility, कित्य प्रकार की utility होती है, कौन, कौन सी utility बेटा, yes, उस time पर product available करवा के देना, जिस time पर वो normally available नहीं है, कौन सी utility है, yes, converting raw material into finished goods, बहुत बढ़िया, personal skill, personal utility, चार factor of production है, कौन, कौन से, can men create a matter, can he only add utility, yes, दो, sorry, एक immobile factor बताओ, एक mobile factor बताओ, जिसके पास पूर bargaining power है, दो heterogeneous factor, yes, one, one which is active factor, one which is passive factor, good, हाँ जी, what is capital, capital is a part of wealth of individual, capital is a, wealth से कोई income generate हो सकती है, क्या, नहीं, उस part of wealth से जिससे वापस income generate होगी, उसे हम क्या कहेंगे, capital, क्या capital को produce means of production भी कहा जाता है, क्या इससे man made means of production भी कहा जाता है, yes, capital कैसे form होगा, सबसे पहले आप क्या करेंगे, saving, saving को आप क्या करेंगे, mobilize, और mobilize को बाद में आप क्या करेंगे, invest, फिर वहाँ से वापस क्या generate होगा, capital, capital का purpose क्या है, दो, पहला, repairs and maintenance, creation of a new facility, तो existing जो लिया उसको repair करने के लिए, या तो नया generate करने के लिए हमारे पास दो reason के वज़े से capital आ सकता है, say yes, अच्छा जी, sir, मुझे एक बात बताईए, क्या human को भी capital माना जा रहा है, economics में, yes, क्या tangible capital होता है, yes, क्या intangible capital होता है, yes, फोर्थ, entrepreneur, इसका सबसे बड़ा image की, अच्छा, one who brings all factor of production, तो ऐसा कोई, जो सारे factor को एक साथ लेके आए, सब को एक साथ लेके आए, वो कौन है, entrepreneur, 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 कितने टाइप के risk लेता है, two type of risk, बोलो, financial, technological, मान लीजे, मैं कभी भी कोई product बनाऊँगा, राइट, मेरा पहला risk रहेगा भाया जित्ता पैसा लगा रहा हूं उत्ता वापस आएगा की नहीं, आहो, ठीक है, यह मेरा पहला हुआ, दूसरा हुआ technological risk, भाया आज मैं कोई product बदल रहा हूं, कल technology बदल गई तो मेरा तो पूरा investment धरागा धरा रह दाएगा, yes, what is his motive, what is his objective, what is his objective, objective is to generate profit, second objective is to survive, as per scumpeeter innovation is the true function of entrepreneur scumpeeter कहते है, entrepreneur का बड़ा innovation entrepreneur का major function ही क्या होता है, innovation four time आज दिन MCQ किसने innovation के concept को entrepreneur से जूड़ा scumpeeter yes or no so, can I say profit is the reward for entrepreneur profit is the reward for पुलो एसा कौन कहता है, frank knight frank knight का कहना है, भहिया, entrepreneur को इतनी उठा-पटक करके क्या मिलती है, profit profit इतनी उठा-पटक करके उसको क्या मिलती है, profit profit के लावा उसको कुछ नहीं मिलता yes or no चलिए, तो यह है चार factor of production कुछ और चीजे कुछ और चीजे objective of business and problems in achieving objective हर business को in short produce करने के कुछ objective होते है objective of business or problems in achieving the objective problems in achieving the objective हर production करने के कुछ objective होते है और इन production करने में कुछ problems आती है yes एक बच्चा पूछ रहा है और नहीं कब देखी फिर में को कौन सा सीन बहुत अच्छा लगा वह वाला अच्छा लगा क्या मैं तिर को सब शानती में बताऊंगा तू पहले अभी ध्यानने पर ध्यानने ले दंदे में टिके रहना धंदे का सबसे बड़ा उसूल ही यह है कि धंदे में टिके रहना survival is the main objective अगर आप survive कर पा रहे है stay alive आप business में जिंदा रह पा रहे है कोई बात नहीं हो सकता है for the time being आपको loss हो रहा हो but in long run you may generate profit yes or no आप कोई भी बड़े business देख लीजे sir आप कोई भी बड़े business देख लीजे in the first year coca-cola could be able to sell only 80 products आज worldwide sell कर रहे हैंगी नहीं yes or no तो first objective is to survive and then to generate the profit second big objective anyone second big objective economic objective second big objective is बोलो बटा कौंस objective economic objective economic objective is what to generate profit business का दूसरा objective होता है या production करने का दूसरा objective होता है economic objective जिसमें से आप क्या नहीं का लो बटा profit अब यहां पर कुछ point है एक accounting profit और दूसरा आपका economic profit याद आ रहा है यह वो point है जो आपको MCQ में पूछता है देख आज के दिन में जितनी चीजे लिखा रहा हूँ न यह सारी no if no but only cut to cut MCQ and exam oriented approach पे implicit cost जबकि economics में we consider implicit and explicit cost yes sorry यहां पर थोड़ा सब्डेट है यहां पर explicit होना चाहिए in accounts we only consider explicit cost whereas in economics we consider implicit and explicit cost explicit cost का मतलब क्या होता है out of pocket cost for example wages yes accounts में हम लोग क्या करते हैं हम सिर्फ वही cost record करते हैं जो actually हमने खर्चा करी yes or no actually हमने क्या करी हम उसी को कहते है explicit cost जबकि economics के अंदर में implicit as well as explicit cost को भी consider करते हैं implicit cost का मतलब क्या होता है opportunity cost explicit cost out of pocket cost implicit cost is opportunity cost अब आप ये पूछेंगे ये opportunity cost मतलब क्या होता है see understand economics क्या मोलता है जर ध्यांद सुनियेगा मान लीजे मेरे पास एक लाक रुपय है economic decision क्या होना चाहिए अगर तुमने रिलाइंस के शेर भी लेकर के रख दिया तो यू गेट 9 to 10 percent return तो लोगों ने अपने को decision लेते है financial decision लेते है वो अपनी opportunity cost को जरूर देखते है कि मैं ये छोड़ दू तो मेरे को क्या मिलीगा yes तो मेरे को क्या मिल सकता है और उससे सब सब अपने decision लिये जाते है उससे सब सब अपने decision क्या किया जाते है hence accounting profit will be more than बोलो बड़ा economic profit ये MCQ है accounting profit will always be more than economic profit क्योंकि economics में हम क्या consider कर रहे है implicit cost भी consider कर रहे है हम उसको भी cost ही मान रहे है तो accounts का जो profit है आपके economics की profit से हमेशा उपर रहेगा तो बरेवर third business का third objective क्या है social objective business का third objective क्या है social objective we cannot grow so unless we meet the needs of society हम grow ही नहीं कर सकते जब तक के हम society की needs को पूराना करे simple सा बात बताईए boss simple सा बात बताईए आज आप ये marathon देख रहे हो इसके charges ली आपसे class के थे वो अलग बात है marathon के charges आए आप लोगों से नहीं but still every teacher is working on that why there is social objective पढ़ाना was a different thing आज बच्चे का बीज दिन पहले exam उसको एक दिन में पूरा chapter revise करके देना is a social objective he needs it and we have to do it आज आप देखेगा sir आपको पताई कि नहीं उपर आप देखेगा yes group 1 group 2 sir more than 1400 students has believed us face to face see and advertisement हमने क्या किया हमने कुछ बता है कि हमार पास यह है सब दुनियादारी है कुछ भी नहीं हम एक ही बात बोलता है हमारे पास consent है ले नहीं ले ले अब आप देखो क्या reason है sir virtual चल रहा है मत्तब face to face में 1200 बैटने के लावा 200 बच्चा वर्चौल के इंदर में बैटा है और पढ़ रहा है वो कहीं नहीं जा रहा उसको reason पता है क्या है at the end of the day who can meet our social needs and business इसी पे चलता है कि boss are we able to give them what they need if you are able to give them what we need the answer is simple the business will work and this is one of the social objective which you will do yes अब आपको you know audio revisions मिलेंगे या test paper मिलेंगे क्या है यह simply social objective है बच्चे को इसकी जरुत है यह देना है काम खतम मैं उसको दुनियादारी नहीं में दिखाऊं पर उसको उसके काम की चीज़ दिखाऊं मेरा काम हो जाएगा fourth objective fourth objective क्या है human objective her organization her organization has to treat the employee better to give them favorable working conditions to give them favorable working conditions अभी एक reason बताएए recently आप सभी लोगोने news में देखा होगा उत्तरकाशी में tunnel block हुआ yes अब चाहते अगर organization से profit oriented organization होता है वो शायद मरने के लिए छोड़ देता यह देखता भी नहीं कि बचे की नहीं but at least जो organization थी Indian government थी उन्होंने क्या किया पूरा का पूरा try किया वहां पे पूरे जित्ते 20-22 दिन जितने लगे महनत करके लोगों को फॉरें से बुला करके you know सारी खुदाई करके वहां पे food पहुचाना यह पहुचाना etc etc सारी चीज करी what was that human objective आपके business में जो लोग आपके साथ जुड़े हैं इनको fair treatment देना good working condition देना यह business के objectives में आता है क्योंकि human ही नहीं रहेंगे तो organization या machines पे चलेगा क्या and fifth national objective and fifth national objective remove inequality remove inequality help the country to become self-reliant help the country to become self-reliant तो हर business के बताईए production के कुछ objective होते है क्या-क्या objective होते है पहला objective बोल बिटा organic objective organic objective का मतलब to survive दूसर objective क्या होता है economic objective to generate profit but accounting profit economic profit से हमेशा जादा दिखेगा क्योंकि economics में opportunity cost भी consider करते हैं फिर social objective social objective क्या है बिटा to meet the needs of society human objective fair deal with the employee and last में आता है national objective removing inequality पर इसको अचीव करने में कुछ problem आती है problems आती है इसको अचीव करने में यह वह पाल्ट है जो theory तो है इसमें से लगा तो एखाद MCQ लगेगा नहीं तो नहीं लगेगा इसी पर यह आपके बहुत सारे pages खा जाता है आप module देखो आप notes देखो यह वाला जो partner आपका बहुत सारे pages खा जाता है लेकिन इसमें से बहुत ज्यादा output नहीं आता है MCQ के point पर तो यह वह point है जहां पर आप अपने आपको neutralize कर सकते हो या end में पर सकते हो यह वह point है अच्छा बताइए क्या problem आती है सर पहला problem in setting the objective problem in setting the objective कुछ लोगों को पता ही नहीं है करना क्या है जैसे आप में से कई लोग है यह तो कर रहा है कि यहां मेरे को सिए करना है पर करना क्यों है कोई objective के साथ करना है क्या कई लोग इसलिए कर रहा है क्योंकि ममे पपा ने बोल दिया कई लोग इसलिए कर रहा है कि यह हो गया तो हो गया नहीं हुआ तो छोड़ो कुछ आगे और देखेंगे and some लोग बहुत determination के साथ कर रहे है there is first problem problem in setting the objective second problem in location oblique size oblique physical facility security sir understand कीजिए problem है plant किदर डाले क्या हमारा plant city में होना चाहिए यह हमारा plant जहां raw material पास में मिल रहा होना चाहिए to save the transport cost यह problem है problem है कितना manufacture करे क्योंकि अभी तक मेरा product नहीं आए कोई खरीदेगा नहीं खरीदेगा तो मैं कितना produce करूँ यह भी तो एक problem है तीसरा physical facilities क्या-क्या facilities हो सकती है क्या-क्या physical facility possible हो सकती है कितने store रखने है यह भी तो एक business decision है जो हमें लेना है तो objective तो हम देदेगे भी यह profit कमाना है पर कैसे profit कमाऊगे कितने unit डालोगे जिससे required profit आये यह भी तो सोचना important है third problems in finance सर दिन में पांच idea पैसे कमाने तो तुमारे मन में भी आते हैं दिन में पांच idea तो पैसे कमाने के तुमारे मन में भी आते हैं पैसा है क्या लगाने के लिए बस यही आइडिया फ्लॉप हो जाते हैं समझना है तो पचास आइडिया तो तुमारे मन में भी आते हैं वहां लाइबरेरी में बच्चा बैटा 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 सोच रहा है मैं सीवन में यह साली भागतु लोग है मैं बने आना इतना आशन होता तो सब कर लेते का इतना आसान होता सब करलेते हैं आप में से कई लोग हूँ बाइड आन बीच्चन्ग करेंगे मेरी मेरी फीस इतनी नमर श्टूड़न इतने तो टीचर का इनकम इतनAH कि ओ यह तो एक बैट से है तो एक से है सुनने बोलने में बहुत अच्छा लगता है यहां आके जब खड़े रह करके किसी को एक घंटे तक के entertain करना है तब समाझ में आता है कि यह जितना easy task दिखरा है यह उतना easy task नहीं है At the end of the day यह दर्द करता है किसी से बात करने की इच्छा नहीं होती क्योंकि तुम दिन पर इतना बात कर चुके होते हो किसे से बात करने के इच्छा नहीं होती यह दुख रहा होता है यह दुख रहा होता है पैर दुख रहा होता है समझ मा रहा है तो सुनने समझने को बहुत अच्छी बात है अविलेबिलिटी तो हो ना कुछ देने की हिम्मत हो ना कि हाँ चल अपन भी देंगे इस नेक्स्ट प्राब्रम इन डेलेशन टू और्गनाइजेशन स्ट्रक्चर और्गनाइजेशन का स्ट्रक्चर क्या रखें क्या लाइए ये नेक्सरियों में टूम्राइट मार्केटिंग प्रॉब्लम रिलेटिंग टू मार्केटिंग कई बार ऐसा होता है कि प्रोड़क्ट बहुत अच्छा है पर वो प्रोड़क्ट मार्केट में आहीं नहीं पाता क्योंकि उसका मार्केटिंग ही नहीं हुआ है उस तरीके से एस और नो तो ये भी एक प्रॉब्लम है कई बार आपने जो मार्केट किया वो टार्गेटेड ओडियंस को किया ही नहीं अब जैसे में को एक बात बताओ हमने यह क्या रख दिया मैराथॉन तीन दिन पहले डिसाइड हुआ हमने पोस्टर देखा कि आपने हमारे सोचल मीडिया पर कि हम लोगी मैराथॉन लेकिया रहे है दा अंसर इस नो क्यूंकि अगर यह कर देते ना तो हमारे इस क्लास की बच्चों को बैटने की जगह नहीं रहते हैं बाहर वाले तो कंफर्म ही आते हैं समझनारी बात क्योंकि हम इतले रहें अकेले तो वह आ जाते और उस टाइंपर बैटने की जगह नहीं रहते हमने बोला बहिया जिसकी जिम्मेदारी थी पहले उसको तो कर दो बाद में योटूब पर डाली देंगे तो अंडरस्टांड कीजिएगा कई बार मार्केटिंग कि मार्केट कर दिया तो आतो जाएंगे हैंडल करने की कापैसिटी दोना जगह का है उपर फूल इदर फूल इदर फूल जगह ही नहीं रहेंगे आप सर्व कैसे करोगे यह बहुड है जिसको आपसे पढ़ लो इनमें से एकार एंसी क्यू आ गया तो आ गया नहीं तो इस पार्ट पर एंसी क्यू नहीं आने वाला अर्यू गेंग ने पॉइंट चलो अब आते हैं प्रट्ट्ट्शन फंक्शन पे अब आते हैं किस पर विड़ा, production function, production is a function of input into physical output. So, quantity produces a function of a, b, c, till n. हाँ जी भी या, production function, production function, बताओ भी या production function क्या है, इदर देखो, दो मिल्ट में समयाता हूँ, यह मोबाइल बनने के लिए आपको क्या क्या लगता है, क्या क्या input लगे होगे, screen लगी होगा, बोलते जाओ जल देली, क्या लगा होगा, screen लगा होगा, camera लगा होगा, battery लगी होगी, body cover लगे होगे, screws लगे होगे, यह सारे input बन रहे, a, b, c, d, e, यह सब को जब जोड दोगे, तो बनेगा production function, converting input, input, output, this is production function, are you getting the point, this is production function, तो कोई भी चीज़ के अंदर में जितनी input लगती, इन सारे input को जब हम जोड दे, यह output निकल जाता है, इसको हम गयते है production function, AC बनाओगा, मतलब wind लगाओगा, copper pipe लगाओगा, electric wiring लगी होगी, body लगी होगी, switches लगे होगी, बाहर का digital display लगाओगा, यह सब बन गए input, आप सब इनको छोड़ दो, क्या बन जाएगा, output, अच्छा जी सर, सर, यहां हम कुछ assumption लेते हैं, यहां हम लोग क्या लेते हैं, कुछ assumption, पहला, technology, रिमेन, गुलोबिडा, same, किसी भी चीज को produce करते वक्त हम एक चीज ध्यान में रखते हैं, कि भिया, जो इससे technology है, यह क्या रहेगी, same, in given input, output is max, यह MCQ है, production function का एक बड़ा assumption होता है, कि अगर हम कुछ input दे रहे हैं, तो इससे निकलने वाला जो output है, यह maximum output है, मतलब इससे उपर यह नहीं आ सकता, तो हम जब भी कोई input देंगे, हम इस assumption के साथ देंगे, कि यह उसका maximum output है, इससे जादा possible नहीं है, जैसे, अगर मान लीजे, हमें एक लिटर coconut oil निकालना है, तो उसको लगने वाला जो input है, हम उसको मान रहें, यह input से maximum इतना ही output निकल सकता है, एक लिटर से जादा उससे निकल सकता, नहीं, फर एक्जामपल, एड़ किलो सेंग्डाने लेके, आपको एक किलो oil ही निकल सकता है, उसमें से कभी भी ऐसा नहीं होगा, कि एक से जादा निकल जाए, तो हम यह assumption कर रहे हैं, क्योंकि अगर यह assumption चेंज किया तो production की practicality और उसकी cost क्या हो जाती है, change, अच्छा जी, production function, short run, long run, यह आया main content, यह आया main content जिसमें से MCQ बनेंगे, हाँ जी, short run, बोलते जाओ बच्चे, at least, one input क्या माना जाएगा, fixed, other input को क्या माना जाएगा, variable, one input क्या माना जाएगा, fixed, other input क्या माना जाएगा, variable, हाँ जी, fixed क्या पकडा जाता है, capital, variable क्या पकडा जाता है, other factor, other factor, शॉट रन या लॉंग रन टाइम पर डिपेंड करता है क्या इट डज नॉट डिपेंड अपॉन बुलो ताइम शॉट रन या लॉंग रन टाइम पर डिपेंडेंड नहीं है इट डिपेंडेंड अपॉन बुलो इट डिपेंडेंड अपॉन आउट पूट आप कितना आउट पूट प्रोड्यूस कर सकते है उस पर डिपेंड करता है लॉंग रन में आल फैक्टर क्या माने जाएंगे वेरियेबल it provides it provides maximum output that can be achieved इच्छा अच्छा शॉर्ट रन को कैसे श्टडी किया जाता है इसको कैसे करते हैं इसको कैसे करते हैं यह भी बड़ी ओके MCQ बनेगी तो शॉर्ट रन के पीरिड प्रोड़क्शन समझना है आपको लॉअफ विरिबल प्रोड़क्शन समझना पड़ेगा लॉग रन को अगर आपको समझना है लॉअफ रिटर्न टू स्केल पड़ना पड़ेगा बाइची डन दो मिद्ध हाथ रूपलो अब सुनते जाओ वापस से हाथ रूपलो जरह हाथ को ऐसे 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 करो बहुत देड़ से लिख रहे हो जो बोल रहा हूं करते जाओ बिंदास है ना हूं प्रोडयक्षं क्या है प्र्ड़क्षं इस इंपुटिं टू किसी बी चीज को प्रोड्यूस करने के लिए जों सारी چीजे जो मिलती प्रिया क्या कहते इ !! और ये इंपूट से जो परडेकंच निकलता उसको क्या कहते है औपूट यह जो प्रड़कशन नहीं प्रदक्शन दो तरीके से देगा जा सकता है शॉटरन प्रदक्शन के अंदर में एक फैक्टर को क्या पकड़ रहा है हम फिक्सको फेक्ट पकड़ रहे हैं क्योंकि अचानक से आपने बोला 10 रुपए लेके बिजनस में आ सकता नहीं तो पकड़ रहे हैं यह स्वागी सब पॉसिबल है इसलिए long run में लगने वाली सारी cost कौनसी cost होगी बोलो बिड़ा variable cost अच्छा fixed input की cost कौनसी cost बनेगी fixed cost और variable input की cost कौनसी बनेगी variable cost oh my god यहां से मिला हमें हमारा next concept so Navita क्या तुम हमारा next concept पढ़ना चाहोगी Navita fixed capital और variable capital तुमने तो कमाल कर दिया next concept है fixed capital और variable capital ओमाई गॉड़ ओहां fixed capital fixed capital fixed capital fixed capital fixed capital ओह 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 fixed capital या इस concept को हम क्या अलग से कहेंगे fixed cost और इसको हम क्या कहेंगे variable cost तो इसमें से capital word ही गयाप कर देते हम fixed cost and variable cost what is fixed cost cost of fixed input यहां पे cost of variable input क्या आप जानते हैं क्या तुम जानते हो total cost is equal to fixed cost plus variable cost सुनियो तुम इतने लेट आए हो चलो total cost हम इटे total cost total cost is equal to bolna मिटे total cost is equal to fixed cost plus variable cost total cost is equal to fixed total cost is equal to fixed cost is equal to fixed cost plus variable यह यह दंद पे आया क्या oh my god magic दंदे पे दंदे हां फिक्स कोस्त वेरिबल गॉस्त ऐसी किती कॉस्त होती है दो तो cost of fixed input is called as fixed cost cost of variable input is called as variable cost fixed cost हांजी बिच्चे fixed cost do not change fixed cost do not change वह सरनेम की तरह है fixed cost do not change but variable cost change with बुलो ना variable cost change with output yes Lala, Lala mere Lala, tera output कुछ भी हो don't you think your fixed cost remains same tera output कुछ भी हो yes ने आया oh my god चलो सुनो तेरा output कुछ भी हो तेरा output कुछ भी हो your fixed cost remain same तेरा output कुछ भी हो तेरा fixed cost क्या रहेगा बिटा same अब ये fixed cost क्या रहता है same रहता है understand wait a minute आया गया नहीं oh my god इदर उदर कहीं पैर मानना पड़ेगा के फिर से oh my god ये देखो सिस्टम गरम हो गया वह भी हैंग हो गया कि शीष्टर नहीं शीष्टर कि दो मिनटे को हाजी चल द्यान जा सुनना fixed cost कैसा रहेगा same रहेगा irrespective of output your fixed cost will remain same irrespective of output यानि आपका output कुछ भी हो जाए आपका output क्या हो जाए कुछ भी हो जाए यार fixed cost will remain same let me give an example इस class का rent इस class में एक बच्चा है दस बच्चा है पचास बच्चा है एक class हो पाच class हो whether the rent will remain fixed तो ये हो गया आपका fixed cost which do not change with the level of output अब यहां पर एक बच्चा बैटे या एक हजार बच्चा बच्चा बैटे एक हजार बच्चा बैटे fixed cost remain same इसलिए fixed cost का जो curve है क्या मैं इसे कह सकता हूँ parallel to x-axis तो fixed cost का जो curve है यह क्या रहेगा बच्चा बैटा parallel to x-axis रहेगा लिखते जाओ दो मिनट में इदर भी आ चाहेगा online वालो को दिख रहे है don't worry about it हां उनको दिख रहे है connection error होता है वहां से रही बार fixed cost कैसा रहेगा बच्चा बैटा parallel to x-axis fixed cost कैसा रहने वाला है same क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ add 0 output fixed cost is equal to total cost अगर इस class में एक भी बच्चा नहीं आया या एक भी class नहीं हुए still we have to pay the rent तो at 0 output total cost is not 0 fixed cost is equal to total cost fixed cost is equal to total cost so 4 points ध्यांदा सुनना fixed cost में मैंने 4 points लिखे हैं आप लोग के लिए repeat करा हूँ पहला cost of fixed input is called as fixed cost fixed cost do not change fixed cost do not change next हमने graph बनाया parallel line to x-axis showing that fixed cost will remain constant irrespective of the level of output irrespective of the level of output fixed cost remain same so it is parallel to x-axis it will be parallel to bolobita x-axis at 0 output fixed cost is equal to total cost achcha ji sir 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 मुझे एक बात बताईया what is variable cost variable cost variable cost changes with the level of output इसका curve कैसा होता है upward towards right upwards towards right upwards towards right is it a positive curve is it a positive curve is it a positive curve अच्छा आप ध्यान से देखेंगे variable cost कहां से start हो रही है start from 0 which is showing at 0 output your variable cost your variable cost is also 0 but total cost is equal to fixed cost everybody अगर अगर output 0 है अब variable cost का example क्या हो सकता है अपने class में books का जो cost है या अपना variable cost है मैं books उतनी ही issue करूंगा जितने number of student रहेंगे तो वो cost मेरी कौन से cost बन गई बटा variable cost अगर हजार बच्चे होंगे तो हजार book का cost लगने वाला नहीं है yes or no तो fixed cost तो रहे गई class का rent तो रहे गई पर variable तभी रहेगा जब वहां पर क्या रहेगा कोई student रहेगा यह हो गया variable cost इसलिए हम कहते है add 0 output add 0 output your variable cost is equal to 0 but your total cost is equal to fixed cost are you waiting the point yes अच्छा जी sir sir तर ध्यान जा सुनिएगा अब मैं total cost curve बनाता हूँ पहले रुक सिफ सुनना total cost curve लिख मत पहले सिफ समझ लिए total cost is equal to fixed cost plus variable cost या ऐसा कहने जाओ total fixed cost plus total variable cost yes or no यह दोनो cost को जब आप मिला दोगे तो यह आपकी बन जाएगी total cost अब इधर ध्यान सा सुननना देख बिटा यह बन गया तेरा fixed cost denoting कि कुछ भी कर लो fixed cost तो रहे गई chart समझना chart समझानो fixed cost तो रहे गई say yes variable cost कुछ ऐसा रहेगा variable cost कैसा रहेगा कुछ इस तरह से रहेगा upward moving don't you think मेरा total cost भी रहेगा यह इसका connection लूज होता है बार बार कि इसका और उसका मेरा total cost का करव कुछ इस तरीके से रहेगा पुछो क्यों पुछो न क्यों बच्चे अगर आप ध्यान से देंगे मेरा total cost कहां से start हो रहा है start at point f पुछो क्यों पुछो न क्यों कुछ भी हो जाए मेरा fixed cost तो रहे गई रहेगा अरे add zero output also will there has to be my fixed cost इस class में एक बच्चा नहीं भी आया इस class में एक बच्चा नहीं भी आया तो भी इदर का rent तो दे नहीं है न ब्रो तो add zero output also your total cost is not zero your total cost is fixed cost इसलिए TC 0 से चालू नहीं होता TC कहां से चालू होता है FC से चालू होता है TC कहां से चालू होता है FC से यह point समझ मैंने सभी को अब दूसरा point TC शोज VC कर्व TC का जो TC का जो line है यह VC कर्व के जैसे यह पूछो क्यों Logically अगर total cost आगे बढ़ेगा variable cost आगे बढ़ेगा अगर variable cost आगे बढ़ेगा तो total cost भी आगे बढ़ेगा क्योंकि fixed cost तो वहीं का वहीं खड़ा रहेगा न ब्रो fixed cost will not change याने change in total cost is nothing but variable cost तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ total cost is nothing but change in variable cost yes or no क्योंकि fixed cost तो आपका same ही रहने वाला है आप कुछ भी कर लो पर अगर यहां पे 100 के जगए 150 बच्चे आगे तो मेरे लिए cost कौन सी बढ़ेगी rent बढ़े जाएगा क्या rent तो उतना ही रहने वाला है तो cost कौन सी बढ़ने वाली है books that is variable cost cost कौन सी बढ़ने वाली है books that is variable cost याने total cost is nothing but change in variable cost इसी mcq को मैं ऐसा भी कह सकता हूँ total cost curve इसी को मैं ऐसा भी कह सकता हूँ total cost curve जितना जितना ऊपर जाएगा मेरा total उतना यह उतना उपर जाएगा याने change in total cost is nothing but change in variable cost change in total cost is nothing but change in variable cost जितना अपका variable cost change होगा उतना आपका total cost change होगा considering fixed cost remain same are you getting the point yes तो बताइए आपका total cost curve हमेशा क्या cost denote करेगा variable cost curve denote करेगा कि उसको fix से फरक नहीं पड़ता fix तो वैसे भी constant रहेगी बचाए या ना है समझ मैं या चलो लिखो total cost curve economy so it start at point F total cost shows variable cost curve change in total cost is nothing but change in variable cost total cost curve denotes variable cost curve total cost curve denotes variable cost curve is that done is that done fixed cost variable cost and total cost concept total cost change in total cost change in total cost because fixed cost remain same yes or no relationship relationship of total cost fixed cost variable cost total cost fixed cost variable cost total cost is equal to total fixed cost plus total variable cost what is total fixed cost what is total fixed cost total cost minus total variable cost what is total variable cost total cost minus total fixed cost everybody a a a a a a a a कि देख पूरा चाप्टर कहां से का घूम रहा हम पहले यह सम्झाता हूं तृधिए चाप्टर लेंडी ए सिर्फ देख लें मैं तक घूम को भमा रहा हूं वापस सुन सबसे वहले हमने चार तरह की utility involved होती है form utility place utility time utility personal utility फिर हम आगे बड़े कोई भी production करने के लिए चार फैक्टर ऑफ production है land labor capital entrepreneur उसके feature पढ़ने के बाद हमने समझा business के कुछ objective है लेकिन इन objective को अचीव करने में क्या थी कुछ problem not so important point next point production function production is the function of input and output जब बहुत सारे input जोड़ोगे तो output मिल जाएगा फिर हमने समझा शॉटरन में और लॉंगरन में production function अलग अलग होते है इस शॉटरन के अंदर में एक input fix पकड़ना है बचेवे input variable पकड़ना है लॉंगरन के अंदर में सारे के सारे input variable पकड़े जाएगे येस और नो जो फिक्स होता है वो capital होता है अधर सारे के सारे क्या होते है वेरियेबल फिर हमने समझा के fixed input की जो cost होती है इसको हम कौन सी cost बोलते है fixed cost variable input की जो cost होती है उसको कौन सी cost बोलते है variable cost और जब इन दोनों की cost को मिल जाओगे तो आपको production का cost मिलेगा that is total cost फिर हमने इसका graph भी समझा कि fixed cost will remain constant parallel to x-axis variable cost is upward moving और total cost fixed cost के उपर जाएगा क्योंकि इन दूनों को जूड़ो तो क्या मिलेगा total cost everybody next अब इदर आईए अगर हमें short run पढ़ना था last के दो concept इस unit के अगर हमें short run पढ़ना था तो हमें क्या पढ़ना था law of variable proportion इदर आओ give the next heading law of variable proportion काय में पढ़ते हैं विटाम short run की study के लिए पढ़ा जाता है short run की study के लिए पढ़ा जाता है आपको याद होगा तो यहां पे तीन concept होते थे प्रोडक्त की बात कर रहें जब हम यहां पर प्रोडक्त की बात कर रहें प्रोडक्त का मतलब क्या है आउट्पूट marginal प्रोडक्त प्रोडक्त का मतलब क्या है सर आउट्पूट एक है Marginal प्रोडक्त मैं प्रोडक्त एक है ठीज कर रहें दूट्ट प्रोडक्त परिंठग के एंसक्ति के लिए रिवॉर्ड ज प्रोडप्त दीग है जब आप लोग इंटर्म मैं सम्ह 화णंत टूब की मैं जिए इसलम्न मैं उट्रवर्ट प्रोडइन आर्ग तो है ना कंचब पर फोकस करो में राइटिंग पर नहीं है इस वैसे भी Google कहता है जिनके राइटिंग अच्छी घराब होती है उनके दिल साफ होते है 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 हां है चलो सुनों वापस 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 अब बस दो मिन्ट हसाना था बहुत कंचब बागी है बहुत बागी देख बिटा लौ ऑफ वेरेबल प्रोपोरिशन में तीन चीज थी एक था एंपी एक धा टी एक था एती चुनो ना हमने मार्जीनल रेवेन्यू revenue मिलता है उसको हम क्या बोलते है marginal revenue चलिए revenue word cut कीजिए और output डालिए एक additional input से जो output मिलेगा उसको हम क्या बोलेंगे marginal product येस जनरली जनरली अगर मैंने एक input दिया तो कितना output निकलता है इसको हम कहेंगे marginal product product का मतलब क्या है output तो एक input दिने पर कितना output मिलता है इसको हम कहते है marginal output या marginal product ऐसे सारे marginal को add कर दोगे भाई और मैंने हो टोटल प्रोड़क टोटल प्रोड़क डिवाइड़ बाइन अमबर आव यूनिट्स आवरेज प्रोड़क आया कहते हैं में कि दूकान में है हां तो एक input दिया कुछ और output आया क्या कहेंगे marginal तो एक input से जो output निकलता है उसको हम कहते है marginal product उसे marginal product को जोड दिया तो क्या बनेगा total product total product divided by number of unit is called as average product yes or no? है अब ग्षान से सुनिएंगा इस concept सम्झ में हन्य के लिए लेगता तरीक है हमारे पास कमछाने कि लिए वड़ अच्छा तरीका है है धर दी लगला न करते हैं अरहां अलुंहाल है we are alla ऐसा ही आध आर सुननों एक मशीन है जिससे हमको प्रोडक्शन करना है सभी लोग बड़े ध्यांता सुन है एक मशीन है जिससे हमको प्रोडक्शन करना है ठीक है कुछ याद आ रहा हो तो क्लास में एक मशीन है हम लोग क्या करेंगे निकालेंगे segregate करेंगे machine में डालेंगे machine में डालने के बाद निकालेंगे अलग करेंगे रख देंगे याद आराएगा अब मैंने क्या किया अगर मैं अकेला हूं सुन machine is considered as fixed अगर हम शौटरन पकड़ रहे तो एक input को क्या माना जाएगा fix तो machine became fix and labor became variable concept समझ बहुत easy labor became variable factor याने labor बढ़ाये जा सकते हैं input will remain fix ठीक है अब machine एक ही है और हमारे पास काम बहुत सारे है काम कौन-कौन से है let us understand सबसे पहले raw material लेके आना साफ करना machine में डालना machine में डालने के बाद production करना बहार निकालना segregate करना box में डालना रख देना अब तक मैं अकेला प्रोडियूस कर रहा था बहुत logically समझना क्योंकि content important है तुमको logic समझना जरूरी है अब तक मैं अकेला प्रोडियूस कर रहा था अगर मुझे मेरी efficiency बढ़ानी है आउट पुट बढ़ाना है तो मुझे एक और labor को add करना पड़ेगा ठीक है यह लेबर को add करके मैंने एक पर्टिकुलर चीज सिका दी कि भीया तुआ इदर यहां पे तिर को क्या करना है साफ करके सिर्फ मशीन में डालना है बाकी production में कर अब मुझे बात बताओ एक से ज्यादा लेबर आए ध्यान से सुनना एक से ज्यादा लेबर आए क्या हमारा production capacity बढ़ेगा इन शौर्ट हमारा Marginal product बढ़ेगा की नहीं बढ़ेगा Marginal product बढ़ जाएगा हां या ना ठीक है पर डोंट यू थिंक अभी भी एक और labor add करके हम यहां ना अब तुम लोगों पर नहीं कंटेंड पर ध्यान दो यहां पर बायोलोजी नहीं होने वाला आउट पूट आउट पूट निकल रहा है अब मेरे एक और भाई आड हो गया अच्छा अब ध्यान्द सुन मैं इसको पहले के कोई काम में डालू या एंड के काम में डालू वो ज्यादा सेंसिबल हो क्योंकि सुन हम दोनों को अल्रडी प्रड़क्शन का कुछ नोले यहां बंद आया इसको हम बोल सकते कि भाई तो एक कामगर पैक कर रख पैक कर रख यस नों अंडर्स्टांड की जगा जैसे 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 मशीन रमें फिक्स पर लेबर बढ़ रहे हैं डोंट यू तिंग मार्जीनल प्रड़क्ट क्योंकि नमर आफ प्र लेबर आचुके होंगे सब्सक्राइब यह माक्सिमम में अब इसके बाद पीनों मिल करके बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं पर यह बहुता है अब जाय चाहें तीचा सुबत तीवेट करती है माजा अब मुझे बात बताओ हम तीनों में से बरेवाद कुछ गलत को लगया है नहीं न अभी यह बोलता है कि सर वो मेरे को जाना पड़ेगा मेरे को बोच जोड से जाना पड़ेगा अब जो ठीक है डोंट यू थिंग मैं बोलता हूं देख ऐसा हो सकता कि हम में से तीनों में से किसी को एमर्जेंसी आ जाए यह वटेवर इस अधिंग हम लोग क्या करते एक और लेबर को एड कर देते अब जो चौता लेबर है वह एफेक्टिवली कुछ प्रोड्यूस कर नहीं पर कॉस्ट्ट्ट तो मेरी लग रही है कि नहीं लग रही है कौन्सी कोस्ट वेरियबल कोस्ट्ट जिससे इल्टिमेटली किस पर इंपक्ट पड़ रहा टोटल कॉस्ट यहाने थीन कि हम optimum level पे थे तीन तक कहा थे हम optimum level इसके बाद अगर एक भी वेरियबल इंपुट बढ़ाया तो मेरा MP तो कुछ बढ़ने वाला नहीं है मेरा marginal product कुछ नहीं बढ़ने वाला जो नया बंदा आने वाला है वो कोई नया product produce नहीं कर देगा मेरा MP नहीं बढ़ने वाला लेकिन इस चक्कर में मेरी cost बढ़ जाएगी इस चक्कर में मेरी cost बढ़ जाएगी तो मेरा MP है marginal product है वो कहां जाएगा नीचे अब मानने हम तीन लड़के हैं इतने में production में हमने अचाना कि लड़की को लाया इतने पहलं कि अब हम तो आगे पॉसिभी इन तीनों में से इक हम य द्हान बढ़के न की या की कोई पॉसिइल करने वाली तो केवाल कि नहीं इसको द्वम्न वालत जा रहो अरे जरी डान भॉन थुम सब्स् widerसेघुन orखें थुम इख्सट्रा लेबर हैитесь तुम वह लडकी की अउप में द्हानतो पॉइंट एज्यों वह आके कोई एक्स्ट्रेक्शन करने में इसा आएज सब्स्थ बटप मेरा लेबर तो मेरको चाहिए कि यह quiere an Nature ना इसखना न्मेरा ना तो कुछ हुआ ही नहीं पर हमारी कॉस्ट तो लगीगी नहीं लगी यहने हम तब तक के यहने लॉजिकली हम जब तक के optimum capacity पर प्रोडूस कर रहे थे तब तक के तो सब ठीकता बेटा येस लेकिन अगर इसके बावजूद भी हम अगर लेबर आड करते गई या वेरियबल फैक्टर एड करते गई या विल गो डाउन स्वहरीlig कॉस्ट विल गो अप बडद मार्जीनल प्रोडूक्ट मगो ड़ writes तो हमने कब तक के प्रोड्यूस करना चाहिए हमने तब तक के प्रोड्यूस करना चाहिए जब तक के हमारा marginal product क्या है बिटा जीरो लेकिन अगर हमारा marginal product कहा पहुच जाता है negative तो हमने produce नहीं करना चाहिए तो तीन stage of production है stage 1 जहां पहुचते हैं stage 2 जहां पर MP कहां तक पहुचता है जीरो और stage 3 जहां पर MP कहां चला जाता है negative हमने कौन से stage पर produce करना चाहिए stage 2 क्यादा रहे गया this is the mcq तो logic क्याता law of variable proportion law of variable proportion law logic था fix तो वैसे ही रहेगा आप variable तब तक add करते जाओ that is labor तब तक क्याद करते जाओ जब तक क्या आप optimum capacity पहो beyond optimum capacity you will generate a loss are you getting the point thank you Malik so MP marginal product AP average product TP total product आजो बिटा MP marginal product product is addition made to total product sir क्या मैं कह सकता हूं marginal product is equals to total product at n unit minus total product at n minus 1 formula तो वही है न ब्रो या marginal product को मैं ऐसा भी कह सकता हूं change in total product यह उसका third mcq है यह जो pyramid है वो change बूला जाता है मैं आच में yes so this is nothing but change in total product फिर आता है total product TP is equals to MP1 plus MP2 till MP nth unit TP is equals to summation of MP TP is equal to summation of MP TP means output per unit of time per unit of time when क्या मैं कह सकता हूं TP increase when VP increase जब variable product increase करोगे तो TP भी increase हो जाएगा अरे हां यहां average product is equals to total product divided by quantity कर दो क्योर्प्रपॉर्पॉर्पॉर्पॉर्पश्पॉर्थ The verb, examine, input and output relation in short run. Law of variable proportion examine input and output relation in short run. it examines the change in total output by changing one unit of input It has three stages, Pela, increasing return to factor, दूसरा, diminishing return to factor, तीसरा, negative return to factor, अपक्राण्यमस्ट. अपक्राण्यमस्ट. And P. when MP reach max, at that point, TP is called as, anyone, point of inflection, AMCQA, when MP reaches the max, at that point, TP is called as, point of inflection, second, MP start declining, MP start declining, MP reaches to zero, when MP is zero, TP is max. and this is the point of anyone, saturation, this is MCQ, where MP is zero, where TP is maximum, हो जाता है, और उस पॉइंट को का जाता है, point of saturation, negative return, excess of variable factor, factor, MP becomes, negative, TP start, declining, AP is above MP, quality, you is is done, चलिए, आपको अगर याद होगा, तो एक इस तरीके का, पॉइंट को बोला जाता है, point of saturation, इस पॉइंट को का जाता है, point of inflection, यह है आपका stage 1, यह है आपका stage 2, यह है आपका stage 3, stage 2 is the best stage of production, stage 2 is the best stage of production, जाता है, यह सीधे सीधे MC क्यों पकड़ी है AP rises, MP also rises but MP is greater than AP जब stage 1 में बढ़ता है, MP higher rate से बढ़ता है when AP is max MP is equal to AP or MP cuts AP at maximum point AP fall, MP fall but AP is above MP अगर average प्रोडक्ट फॉल होगा marginal प्रोडक्ट भी फॉल हो जाएगा कि अजब प्रोड़वा एक तरम प्रोड़ा यह पनस तो is this done I think it's done यह जो चारो पॉइंट है यह आपको सबसे ज्यादा पूचे जाएंगे इस concept में लगभग रट लेना यही सबसे ज्यादा पूचे जाएंगे mcq में लगभग रट लेना this was law of variable proportion coming to the last stage of this unit law of bolobita return to scale तो फिर आपका यह unit भी कहतम हो जाता law of return to scale कहां पड़ा जाता है bolobita long term increasing constant decreasing जित्ते लोग बात करें प्लीज बंद करो मालिक देखो इंपोर्टन चैप्टर हों दो बीच में एक टाइम आएगा जब मस्ती करेंगे करेंगे कोई तक्लिफ में अभी पढ़ लो तु लॉजिकली सोच के बता घर पे रहता इतना हो पाता क्या नहीं हो पाता यहां हो रहा है विट इस पॉइंट पर हो रहा है कि भाई तु जाएगा और तिरको बस इतना पढ़ना है यह वो पॉइंट है जिस पर तिरको maximum आज पीटा law of return to scale क्या होता है पीटा long term क्या होता है पीटा बोलो जल्दी से long term long term के अंदर में अगर आप ध्यान से देखें सारे factor of production क्या है variable all factor of production बोलो पीटा क्या है sorry सारे के सारे cost variable है all cost are variable cost long run के अंदर में जितनी भी cost आपको मिल रही है यह सारी की सारी क्या मिल रही बिटा variable cost तो सारे factor भी कैसे बन जाते है factor becomes बोलो पीटा variable factor अब आपको 3 stages मिलती है पहला मिलता है increasing return to scale increasing return to scale पहला होता है increasing return to scale अब यह increasing return to scale क्या होता है यह वह period होता है जहां पर आप input तो कम देते हो लेकिन इससे मिलने वाला जो output होता है वह बहुत जादा होता है जैसे if input increase by 10% output increase by 20% इसको हम कहते है increasing return to scale क्या आप input तो कम दे रहे हो लेकिन इससे मिलने वाला जो output है यह बहुत बढ़ा है इससे मिलने वाला जो output है यह क्या है बिटा बहुत बढ़ा है तो कई बार आपको ऐसा होता है कि कम मेहनत पर output ज्यादा इस concept को हम कहते है increasing return to scale अब यह क्यों होता है this happens because this happens because internal and external economies यह क्यों होता है internal and external economies के कारण होता है अब आप notes में आगे जाकर के देखोगे अब आप notes में आगे जाकर देखोगे तो आपको बताया internal economies क्या क्या होती है external economies क्या क्या होती है exam point of view से काम की नहीं है फिर भी एक बार बस पढ़के चल जाना yes internal economies में क्या क्या आता है external economies में क्या क्या आता है वो बात बताई भी है अच्छा जी सर्थ here output increased in greater proportion then input यह हो गया मालिक आपका increasing return to scale एक होता है आपका constant return to scale एक होता है मालिक आपका constant return to scale constant return to scale में क्या होता है input आपने increase किया 10% से तो आपका जो output है यह भी 10% से क्या हो जाएगा increase that is output raise in same proportion output raises in same proportion इसको हम कहते हैं neutralized effect इसको हम कहते हैं neutralized effect तीसरा होता है decreasing return to scale तीसरा होता है decreasing return to scale सर बी-सी के भी कराएंगे के आप बहुत बढ़िया बेटा बेटा बी-सी के का जो marathon है वो कल हो गया है ना RJ ने करवा दिया कल आने वाला कल maths और उसके बाद accounts ऐसे और दो महा-marathon है आप लोगों के तो हमारे YouTube चानल पर आपको मिल जाएंगे decreasing return to scale yes decreasing return to scale क्या होता है बीटा input increase by let's say 20% but output increase by 5% आप input तो बहुत जादा दे रहे हैं पर output उत्ता नहीं आ रहा है जैसे अभी आपका self study का time कहने को तो तुम दिनबर पढ़ रहे हो पर efficiency आप आ रही है क्या नहीं अच्छा कई लोग तो पहले ये वेट कर रहे थे आप दिनबर करना क्या है तो आप दे तो 20% रहे हो ऐसा आपको लग रहे है पर आपका ये आउट्पुट आपका इंक्रीज नहीं कर रहा है तुम्हार को लाइफ में चल रहे है decreasing return to scale है ना कई बार तो क्या होता है दो घंटे पहले एक topic पकड़ा था तीन दिन बाद वही topic पे हो constant return to scale क्या मिल रहे थे तुमको constant return to scale अच्छा जी sir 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 इदर बताये diminishing return to scale क्यों होता है because of बो internal and external diseconomies because of internal and external diseconomies is that done unity is over अच्छा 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 करनो देखो point इतना ही है जितनी मस्ती करनी थी हमने पहले कर दी आज वो time नहीं है आज वो हम सब का आपका बोलो मस्ती करना किसे पसंद नहीं गाली मस्ती करना सबको पसंद नहीं पर जिम्मदारियों का बोज बढ़ा है इस यौर हाई कि लाश को लेके जाना वड़ेगा, sir नहीं होगा,Ï देख मैं देक्सेको इक बात बोलू गया तरको कुछ ही नहीं होने वाला तेरे बहुत सपने बचे में है तरको होगा कुछ ही नहीं? अच्छा मैं ते यक बात बदाओ अब अभी जब सेल्फ पढ़ रहे होंगे तो कई बार ऐसा होता होगा ना चीजिए कई बार ऐसा होता होगा कि पढ़ते वक्त मैं आपको बताता हूं अगर आप भी मेरे जैसे कावरेज बच्चे ना तो पढ़ते वक्त आपके पास में तीन बहुत प्रॉब्लम आती होगी पहला अप प्ढ़ कुछ और रहे हो चिंद dan किसी और सब्ज cycl के कर रहे हो खुरां कि होता है टूफ्ड़ कुछ और में कुछ और आई होता है किस असंट में ये बहूत जुनर leg द्याइद आगए एक दो पॉइंट याद आ गए चले यार यह तो याद आ रहा है चाहां इसमें तो यह था पिर याद आता यार वो डेरिवेटिव इंटीग्रेशन कुछ नहीं आ रहा था डेरिवेटिव इंटीग्रेशन में बहुत लपड़े है उसका कैसे करेंगे कुछ लौ तो भाई मतल कैसी बाते कर रहे हैं कुछ भी अंडेस्टैंड देख आज अपन इंको पढ़ रहे है ऐसा है क्या कि जब कंसेट पर पहुंचे तिरको कुछ याद ही नहीं आ रहा नहीं ऐसा नहीं होता है तुमको याद आता है और बिटा वो जो एक्जाम की चेर है ना वो राजा विक्र प्रमादित्य की चेर हुदर बैटके सब याद आता है इतने भयानक फायर पर बैठे होते हो ना मैं तुम्हारा को बताओ कई लोगों का एक्जाम हौल कैसा भी होगा हमारा था अगर परिस्टिक्ति उदर की हो तो एक्जाम होल ऐसा होता है उपर पंखा नहीं रहता कई या तुम जिदर बैटे उदर पंखा नहीं है ठीक है तीन चीजे बिल्कुल विश्मत करना पहला तुमारे क्लास में कोई अच्छ सबसे थड़कलास आने को होना शकल भी घटिया सब घटिया होना चीए तुम्हारा ध्यानी ना बटके तुम्हारा ध्यानी ना बटके मैं म जंका ना है नहीं तो हो तक है सालापन पढ़ रहे है एक्जाम को याद करने जा रहे है अब वह ऐसा बैठी है एक्जाम गया तिल नेने के लिए पांच मिनिट दस मिनिट इधर ही खतम तो अगर ऐसा कुछ नहीं कि तुमको याद नहीं आएगा तुमको सब याद आएगा देखो यह बात है नहीं कि सिलिवस लेंदी नहीं मैं यह कभी नहीं कहूंगा क्योंकि अगर आप सिय में हो मतल है छैनुनरली अगर यह पूरा पैं आपका सिय ए het doetर देखो आहा अएग इतना ही यह फांदेशन में जितना तुमारा पूरा एक ही चाप्टर पीजी बीप मैच पढ़ा हूँ, मेरे को मालूम है यह जितना तुम पढ़ रहे हो न यह सब मिक्स कर लो इतना तुमारा एक चाप्टर बनता पीजी बीप इंटर के एक सब्जेक्ट का एक टॉपिक जो सी 50 माग के लिए और जनुइनली ऐसा है और तुम किसी भी senior को पूछो नो उसको पता ही रहेगा और definitely मेरे class में रहे गए उसको पूछी नहींगा वो तुमको by default में ऐसा बोलेगा क्योंकि देख यह पूरा गेम ना patience का है and just imagine, just imagine तुमने पिछले ना 6 महने अपने literally ऐसी ऐसी करा ही है मैं आपको बताता हूँ कैसे तुम्हारे सारे दोस्त पूरी नवरात्री enjoy किया तुमने नहीं किया backlog ही भोत था ठीक है, मन था तो दिवाली enjoy नहीं कर पाए पढ़ना था इतने सारे sacrifice में अब जब तुम end पे आयो ना तब तक तुमको एक्साम के बाद बहुत पच्तावा होगा अरे मैं खुद भटका हूँ इसलिए पता है एक्साम से पंदरा दिन पहले भटक गया नहीं भटकना चाहिए आज भी दर्द होता है अब क्यों दर्द होता है भाई क्यों छे मैने का revenue लाउसता मेरा वो तो मिली नी revenue भी नी मिला वो तो मिली नी मिली revenue भी नी मिला क्योंकि देख असली तकलित यह नहीं है कि तेरको वापस पढ़ना पढ़ेगा असली तकलीफ यह है कि अगली बार भी जब तु भूख खोलेगा न ऐसा सामने देख को समझ मा आएगा तिरको यह concept यह है कई बार तो तो तुरको question देखके पता रहेंगा इसका answer सी यह question देखके तिरको समझ मा आजाएगा इसका answer सी यह but believe me यह जितनी भी महनत है न वो सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के moment के लिए और वो पाँच मिनट का moment का एसास मा दिलाऊं तुम तुम पाँच मिनट का moment वो यह moment है कि जिस देन तुमने result के उपर किया और रिजल्ट आया पास तो अगले पाँच मिनट तक के तुमने सिर्फ अपने मम्मी पपा और दादी को observe करना दादा को observe करना यह जो moment है यह वो moment है जिसके लिए दर दस गंटे बैठे हुआ जैनूइनली यह मोमेंट है क्योंकि जिस टाइम याद होगा तक 12th के रिजल्ट पर अचानक से अपनी मम्मी का चालू हो गया था ना वो शिष्टम रोना धोना यह वो सर वहां हुआ हो यह नियुक्त में जरूर हो जाएगा क्योंकि तुम अब तक के इस पॉइंट पर हो तुमारे घर में तुमारे को बताता हूं क्योंकि तुम बहुत चोटे हो जैनुनली तुम ऐसा लग रहा है तुम बड़े हो गया तुम एकी सब्जे आपको ऐसा क्यों लग रहा है बोल रहा हूं नहीं है नहीं है बस कतम हो भी बाद अंडिस्टैंड सर बहुत कुछ सीखना बागी है बहुत कुछ देखना बागी है तुम लोग का अभी तुम में हो तुमारे मॉम डाट जितना सैक्रिफाइस चीज के लिए कर रहा है न यू आल नो हम सबकी एज बढ़ रही है और सबसे यहादा तकलीफ होगा जब तुम्हारे ही साथ वाला बैठा वाना सेम बिल्डिंग में सेम फ्लोर पे तुम्हार से उपर रहेगा यह बहुत तकलीफ देखाली सिच्वेशन है कित तबर अच्छा दोस्तो कुछ भी हो तोकुछ भी हो जार chỉ वाफार की बाते है वाफ कोई और बात नीं पचायां बार मन करेगा ओं मेरा भी करता है तुम्हार आ मेरा भी करता है जा चोड़णा अभी लेक्र हो गया अभी जैशियर कर लेक्चर क्थप मेरे चुटऑ के से अब बना के देंगे कुछ ने बोला हम मैराथान गंड़क करेंगे कुछ के केस में जनुए पॉसिबल नहीं नहीं तो वह भी पॉसिबलेटी ते सर हर एक मुमेंट पे एक टाइम आता है जब आपको आपकी रिस्पॉंसिबिलिटी समझनी होती है चाहे आप किसी भी एज के क्यों ना हो 10th में तुमने यह समझा कि भीया मेरे को पास होना जरूरी है मार्स लाने जरूरी है 12th में तुमने समझा जेनुएनली यह वापस से वो टाइम है जब तुमार को यह रिस्पॉंसिबिलिटी लेनी ही पड़ेगी क्योंकि यही प्रोसेस है धीरे धीरे तुमारे घर का रिस्पॉंसिबिलिटी तुमारे पे शिफ्ट होनेगा अगर तुमको कुछ बड़ा पाना है तो बहुत कुछ करना पड़ता है ऐसे आपको कुछ भी नहीं मिलता अब प्रॉब्लम क्या है सर सिलेवस बहुत बड़ा है और सर जैनुएनली दिन बर बैटके नहीं होता है हम लोग ठक जाते है माइंड एग्जॉस्ट हो जाता है ब आपको एक बात आउर देता हूं जब भी आपको ऐसा लगे या तो पांच मिनट का बस मैक्स तो मैक्स ब्रेक लेके आजाओ या अपने मन को एक बहुत शातर तरीके से एक चीछ सम्झाता हो देख सारा गेम तेरे मन का है मैं तेको सम्झाता हूं कैसे रात में तु जहां कह होल पैरामेटर और तिरे को मालूम है यह आएगा यह नहीं आएगा यह आएगा रात में बॉटल भी तु आटमेटिक हाथ गुआता और तेरे हाथ में बॉटल है क्यों कि तेरे को पता है वो उदर ही रहने वाला है येस इडिस अल अबाउट दे माइंड को उतना प्रिप करना है और 400-500 कोश्चन अगर सौल करके चला गया तो कितने कोश्चन वहाँ पर अलग दिख जाएंगे जिसके आंसर तिरको नहीं पता होंगे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है पर अगर 20 दिन इमानदारी से महनत कर लिया 25 दिन यहां से इमानदारी से महनत कर लिया तो लॉजिक कि यह होगा कि अगले देड़े साल तक एक्जाम नहीं देना है फिर बोद ग्रूप एक्जाम देना है नेक्स्ट लेवल पर चल किलसी तो यह वर लगेगी और फिर वॉर जीतनी और इसतब्स वियर लंत कि एक्जाम कीले करना इतने में से इतने लाना है तो तुम सिर्फ एक्जाम में अधक्डक एर रहे जाओगे कोई लक्षको नहीं पापाऊगे लक्ष्ट बनाना पढते र przysz फनेवार ंचानला ह् SMITH् एनर्जी तो हमारी सेम है ना आपके और मेरे लेवल के एनर्जी में क्या डिफरेंस आ रहा है मैं कंटीनूसली बोले जाना हूँ फिर भी है उसी एनर्जी से चालू हूँ जीस एनर्जी से 11 बजे चालू पढ़ा हूँ क्यों एक अब्जेक्टिव है नहीं इस बच्चे ने म दो घंटा और रोख जाएगा ना पूरा ही को रिवाइज हो जाएगा तो घंटा अपने आपको और समझाना है कोई बात नहीं बैठेंगे कोई तकलिफ नहीं बैठेंगे साले जो ऑनलाइन देख रहा होगा ना उसमें से कई लोगों ने अभी तक पेशन्स शोड़ दिया अनत में रिजल्ट उतनी परसंट आने वाला है अन्त में रिजल्ट उतनी परसंट आने वाला है अब लाएगा कौन यह तुम यह सोच लो साले पूरी लाइन हमारी आएगी पीछे वाली लाइन को फेल करेंगे है तो अन्त में कॉंपेटिशन ही ना बहुस अंडर्साइंड हम भी मैं आर जे एंप्टी हम लोग भी अचा तुने आज आज इसा पड़ाए कर ठहर में आ ऐसा पड़ा के दिखाता फिर एक्जामपल भी दूसरों पही चाते है समझ में आया ऐसा किया गया नुक मैं भी यह करके दिखाता इस इस कॉल्ड़ाइस हेल्दी कॉंपेटिशन बढ़ेंगे साथ साथ में बढ़ेंगे और सबके सब एक साथ बढ़ेंगे तब तो साले तुम्हारे को मजा आएगा बड़ बॉस प्लीज आप क्या करो फोकुस करो थो ठाइन घंटे की बात हो और है दिख तुमको भी पता है यह चाप्टर खतम हुआ है यह चाप्टर में बचा नहीं है यह चाप्टर जैसा है कितरने चाप्टर बचते हैं दो इस में से पहला-वाला किते दिर में खतम होगा-ाडली 20 मिनट liksom किते दिर मोगा-ाडली एक घंटा तक रूपकोअ सत्वत नियुक्त की चाहां होगा। तो mvernight के पूर्ज ग्याक ह्यां और तो रुको कुछ निहीं होता हम जाします चाय पी नहीं कमाने यह पी नहीं कमाने कुछ नहीं चूप चाप पानी बेढ़िया कोई फरक नहीं पड़ता मरेंगा नहीं तु समझ में आये क्या मरने नहीं वाला है तु यह बात फिक्स है मरेगा नहीं और तुम अभी 6 गंटे बैढ़ जाओं इंटर में तुमको 15-15 गंटे के महरतों करना पड़ेगा और करेंगे क्या वेटा करेंगे कुछ नहीं होता दन चलो नेक्स पार्ट पर चलते हैं कॉस्ट यूनिट टू बोल वेटा क्या चीज कॉस्ट अजी पाई स्वा tara कॉस्ट कोस्ट क्या बेटा तोंट य differently thing it is financial side of production प्डूसट प्रॉसला प्रॉट्ट क्या ह हुँट बेटा क्या ठाटा तक तक नहीं धिस प्डूस्ट पर प्ट्भक स्च्छ क्डॉस्ट अब हुम आते हैं किसपे पीटा, सबसे पहली कॉस्ट कॉनसी होती है, अकॉंटमिक कॉस्ट मற्हा हुं, में नहींित नहीं cash cost consider करते हैं, explicit या implicit, only explicit cost, economic cost, मैं नहीं बता रहा, explicit plus implicit cost, क्या इंप्लीशिट कॉस्ट को हम अप्वर्चुनिटी कॉस्ट भी कह सकते हैं और एक्स्प्लीशिट कॉस्ट को हम आउट ओफ पॉकेट कॉस्ट भी कहते हैं फिर एक होती है डायरेक कॉस्ट विच कैन भी बुलो बिटा रेज़्ड एक होती है इंडायरेक कॉस्ट विच कैनाट भी ट्रेज़्ड डायरेक कॉस्ट जिसको ट्रेस किया जा सकता है अगेंस्ट प्रोडक्ट आइडेंटिफाई किया जा सकता है इंडारेक कॉस्ट जिसको इडेंटिफाए नहीं किया जा सकता फिर आपको याद होगा तो incremental कॉस्ट कॉस्ट बेटा incremental कॉस्ट तो यह अपन भाई नाम कहा है त्रह स्वयम तुर नाम कहा है हां स्वयम पुर्वा को बोलता है मेरेसाथ कॉफ़ी में चलेगी क्या में आगल निंशा को लूग क्या ओर कि भाइब मोय तो बात नो गरू एक सभी ताम आएंगा मैं बताउगा पुर्वा या बोलती है बोलती है कि कि टिक है यार मेरी दोस्त नाम के तरहा गुंड मैं मरी दोस्त को लो क्या अब सभाइम के पास option नहीं कहा नहीं यह गए स्वयम पुर्वा को देख रहा पुर्वा स्वयम को देखरी इतने में गुन ने बहिए दो पैटेश पांच बरगर दो पिज्जा पांच कोल्रिंग साब कुछ अंदर अब बता पुर्वा की कॉफी का कॉस्ट जो हुआ वह तो वह डायरेक्ट कॉस्ट विच केन भी ट्रेज साफिक फूरे थे नहीं का कुन-क जीत्ता है कि और इंक्रीमेंटल कॉस्ट गंका कॉस्ट गया वह कांसा बन गया इंक्रीमेंटाIl कॉस्ट जबरदस्ती के वह पाष। था अपने मन की बात रखी उसके पहले ही पुरवा ने कह दिया थांक यू भाय अब अच्छा लगा यहां है संक कोस्ट understeanne इसने जितना खर्चा किया सारा का सांक कोस्ट रहे किया सांक क्या संक कोस्ट तो incremental KOSTIG creator in организму और अगर का सारा का सारा विस्ट हो गया संक कॉस्त समयध्य में इसको बोल रहा था मैं उसको बोल रहा था कौफी पीने चलू उसने अपनी दोस्गून को भी लेके आ गई अब ये जो याद कर रहा है ना उसको बोलते है हिस्टोरिकल कोस्ट ये जो कोस्ट है ये कोंजी कोस्ट है इस्टोरिकल कोस्ट so here comes the three next cost, incremental cost, बोलो बड़ा संग कोस्ट और next कोंजी इस्टोरिकल कोस्ट incremental cost below cost of an additional unit तो मारी गुन क्या बन गई थी महां पे? additional unit हमारी गुन महां पे क्या बन गई थी? additional unit sunk cost cost already incurred and cannot be recovered cannot be recovered yoga is sunk cost what is historical cost? cost incurred in past cost incurred in past अब वो किस के साथ गया था गुमने के लिए? बोलो ना पुर्वा अरे पुर्वा तो चले गई ना वो हिष्ट्री बन गई आगले दिन अपने मॉल्ले मा कौन आई थी? आईश्वर्य आई अब आईश्वर्या का जो बिल भर रहा है यह है replacement cost आईश्वर्या का जो वापस से बिल भर रहा है यह कौन सी cost हो गई? replacement cost cost of replacing an asset cost of replacing an asset cost of replacing an assets यह वन गए कौन सी cost बिटा? replacement cost cost दन मिटा? चलो यह हो गई type of cost फिर आता है cost function चल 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 जल जल्दी से फिर आता है cost function cost is a function of austup cost is a function of output o is level of output आपकी cost इस पर भी depend करते ही कि आपका output कितना होने वाला है as मतलब size of plant आपके plant की capacity क्या है tu is time under consideration किसी भी product को बनने के लिए जित्ता ज्यादा time लगेगा उसकी cost उतनी बढ़ेगी and p is price of factor of production चलिये recall कीजे total cost is equal to fixed cost plus variable cost fixed cost fixed cost is equal to total cost minus variable cost and variable cost is equal to total cost minus fixed cost हां जी बताये fixed cost curve कैसा दिखेगा variable cost curve कैसा दिखेगा और total cost curve कैसा दिखेगा यह आप fill in the blanks कीजे fixed cost curve यहां पर बापस सही पॉइंट repeat होता है module में भी repeat होता है fixed cost curve कैसा बनाओ is it parallel straight line to x-axis variable cost starting from origin don't you think this will become my variable cost fixed cost and total cost अब हम आते हैं average cost के उपर यह अत्रीगन क्रुपिया ध्यानने ATC is equal to AFC plus AVC Do you agree? Average total cost Is equal to Average fixed cost plus Average variable cost क्या मैं इसको ऐसा भी लिख सकता हूँ ATC is equal to TC upon number of units हाँ या ना यहां पर graph के लिए जगा छोड़ दो छोटे से आगे बढ़ो So average total cost Average total cost is equal to average fixed cost plus average variable cost or total cost divided by number of units तीसरा graph के लिए जगा छोड़ दो ठीक Second point AFC काश मुझे फर्मूला पता होता बनाओ खुदी A T C minus A V C or और AFC is equal to TFC divided by number of units अब सुन यहां से तेरे ग्राफ चालू रहा है दो मिनिट पे नीच्चे रहा कंसेप्ट बहुत ईजी है देख तेरा fixed cost का कर्व जो था वो कुछ ऐसा था आप तेरी fixed cost एक unit को डेनोट कर रहे थी और जब तेरा average आ जाता है तो तेरा AFC का जो कर्व है यह downward sloping हो जाता है यह इस कर्व के तीन नाम पहला downward sloping इसी को ऐसा भी कह सकते है negative sloping इसी को ऐसा भी कह सकते है convex बरबर सर ऐसा क्यों हुआ इतर देख मानले एक unit था मानले कितना unit था एक वन unit था इसका fixed cost दस रुपय था पहले unit पर average fixed cost भी दस ही रुपय रहेगा मैंने दो unit बना है my fixed cost will not change but my average fixed cost changed average fixed cost is equal to fixed cost divided by number of unit yes or no तो एक unit का cost fixed था तब तक के आप अपना fixed cost constant रखते थे जहां एक से ज्यादा unit हुए यह क्या बन गया बट आपका average fixed cost पर एक बात देखी आपने average fixed cost will not touch x-axis पूछो ना क्यों बिकास fixed cost can't be zero यह तीन बार mcq में पूछा है yes average fixed cost curve कभी भी x-axis को touch नहीं कर सकता क्यों नहीं कर सकता fixed cost कभी zero नहीं होने वाला आपका fixed cost रहेगा हां यह बहुत low तक जा सकता है पर कभी भी zero नहीं होने वाला because at zero output also fixed cost stays समझ महा रही ही क्या बात पूरा point समझ महा रही है सभी को यह वापस से what is afc atc minus avc या total fixed cost divided by number of units average fixed cost downward sloping negative sloping या convex भी होता है yes क्या होता है बिटा अच्छा इसको एक और भी बोल सकते हां rectangular hyperbola इसको एक और नाम से बोला जाता है इसी को एक और नाम से बोला जाता है rectangular hyperbola किसने बोला rectangular hyperbola curve इस curve को एक और नाम है rectangular hyperbola curve done इसी curve को एक और चीज से बोला जाता है rectangular hyperbola curve Is that done? Write down. कि यहां में विचारा दीन दुख्यारी संग कॉस्ट पर लिख रहा है पूरुवा तो लाइबिलिटी थी कि पूरुवा किसकी लाइबिलिटी थी तो अब पता चल गया ना है कॉन हो सकता है हो इदर वाला नीजे गयो पूरुवा कह रहे है जितने थे सब चोड़ते चलो यह ड़ाने विटा Next यह ड़ाने के ब्रो पूरुवा सारी एक्स लाइबिलिटी होती है अल एक्सार पासवर्ड्स सारी एक्स क्या होते हैं पासवर्ड्स होते हैं बरवर हैं वो भी हाओ बोल रहे हैं जिनके आत्ता कुछ रही नहीं बहुत गम है तुमको भी नहीं मैंने देखे कई अखंड सिंगल लोग जो अरीजी तुसिन को सुनके कुछ को दर्द हो रहा है ऐसा बता रहे हैं और तेरा कभी कुछ वहा नहीं गया नहीं अव बटा एवरेज वेरियबल कॉस्ट एवरिबडी एवरेज वेरियबल कॉस्ट बोल ला एवरेज वेरियबल कॉस्ट का फर्मूल बोल ATC-AFC-R TVC अपन नंबर ओफ यूनिट्स से यश अच्छा एवरेज वेरियबल कॉस्ट का कर्व कैसा रहेगा मेरी बात ध्यान से सुनना इस पॉइंट को ध्यान से सुनना अगले दो कंसे बड़े आराम से हो जाएंगे कर लोलो मिट्स फिर्वारिश कोण का करब कैसा रहेगा राइवरेज वेरेबल कॉस्त जा उडलो लेवल कॉस्त का कुछ आहिसा था अबरे बड эп Petersburg कोर पिछ आईसा था अभरेज वेरीबल कॉस्त को विडिर्वा दर लेगा चैंसा रहेगा यूशेब नौ अंडर्स्टेंड इस वाइट इस यूशेब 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 क्यों है इस वाइट तू बिग रीजन पहला वेरियेबल कॉस्त आप एक पॉइंट तक के कम कर सकते हो अपक्स के विगास प्रोडक्त खरीदने जाओगे यह कितने का दिया मैंडम 20 रुपय का आप बोलोगे यह काम करो मैं 10 लेती हूँ अब बोलो तू वह अपनी वेरियेबल को थोड़ा सा कम कर देगा इसके नीचे प्राइस प्राइस पॉसिबल नहीं है वह बोलोगे मैंडम देखो 23 विल विद लास प्राइस इसके नीचे प्राइस पॉसिबल नहीं है अब एक कौन्टिटी लो हजार कॉन्टिटी लो 15,000 कॉन्टिटी लो मतलब एक मोमेंट तक क्या कर सकते हो ऐसके ब्चाइबल को डुचट को डॉटाउन कर सकते हो उसके ब्चाइबल क्यों पॉसिबल नहीं है तो आप यह कहेंगे कैसर फिर तो उसने यहांके रुख जाना आपका प्राइस तो फिक्स था यह वाना चाहिए था यह वापस से उपर क्यों गया तो यह ही अगर विरियबल कॉस्ट बढ़ती है तो फिर आपकी यह जो विरियबल कॉस्ट है इं लॉंग यह इवी तो बढ़ेगा ना प्लस मान लोग गवर्मेंट ने टैक्स बढ़ा दिये अब आपका प्राइस तो फिक्स था बढ़ आपकी वीरियबल कॉस्ट क्या होगे इंक्रीज तो एक मुवमेंट के बाद बियॉंड एवरी पॉइंट आप जैसे जैसे कॉंटिटी इंक्रीज करते जाएंगे आपकी वी 9, write down beyond optimum capacity the cost cannot go down beyond a optimum capacity the cost cannot go down and will increase sharply और उसके बाद ये कैसे increase होगी sharply everybody जालो अब बता उपरा तुमने average total cost का कर्व खाली छोड़ावाए मैं तिर से पूछना चाऊओगा याद कर और सोत समझ की बता अब तोटल क्यूंत का कर्व किसके जैसा होता है तोटल कॉस का कर्व कौन सा कव डिनोट करता है पक्की बात variable cost शौर अगेन यूशेट इधर देख एएफसी एवीसी एटेसी इसलिए इसका कर्व ऐसा है पर यह मैं तेरे को पहले लिखा देता समझ नहीं आता अंत में समझ में आएंगा कि वो चार्ट वैसा क्यों है क्योंकि वीरियबल कॉस्ट का कर्व याने आपका अगी है त कर्वा एटी सी इस अलसो बुलू बिटा यूशेब डिनोटिंग बुलू बिटा वेरियबल कॉस्ट डिनोट इंग वेरियबल कॉस्ट मैराथान का मतलब यह नहीं चार्ट कतम हो जाएंगे सब चार्ट पढ़ेंगे मजा तब आएगा बॉस में तो टाइम वेस्ट करके मतलब क्या है तुमारा और मेरा दोनों का अधी गंटा एक्स्टा लगे देट्स ओके बट कंटेंट पूरा लेके जाओ घर पे जाके सीधे mcq पकड़ने के नू सॉल करने का इस दडन अब देखो अवरेज तोटल ओआज दन अवरेज फिक्स कोड़न आवेज विरीवल कोच दन진짜 अब एक और सब्लिन कaisseस तर्म को डॉला रन अवरेज कॉस्ट्र घरिवरीद्डी कि लॉंग रन एवरेज कॉस्ट कर याद होगा तो यह चाप्टर का लास्ट पॉइंट था हां ऐसा कुछ था ऐसे सी एले सी कि लागर्ण एवरेज कॉस्ट कर्व लॉंग रन के अंदर में डों चू डों चू तों चू तिंक सो अलकॉर्टी स्थे वेरियाबल कॉस्ट since all cost is variable cost ये भी कैसा shaped होगा बेटर U-shaped it contain many short run average curve which is या आप इसको ऐसा भी बोल सकते है L-A-C-C is tangent to S-A-C-C या आपको MCQ में आएगा it is tangent to S-A-C-C short run cost curve हाँ जी इसको और दो नाम से बुला जाता है also called as anybody planning curve इसको एक और नाम से बुला जाता है envelope curve इसको एक और नाम से बुला जाता है जाले का जाले का जाले का भावू आनकीन एक कंसेप्ट रायला दोन कंसेप्ट सांगू का फक्ता दोन कंसेप्ट रायले या चाप्टर मदे सर कुटले कोन ते या कुटले क्या बुलेंगे कोन ते दोन भी बूल सकते ना पर ठीक है पहला रायला ते अमसी हर मार्जिनल कौस्ट आठवा ना एका तुमला आठवा उता एका तुमला इकड़े उता मार्जिनल कोस्ट मार्जिनल कोस्ट मन्जे कोस्ट ओप वन एडिशनल इन्पूट करता एक बाला करता है का बाला चल जल्दी पटकन लवकर आटप कोस्ट ओफ वन एडिशनल इन्पूट इस कॉल्ड आज मार्जिनल कोस्ट बर असली ले तर चालेल का तुला तोटल कोस्ट एट एन यूनित माइनस तोटल कोस्ट एट एन माइनस वन अरे आता तरी हो मंडर बाबा ये उड़ा कश्ट करुण मी मराथी बोलने आचा प्रयत्न करतु हे याची जाने उग्या तुमी बरवर बोल रहा गया मैं हां हां हाले तोटल कोस्ट एक एन यूनित माइनस तोटल कोस्ट एन माइनस वन या मार्जिनल कोस्ट इस चेंजिन टोटल कोस्ट ऐसा भी लिख सकता है मैं मार्जिनल कोस्ट इस चेंजिन टोटल कोस्ट ओ माय काड़ क्या मैं मार्जिनल कोस्ट को चेंजिन वेरिबल कोस्ट भी लिख सकता हूं क्या बिकॉस चेंजिन टोटल कोस्ट इस नतिंग बट चेंजिन वेरिबल कोस्ट बरबर न आओ बाई करता है का तुला तो क्या मैं marginal cost curve को भी U-shape बना सकता हूँ क्या क्योंकि marginal cost ही अगर आपका variable cost denote कर रहा है एक additional unit का cost is variable cost तो सुनना इधर देखना विड़ा यह हुआ AFC यह हुआ यह हुआ A-V-C यह हुआ A-T-C यह बनेगा MC यह भी U-shaped ही होता है slightly U-shaped होता है चार्ट समझ में आ रहे है मालिक सभी को पक्का यह था second last point is chapter का मैंने सोचा यह भी क्यों छोड़ने का पढ़ा दो चलो अब तुम इत्ता फोर्स करें तो एक और कंशे पढ़ा ही देता हूँ आइसो क्वांट ओर्रे हां ओर्रे वो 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 अरे डोंडू वो तू तो ऐसा कह रहा है जैसे मेरे पीछे वो आइसो क्वांट आइसो क्वांट अरे था ना क्या था आइसो क्वांट था कि कितने भी इंपुट बदल ले आइसो क्हांट कीजरूथ क्यों पड़ती है क्योंकि हम चाते हमरे कौस्ट निचे यह पर हम्रा Input change, output remain same. All such combination are called as isoquants. Bro, Isoquants ko jab mathematically likha jata hai, Isoquant expressed in numbers, MRS, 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 marginal rate of substitution, or marginal rate of technical substitution, MRTS or MRS, we call this. So, when you express this thing mathematically, we call this MRS. Ahu, chapter is 4. What? Ahu. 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 तुम बीस मिनिट और दम लगाने को रेडियो तो मैं खतम करने को रेडियो करेंगे क्या वाहू कि बोलो विदय समराथ चत्रपती शिवाजी महाराज आंचा लेट स्टार्ट चाप्टर नमर वन बच्चे चल चाप्टर नमर वन लेट साथ लेट स्टार्ट कुछ नहीं होगा और करेंगे और करेंगे टेंशन नहीं चल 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 चाप्टर नमर वन छोटू सा बच्चू सा चाप्टर विटा टेंशन नहीं लेने का दस मिनिट और रोक के बैटने का कित्ती भी थंडी लगे रोक के बैट निगा बरवर एगी नहीं रोक के वैट चैप्टर नमर वन बोल मेरे बच्चा कितने उनिट थे पहला यूनिट येस हां बहुत इंपोर्टन सवाल और लिखना है सब को कितना भी आता हो तो भी लिखने गाए ठीक है मुझे बताओ हूँ इस दपादर ओफ एकनामिक्स तो हूँ इस दाड़ी ओफ एकनामिक्स अड़म्स में इनों ने अपनी एक बुक लिकी थी बुक का नाम क्या था वेल्ट ओफ नेशन कौन से साल में ये बुक लेके आई थी 1776 1776 1776 economy was economics economics was earlier known as political economy so till 19th century till 19th century economics was known as political economics ये हुआ पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट बरेवर वट आर दे फंडामेंटल एकनोमिक प्रोब्लिम वट आर दे फंडामेंटल एकनोमिक प्रोब्लिम बुल बिटा यूमन वंड्स आर अनलिमिटेड एंड रिसोर्सेज आर इसकेर अच्छा यह जो रिसोर्सेज आप बोल रहा हो स्केर्ड है यह क्या एपसलूटली स्केर्ड है या रिलेटिवली स्केर्ड है सो रिसोर्सेज आर रिलेटिवली स्केर्ड एज कंपेर्ड तू वांट्स जितनी हमारी वांट्स है उस हिसाब से वह क्या है बिटा स्केर्ड एकनोमिक्स अब तीसरा पॉइंट आते है एकनोमिक्स इस, is it a Science, is Economics a Science, is Economics art, is it complex in nature, पुरे, it is multidisciplinary, pragmatic in approach, also called as, also called as बुल वेटा, managerial economics, also called as applied economics, क्या तुम्हे याद है, तो यह था इस chapter का तीसरा part, बाकी बाकी, दो पॉइंट और पढ़ लो, unit कता में, तुम भी जानता हूं, मैं भी जानता हूं, और ऐसा कोई पॉइंट नहीं चोड़ दिया, सारे पॉइंट पढ़ रहे हैं, तो एकनोमिक सा मैं से है, हार्ट से है, complex in nature है, multidisciplinary है, इंटर डिसिप्लिनरी को इंटर डिसिप्लिनरी भी बोल सकता हूं, इंटर डिसिप्लिनरी भी है, pragmatic approach है, managerial economics है, applied economics है, उसमें अकाउंट्स का नौलेज आता है, law का नौलेज आता है, सब आता है उसमें, है, हर तरहें का subject भी में आता है, बोलो भाहिजा, भाहिजा, type of economics, बहुत हार्ड है यह भाई, बहुत हार्ड है, दो, micro, macro, micro talks about individual unit, macro talks about aggregate unit, six, seven mcq over, maximum mcq तो यही थे, अच्छा बताईये, product का price is a, macro और micro issue, micro location of industry, national income, value of currency, price level in India, पक्की बात, क्या मैं ऐसा कह सकता हूं, economics is more of, micro, less of, macro everybody, सिर्फ, micro निये, सिर्फ, macro निये, हम थोड़ा-थोड़ा है, थोड़ा इसका, थोड़ा उसका, है न, अपने इसा बोलते हैं हमारे कुछ फीचर हमारे मम्मी के, फिर कुछ फीचर पपा के हैं, बरबर है न, और बच्चेवे जो फीचर हम में डाले गए हो सब हमारे नालाएको दोस्तों के हैं, हम इसे नहीं थे, यह सालों ने बिगाड़ दिया, पता है मैं बहुत अच्छा और सीधा इंसान था, तुम लोग को यह मिली न, मैं भी बहुत सीधा इंसान था, फिर मेरे को जीवी सर मिले, समझा रहे हैं, फिर में को जीवी सर मिले, एमटी सर मिले, डीके मिला और मैं बिगड़ गया, अधर वाइस मा बोट सिंबल इंसाने सीधा हां कि यह वाइसे वरसा लगता है के तुम्को, क्या पैचाना है न तुम्हें मास्तर का, हां सर, सार, सार, बेसिक प्रोबलम ओफ एकनोमी, बेसिक प्रोबलम ओफ एकोनोमी, पहला कोश्चन आता है what to produce दूसरा कोश्चन आता है how to produce तीसरा कोश्चन आता है for whom to produce और आता है चौथा एकनोमिक ग्रोथ what to produce दो तरके की गुड़्स capital गुड़्स consumer गुड़्स how to produce capital intensive labor intensive for whom to produce आप जैसे रिच या मेरे जैसे poor you are more rich than me at any time ask me why you can afford me if someone can afford me it's absolutely rich I'm expensive bro wherever you can fragile view need to be handled with care जिसको ये जोक नहीं समझा कोई बात निवीड़ा पूगो चलो ये डान है unit one is over भाई जी unit two टाइप ओफ एकनोमी हां टाइप ओफ एकनोमी बोलो अब ये चाप्टर मूँ पे होना ची तुमारे बोलते जाओ पटापट पट पहला अब ये चाप्टल दूसरा तो शोशल तीसरा मिक्स हां कैपिटल इन मोटिव क्या होता है बोल प्रॉफिट इदर मोटिव क्या होता है तो शोशल वेलफेर इदर क्या होता है बोथ प्राइवेट इकनोमी लेजिस फेर इकनोमी फ्री मार्केट इकनोमी इसको क्या बोलते है प्लैंड इकनोमी कमांड इकनोमी यादा रहे गया इसको ऐसा कुछ नाम नहीं दिया है next government has secondary rule government has Bulwada primary rule both yes there is a right to property right to business you are not available you are available you are right to property right to business you are not available consumer sovereignty exist do not exist exist पहले case में consumer sovereignty exist करती है consumer जो चाहे वो ले सकता है जो चाहे वो कर सकता है socialist में ऐसा नहीं होता mix में यह होता है if you but are ex light not exploited not exploited labor are exploited not exploited know exploiter आहो इसके अलावा घर पे जाके सिर्फ एक चीज पढ़ ले ना इस चाप्टर में what are the merits and demerits of capitalism what are the merits and demerits of socialism चाप्टर इज ओहाँ सुनो न मैं क्या बोल रहा हूं अरे मैंने कुछ बोला ही नहीं तुमको क्या लग रहा है मैं ऐसा बोलूगा चलो लास्ट चाप्टर भी कर लेते नो ब्रेक पर मैं ऐसा कुछ बोल नहीं वाला हाव ब्रेक आफ 10 minutes see you after the break 10 minutes 15 minutes का ब्रेक लो यस इस 5 5 15 को लोग मिलते हैं चाहे ना इस ता कुछ कर क्या हो उसके बाद लगभग लगभग आप मान के चलो कि वीविल रिक्वार वन और वन एंद आपर जो अपनने टाइम दिया उसमें कतम हो जाएगा is that done bye bye yes sir welcome after the break we all know out of five we have done four chapters yes and we are rest with only one chapter and that is chapter number two which has got three units chapter number two which has got three units chapter number two which has got bulubhita three units everybody but d minni tea party आछ सुन्हाबर मॉड्यूल को खेंगे अहां पहले दिकेगा डिमांड फिर योगए गासंूमर फिर पढ़ने का डिमांड फिर पर पढने का मानी अगर पहले दो इमानदारी से पढ़ा तीसरा ओटमाटिक है पहले दो अगर इमानदारी से पढ़ा तीसरा कहा है बिड़ा ओटमाटिक ठीक है ध्यान्द सुन कंजूमर has some wants हर व्यक्ति की कुछ जरूरत है होती है every consumer has some wants all tastes desire and motive of humans are wants जरह याद करके देखो wants क्या unlimited होती है wants alternative भी होती है wants complimentary भी होती है want subjective भी होती है ध्यान सा सुनिये पहला want कैसी होती है बिटा unlimited human wants are unlimited यह तो base economics का wants alternative भी हो सकती है मतलब एक ही टाइम पे एक सा ज्यादा want आपकी alternation में हो सकती है मुझे यह भी चाहिए मुझे यह भी चाहिए complimentary भी हो सकती है complimentary मतलब कुछ wants तभी useful है जब वो किसी दूसरे product के साथ use के अप जाए yes or no right सीदा सीदे example है tomato ketchup आप वो tomato ketchup को डायरेक लेकर के इसे हाथ में डाल दिया है you don't do this that has to be used with other products say yes wants subjective होती है हर एक के लिए हर एक के लिए wants होती है यह different होती है at different point of time अलग-अलग wants होती है चलिए want के कुछ type होते है सबसे पहले हम consumer पढ़ रहे है want के कुछ type होते है everybody सबसे पहले क्या होता है Necessaries Necessaries वो होती है which are essentials for life Necessaries are essential for life Necessaries के types होते है अगर आपको याद हो तो necessary के तीन type थे पहला पहला anyone Necessary for life Necessaries for life for example food food आपके necessaries for life के अंदर में आता है दूसरा Necessary for efficiency for example clean food food is important clean food efficiency बढ़ाएगा और दूसरा conventional Necessaries conventional Necessaries यह क्यों आती है because of habits कुछ necessity चीजे इसलिए आपकी बंदा आती है क्योंकि आपको उसकी habit है for example conventional Necessary अब वो आपकी जरूरत है यह क्यों आई habits के चक्कर में पहला type था उसका Necessaries दूसरा टाइप क्या था comforts which make life more comfortable which make life more comfortable अब मानलो अपना प्रेम है प्रेम की शादी हुई अब मानलो अपना प्रेम है प्रेम की शादी हुई वो गया गया bed check कर रहा था ऐसे मुझे बात बताओ beds के बगेर उसको क्या नीन नहीं आएगी क्या आएगी जमीन पर भी सो सकता है the bed make the bed make life more comfortable समझ में आई बात उसको जमीन चुबेगी उससे बेटर यह है कि गद्दा रहे है वहां पर ऐसा भी तो हो सकता है तीसरी क्या होती है luxury expensive things हो सकता है पर हम बोले sir मेरे को stallion की जगद्दी चाहिए possible है न में को इसकी जगद्दी चाहिए उसी particular चीज की जगद्दी चाहिए तो हो सकता है कि भी हो luxury के अंदर में भी जाए हर want को satisfy करने पर हमें क्या मिलती है utility with want satisfaction we get बुल बिटा utility oh ho ho बिटे utility is utility is equal to usefulness no utility is not equal to usefulness a person can get utility even if the product is not useful a person can get utility even if the product is not useful whatever you know for example cigarettes daru teddy bear कोई utility नहीं मिल रही आपको yes or no but still still satisfaction मिल रहा है क्या मैं कह सकता हू utility is equal to anticipated satisfaction utility is equal to anticipated satisfaction क्या मैं कह सकता हू utility differs from person to person place to place person to person and place to place आपके प्रोड़क की utility बदल सकती है person to person and place to place आपके प्रोड़क की utility बदल सकती है अच्छ utility is measured in utils utility can be measured utility can't be measured कौन सा अप्रोच बोलते बटा Cardinal अप्रोच कौन सा अप्रोच बोलते बटा और्डिनल अप्रोच, काल्डिनल अप्रोच, काल्डिनल अप्रोच, काल्डिनल अप्रोच, बूलो बूलो बूलो, किस ने लिया था, Alfred Marshall, Wicks and Allen, yes, law of diminishing marginal utility, indifference curve, law of diminishing marginal utility, law of indifference curve. चलो, everybody, buddy, सबसे पहले समझते हैं, काल्डिनल अप्रोच to utility, किस ने दिया था भया, Marshall ने दिया था, पहला अप्रोच समझने चलते हैं, marginal approach to utility, आपको याद होगा, यहां पे हमें दो नए भहिया मिलते हैं, पहले भहिया है MU, दूसरे भहिया है TU, याद आ रहा है क्या आपको? हां जी, MU is equal to, गुलोबटा, marginal utility, marginal utility is equal to, total utility at N unit minus total utility at N minus 1, marginal utility goes down, marginal utility is downward sloping, हां बेटा, negative sloping, हां बेटा, hyperbola बोल सकता हो क्या? नहीं, कुछ पॉइंट याद आ रहा है क्या मालिक? फिर आता है total utility, total utility is equal to marginal utility, 1 plus marginal utility 2 till marginal utility N, total utility is equals to, change in marginal utility, total utility goes up, where marginal utility is 0, total utility is max, this point is called as point of, this point is called as point of saturation, this point is called as point of saturation, अच्छा, यहां पर change की जगह submission होना चाहिए, summation of marginal utility होना चाहिए, yes, अच्छा, अब हम पढ़ेंगे law of diminishing marginal utility, law of diminishing marginal utility, देखिए, इसे कुछ ऐसे समझीए, हम, औरेंज इस, औरेंज का spelling ही बूल गया है, औरेंज इस, marginal utility, total utility, सुनना, बहुत तेज लगी थी भूख, मैंने एक औरेंज काया, सपोस करते हैं मुझे 10 की utility मिली, पहले unit में मेरी total utility भी दसी हो जाएगी, are you getting the point, so marginal utility नीचे जाती है, total utility नहीं, अब यहां से अगर हम समझेंगे, तो nothing but submission of marginal utility is total utility, and total utility का जो difference है, 16-10 यही हम क्या बना रहे बटा, marginal utility, मैंने तीसरा औरेंज खाया, yes, अब मेरे को इससे मिलने वाली utility किती रह गई, you know, let's say 2, मेरी total utility कितनी हो जाएगी बटा, 18, चीक है, अब यहां पर मेरा पेट भर चुका था, मेरे को extra utility नहीं खानी थी, इतने मेरे मामा घर पे आये, मामा घर पे आया पर बहुत एंगो बोलिया मनुक्वें बच्वार, मामा सब बढ़िया, बताओ बिख देख तर ले क्या बादा इयकों संत्रा, मैने का मामा को तर्भूज पसंने हैं मसा tetra attorney करण नहीं बटा-भी कि था अपड़े गा जबरदस्ति सिर्फ उनके लिए पूंके लिए मैंने को संत्रा खा लिया में मिने मिली नहीं मैं केसा सकता हूं जब मेर मार्जिनल यूटिलीटीजी इड़ी जीरो है है डिडीरत मेरे क्या हो गया मैक्सिमम इतने में उंपर बेंट पर एक यह लिए भाई भाई ने तेरे लिए संत्रा लाया है मैंने कहा वह सब ठीक है भाई अभी नहीं खा पाऊंगा प्लीज कैसी बाते कर रहा है दोस्ताम की कोई चीज होती है साले इतना तेरे लिए पेड़ पे चड़ा तोड़ा लाया संत्रा काना नहीं बोल रहा है तु मेरे एफर्ट्स का कोई लेंदेन है कि नहीं तेरे को भाई यार एमोशनल डामेज मत कर रहा है कैसी बाते कर रहा है थीक है खाया हो गए उल्टी उल्टा मेरी यूटिलिटी डाउन हो गई क्या मैं कह सकता हूं स्कार मार्जिनल यूटिलिटी मेरी निगेटिव भी जा सकती है तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं that marginal utility can be positive, zero और negative When marginal utility is negative, total utility is diminishing. When marginal utility is zero, total utility is maximum. Marginal utility diminishes throughout. Marginal utility diminishes throughout. Is that done? चलो, graph बनाएंगे, देख, तेरी marginal utility goes down, but तेरी total utility goes up, जहां तेरा marginal utility zero है, वहां तेरा total utility कहां पर जाता है, max, और इस point को कहते हैं, point of, बोलना विडा, saturation. So, it is your marginal utility which goes down, but total utility is goes up. Oh, क्या मैं ऐसे कह सकता हूँ, money is the measuring rod of utility, कुछ याद आ रहे गया, और इसी के साथ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, हम सीदे MCQ MCQ करे जा रहे, जिस concept में से, जो-जो word MCQ में आएगा, वो सब आपके सामने है, money is the measuring rod of utility, उन्होंने कहा, यह जो numbers आप ला रहे हो, 5, 10, 15, 8, whatever, यह कहां से आ रहे हैं, हम बोल रहे है, money is the measuring rod of utility, हम money के हिसाब से सोच रहे, कि मेरे को उसमें से कितनी utility मिल रही है, money is the measuring rod of utility, अच्छा, सर, सर, are there certain exception to law of diminishing marginal utility, can you tell me, पहला, hobbies, yes, second, abnormal person, और तीसरा, indivisible goods, indivisible oblique, bulky goods, for example, TV, यहां से हमें, और तीन concept मिलते हैं, एक concept मिलता है, consumer equilibrium, consumer satisfaction, consumer dissatisfaction, dissatisfaction, यहां से भाईसा हमें और तीन वर्ड मिलते हैं, consumer equilibrium, consumer satisfaction, consumer dissatisfaction, अब जरभ बात समझीएगा, हम पिछे chapter से पढ़ते आएं हैं, हम बाए तभी करेंगे जब हम equilibrium पे होंगे, याद है क्या, chapter number 4, हम बाए तभी करेंगे, जब हम काम पे होंगे, equilibrium, यानि अगर मैंने 10 रुपे किसी प्रोड़क्ट पे खर्चा किया है, तो मैं चाहूंगा, कि भीया मिरको 10 रुपे का benefit मिले, मानते हो या नहीं, अगर मैंने खर्चा किया है, भीया मैंने 10 रुपे का किसी प्रोड़क्ट पे, तो मैं ऐसा consumer चाहूंगा कि मिरको 10 रुपे का benefit मिलना ही चाहिए, यानि क्या मैं ऐसा कह सकता हूं, when price is equal to marginal utility, consumer is at equilibrium, क्योंकि हम मनी कोही क्या मान रहे है, measuring rod of utility, so if the price is equal to the marginal utility derived out of that product, we said that consumer is at equilibrium, we say the consumer is at equilibrium, yes, तो consumer क्या करेगा, अगर price increase हुआ, he will buy less, अगर price decrease हुआ, he will buy more, दूसरा concept आता है, consumer satisfied कब होगा, मतलब मान लीजिए, अगर मैंने 10 रुपे का product दिया था, बात समय ना मालिक, मैंने क्या किया था, 10 रुपे का product लिया, लेकिन इस 10 रुपे के product, जो मेरे को मिलने वाली utility थी, वो 15 की मिल गए, मतलब utility is more than the price paid, कई बार इसा होता है, हम किसी hotel में जाते है, खाना काने के लिए और हमार को जितनी expectation होती है, वहाँ जो खाना होता है, वो उससे और ज्यादा बेटर होता है, तो हम कहते है, आज तो मजा आ गया, यार क्या सस्ता hotel और क्या बेस्ट खाना है, मतलब हमार को जो utility मिल रही है, आप लोग सोच कहा है थे कि भी एकनोमिक से maraton में क्या मजा आएंगा, तेरी यह बोर होंगा, पर, if you get the utility more than what you have decided, you are at consumer surplus, so when marginal utility is greater than price, we call it as consumer as surplus, yes, इसी को ऐसा भी कहा जा सकता है, total utility minus amount spent, total utility minus amount spent भी आपका consumer surplus ही बनता है, because sum of all marginal utility is called as total utility, yes, तो total utility minus amount spent is also consumer surplus, अच्छा जी सर, तो क्या मैं कह सकता हूँ, इसी को ऐसा भी कह सकता हूँ, marginal utility is equals to price into quantity, amount spent is nothing but price into quantity, तो इसी चीज़ को एक और तरीके से लिखा जा सकता है, marginal utility minus price paid for that commodity, तो consumer is at surplus, आप इसे consumer satisfaction या consumer surplus भी बोल सकते हो, consumer dissatisfaction, I think I am very clear, where the marginal utility is less than the price derived, when I am 10 रुपे, I am 10 रुपे पहार बदले में मेरे को क्या मिला भी है, तो रुपे का benefit को या दो रुपे का benefit मिला, यसलों प्रोड़क बाहर से बहुत अच्छा लग रहा था, oh yes, product बाहर से बहुत अच्छा लग दा, कि हां भाई बहुत तो अच्छा रहेगा बहुत सारे चिप्स मिलेंगे अंदर से अंदर से क्या निकलते तुपड़े तो when marginal utility is less than the price paid we called it as consumer dissatisfaction are you getting the point yes चलो last concept last concept कुछ assumption है कुछ assumption है किसके बेटा of law of diminishing marginal utility law of diminishing marginal utility के कुछ assumption है law of diminishing marginal duty के कुछ assumption है पहला गुड्स आर बुलो ना homogeneous मैं जितने गुड्स कंजूम कर रहा हूं यह लौ अभी सस्टेन करता है जब जितने consumption कर रहा हूं मैं सारे के सारे सेम होने चाहिए मतलब अगर मैं मीठाई से मेरी utility निकालना चाहता हूं तो जितने consumption मैं करूंगा वह सारे के सारे एक ही टाइप के होने चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए एक रस मलाई तीसरा मैसुरुपा क्या ऐसा कोई तो मैं को समझ में नहीं आएगा मेरे से किसकी यूटिलिटी डाउन हो रही है तो आल डाट प्रोड़क्ट मस्ट भी सेव वह सारे प्रोड़क्ट कैसे होने चाहिए होमोजीनियस गुड्ज मस्ट भी कंजूम्ड कंटीनुवसली गुड्स कैसे होने चाहिए बिटा कंटीनुवसली कंजूम होने चाहिए मैं आज खा रहा हूं कल खा रहा हूं परसो खा रहा हूं मेरे को पता ही नहीं चलेगा यूटिलिटी बढ़ रही है या डाउन हो रही है तो इस कंसेप्ट को समझने के लिए कि क्या सारे के सारे युनिट सेम होने चाहिए अगर पहले टाइम पर मैंने खाते वक्त पूरा एक रजगुल लखाया है नेक्स्ट टाइम पर भी कंजूम करते वक्त मुझे पूरा एक रजगुल लखाना पड़ेगा सो देट इन डिटर्माइन यहां मेरी उटिलीटी क्या और यह दाउन लॉफ एक एस पर जाकर बोलोगे क्या नहीं नहीं चाहिए अंसर इस नो प्रेस्टीजिए गुड्स जितना मिले उतना अच्छा ही लगता है आदमी बोलता है जितनी तुद मिलती जाए उतनी लगे अधिये इस अलवेस देरें केस प्रेस्टीजिए गुड्स ना प्रेस्टीजिए गुड्स कि इसको बुरे लगते चे लगते सब को एच्छे लगते यह और यह पूचके जाते कौन से कॉलेज से कर रहा तेरी दूपर अधिये तुमको भी मिलते होंगा ना जंडु रिलेटिव अभी दिवाली पे मिले ओंगे वेटा कौन से कॉलेज से कर रहा तुरे बापने ओपन क्या थनव हो हांजी क्या कॉन्से से सीए किया अच्छा मेरु से तो अभी एक रिलेटिव ने पूछाथ एध्छा हो राउड मेरेवक्टे को कन से करका रहना इक लेए अब कुछ बी ऐसे रिलेटिव क्या जिन खाह पता नी रें हम बेकर कहा अग선 हां? डशाव् ed on unrealistic assumption this is based on unrealistic assumption this is based on unrealistic assumption पुछो न क्यू? unrealistic यह है ना सर आप क्या बोल रेत kali हो कि मेलको जितना मैंने पैसे पेकिया मेरेको उतना ही क्या मिल रहा है satisfaction that is money is the measuring rod of utility वरवर ही कि नहीं आप क्या बोल रहो जितना पैसा मैंने खर्चा किया मेरेको उतनी utility मिल रहे उससे जाधा आप आप सभी लोग उसको sportively लेंगे ऐसा किसी ने बुरा माना तो प्लीज अपने आपको माफ कर देना कि आप सब मेरे को जानते हैं और आप सब जानते में आपके लिए क्या हो तो अब तू पॉइंट समझ ठीक है देवेन के ऊपर मानलो शिवानी ने क्या क्या रेपका चार्ज लगा दिया दोस्ते इसने मेरे को कमिट्मेंट पूरा नहीं किया चलते रिपर फालतु के चार् क्या सकता है पचास अजार रुपए में मेरे को क्या मिला यू उतना ही साटिस्फेक्शन मिला टेक्निकली अगर मानले तो खेर दोस्ते अगर किसी और लड़की ने सेम चार्ज लगाए होते तो क्या यह कहता है मेरे को पचास अजार का ही साटिस्फेक्शन मिला है आंसर इ काउंट नहीं कर सकते आपने किसी गरीब की मदद कर दी रहेट बहुत भूका था आपने उसको खरीद करके खाना दे दिया बीस रुपे तीस रुपे वाटेवर अब आप सोच के देखो आप क्या बोलोगे मेरे को बीस रुपे का ही साटिस्फेक्शन हुआ उसको खाना खिल करना बन पाम वार मन गर्ण आपस stop ठीकिन को खिली कि दुटत के शहर चार तक है इसको चेसाल बच्चे नहीं हो रहा था कि अ कि अब यह पूछ था इंशर लगाद तो मतलब किस तो फंदि भी साथी सोच में होगा ना कि अब इसको बच्चा नहीं हो रहा था यह पहुचा एक सर्तिया इलाज वाले डॉक्टर के पास रिल्वे स्टेशन पर पढ़ लिया भाई पहुचा सर्तिया इलाज वाले के पास बाबाजी ने ग्यारा रूपे का चूरन दिया और चमतकारी रूप से तीन दिन बाद अच्छा मेरे को बात था यह जो ग्यारा रूपे का चूरन है यह इसके लिए यूटिलिटी है क्या हां मैंने ग्यारा रूपे कर चागिया माइं मार्जीनल यूटिलिटी इस इलेवेन रूपीज अपर उसको यूटिलिटी बहुत बड़ी मिलिये इस लिए लास्ट अब समझा तुमको प्राक्टिकली इस बेसान अन्रेलिस्टिक अशंप्शन ठीक है हां मालिक तो कोई प्लीज बुरा मत मानना मस्ती मजाक होनी चीह हम एक परिवार का हिससा है जब तक कि मस्ती मजाक ना हो सही नहीं होता तो यह सारे अशंप्शन है चलो बोलो everybody goods कैसे होन चाहे चीह चैहे चाहे चैहे बिटा सांदर्ड लेकिन यह प्रेस्टिज जूट पर लगता नहीं का यह बीज आन्रिलिस्टिक अशंप्शन यह ठीक है मालिक येस चलो next आते हैं इन डिफरेंस कर्व indifference curve don't you think it is an all-dee-null concept किसने दिया था विक्स एन आलन आप ऐसे adult example क्यों ले रहे हो आप एक्सिदेंट काई कि और उक्सिदेंट के मादशनल बात करूंगा हाँ मतलब तुमको ये एक्सेप्टेबल है कि कोई लीवर है को लुब कर रहा है तो लुब है कि अचा बेटा ऐसा हो सकता है तो पहली बार मेरे क्लास में आया हो इस लिए तेर को ये लग रहा अगर तु मेरे अजीवी सर के लास में होता तो तेको पता होता है यह सम्नॉर्मल है कोई बात नहीं यह सब्सक्राइब नहीं मैं कल भी आओ गया वो तुम्हारा चोड़ो पहले आदमी मेरी ज्वेंड बजा देंगा चलो सुन यस और नो थी स्टड़ी कभी जॉइफुल होने चाहिए उन अपने ज़्यांपक इस बहुत है ओ गोड़ोगे पहुत है को युआ और पशाने चाहिए हैरे युआ को था अग्या तो है युआ को सफ डूट हो गया अगा कि अब कंसेप्ट पढ़ा रहा हूं कोई तो ख्यालों मैं हो सकता है बच्चे का ही सोच रहा होगा विचारा कि अब इसला सुनों तो इन डिफ्रेंस कर विटा कंसेप्ट सुन बहुत इजी कंसेप्ट है और यहां फिर यह यूनिट क्या हो जाएगा बटा ओवर ठीक है अब इन डिफ्रेंस कर व क्या होता है दीखिए हिक्स आनलन कहते हैं मार्शल जी के पॉइंट को या पॉस करते हैं मार्शल जी ने क्या कहता हर चीज को क्या देंगे एक नंबर हम एक कारडिनल नंबर देंगे हिक्स आनलन क्या कहते हैं सर हर चीज को नंबर देना पॉसिबल नहीं है तो हिक्स आनलन मार्शल जी को कह रहे हैं मार्शल जी भीया हम हर चीज को नंबर देंगे यसे कोई अच्छी हर चीज को number दिया नहीं जा सकते हैं अभी मैं बात बता हूँ हर चीज को आप measure नहीं कर सकते हैं the indifference curve is the curve of preference the indifference curve is the curve of preference आपको मिल रहा है इसलिए आप ज्यादा बाते कर रहे हैं इसको नहीं मिल रहा उसके लिए क्या उसको तो फिर जो भी मिले वह सही है अभी मुझे एक बात बताओ Hicks and Allen कहते हैं तीन एक्जामपल Hicks and Allen कहते हैं प्लीज ध्यांदा सुनना Hicks and Allen कहते हैं कि आप इसको numbers नहीं दे सकते एक है तर्बूज एक है औरंज एक है चेरी बरवर सपोज यह तीन है अब Hicks and Allen क्या बोलते हैं Hicks and Allen बोलते हैं क्या पड़क पढ़ पर रहा तर्बूज मिले औरंज मिले की चेरी मिले तीनों से मिलने वाली उस्टिलिटी सेम ही है तीनों भी इसाथ कर सकते हैं इसे in numbers in measure what you can give you can have preference पहले मेरे को चीरी चीहे oh पहले मेरे को orange ये फिर मीरे को थर ≠ॉ जाए आप प्रिफरेंस ले सकते हो आप इसे numbers मैं नहीं लिख सकते हैं So, Indifference Curve is more of a preference-based आप preference लगा सकते हो आप इसको cardinal number में नहीं दे सकते है क्योंकि यह जो cardinal measurability है यह खुद आप assumption में लिख रहे हो that it is based on unrealistic assumption So, this is more practical कि आपको choice मिले This is based on consumer choice आप यह बता सकते हो कि यह तीनों में से mega select करूंगा यानि एक consumer के लिए यह indifferent है कि वो you know watermelon ले, orange ले या cherry ले वो indifferent है हाँ वो यह कर सकता है कि वो अपना order of preference पहले लगा सकता है कि मिले को पहले क्या चाहिए यानि all the combination on indifference curve gives same level of satisfaction It gives the same level of satisfaction वो पूछ रहा है ऐसा क्यों? वो बोलता है मानलो अगर किसी को तर्बूट से allergy है तो पॉसिबल है ना कोई particular product से allergy हो तो वो तो उसके लिए कोई useful product ही नहीं है at that point in time आपको कोई और preference आएगा so वो कह रहा है कि sir जो indifference करवे is a is a consumer preference concept it is a consumer preference concept utility cannot be बोलो बेटा measured all combination on IDC provide same level of बोलो बेटा satisfaction बरबर है तो वो बोलते हैं combo burger sandwich कुछ याद आ रहे कि example combination one one burger ten sandwich combination two two burger six sandwich combination three three burger three sandwich तो वो कहते हैं वो कहते हैं वो कहते हैं one हो two हो या three हो one two और three utility is अपकी हमेशा कह रहेगी बिटा same yes अब आपको याद होगा तो यहां पे भी एक concept आता है called as MRS marginal rate of substitution when consumer is ready to forego product x for y for example मान के चलिये in unit two in unit two आपने four is to one का MRS लिया होगा आपने चार क्या किये sacrifice to get one more burger आपने चार sacrifice किये to get more burger so marginal rate of substitution क्या होता है when a consumer is ready to forego product x for product y आप कितने product x छोडने के लिए ready हो ताके आपको y मिले but the overall indifference remain same isoquant remain same अच्छा जी sir कुछ और बाते IDC slopes downward IDC can never intersect each other higher indifference curve shows बुलो बिटा higher level of satisfaction IDC can never touch x और y-axis IDC कभी भी ना x-axis को touch करेगा ना y कुछ हो क्यू कुछ हो ना क्यू कुछ हो ना क्यू अगर उसने किसी भी access को touch किया तो इसका मतलब होगा he is interested in only one product he is interested in only one product IDC ना इसको touch करेगा ना IDC उसको touch करेगा is that done done यह था आपका unit number one exam point of view से इतने points को आपको पढ़के जाना है इसके अलावा एक और चीज आपके module में जो आप घर पर पढ़िएगा वह है indifference map क्यादा रहे है इस unit 1 में एक ही चीज घर पर आपको पढ़ने है वह है indifference map next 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 concept के उपर आते हैं हम लोग sir sir next concept के उपर आते हैं माल एक demand budget line budget line and indifference map इस दो चीज आपके पढ़ना next concept आता है demand demand बोलो क्या मैं कह सकता हूं unless unless desire is backed by बोलो पर्चेसिंग पावर पावर it cannot be called as demand it cannot be called as demand desire must be backed by purchasing power in order to be called as demand सिर्फ सिर्फ डिजायर है पर्चेसिंग पावर नहीं है सिर्फ डिजायर हो जाएगा unless it is to be backed by purchasing power वो डिमांड नहीं कहलाएगा yes there are certain determinants of demand कई चीज़े हैं जिस पर demand depend करती है बोलो किस किस पर depend करती है सबसे important price of goods सबसे पहले demand price of goods पर depend करती है second income of consumer आप कोई भी product लेने जाते हो सबसे पहले उस product का price पूछते हो तो सबसे पहली चीज प्राइज second चीज income of consumer yes or no हाला कि आपको यादो तो inferior goods के लिए income कुछ भी ओ demand रहेगी रहेगी ठीक है third price of related goods price of बोलो बिटा related goods यहां पर हमने दो चीज़े देखी थी और पहला complimentary goods और दूसरा बुलो बिटा substitute goods complimentary that is consumed with other goods for example cigarettes cigarette always has to be consumed with matchbox complimentary goods क्या चीज बिटा lighter ठीक है आपको जादा पता मेरको idea नहीं है substitute goods substitute goods shame level of want fourth sir taste and preference पे भी depend करता है हर एक की demand taste और preference पे भी depend करती है yes यहां पर हम और दो concept पड़ते हैं पहला demonstration effect यादा रहे क्या demonstration effect और आप देख रहे हो बटा हम कोई पॉइंट पे sacrifice नहीं कर रहे है जो रादर बहुत इजी है एक या दो concept आप के लिए छोड़े वे है demonstration effect बैंड वैगन effect किसी के हाथ में कोई प्रोड़क्ट देखा पसंद आया और दिल कहा उसको मिला मुझको भी चाहिए क्या दा रहा है दाट इस demand arised by looking at some place दूसरा होता है snob effect अमीरों के चोचले प्रोड़र जाए अलन धाम ब्रोड़क्ट प्रोड़क्र प्रक्चस बेंस दूसरा हम प्रोड़क्र व्रोड़क्र म Luckily मॉज़क्र चर्यूब Verantwortung वेबलेन एफेक्ट यूजड बाय रिच पीपिल हम अमीर है हम किनले का पानी नहीं ब्लैक कलर का पानी पीएंगे है है न तो ऐसे कई स्पोर्ट स्टार होते हैं सादा पानी गया को पीना है हम ब्लैक कलर वाला पानी पीएंगे वेबलेन एफेक्ट अमीरों की चोचले इसके अलावा कुछ अधर फैक्टर भी होते हैं इसके अलावा कुछ अधर फैक्टर भी होते हैं इसके अलावा कुछ अधर फैक्टर भी होते हैं क्रेडिट फेसिलीटी तो कुछ अधर फैक्टर्स कुछ अधर फैक्टर्स भी होते हैं इतलो डिमान किन-किन चीजों से अफिक करती है वेरिबाडी ढमन किन-किन चीज़ मुदी बोलो तो पहला प्राइज ऑफ दूसरा इंकम तीसरा प्राइज ओफ रिलेटेज गुट्स चौथा टेस्ट एंप्रिफरेंस पांचवा अधर फैक्टर याद आ रहा है क्या आपको हां जी पिरम सबसे पहले बनाएंगे डिमांड शेड्यूल हम क्या बनाएंगे टा दिमांड शेडूल बिता डिमांड शेड्यूल इस रा इमांड शेडूल इस रा पेल शुइंग बोलू बिता प्राइज आंड डिमांड यान वामंड chant सो अटेबल शोइंग प्राइज इन कॉंटिटी दिमांड़ इस दिमांड शेडियू अच्छा इस बेसिस पर आपको याद आता होगा तो क्या बनता है आपका अच्छा इस चीज को अगर आप अपको कहा जाता है इसी चीज को अगर आप काई पे प्लोट कर दो बिटा ग्राफ कर दो तो आगिया आपका दिमांड शिडियू चलो क्वांटिटी प्राइज प्राइज क्या था बेटा वन टू थ्री फोर जब फोर था इधर क्या आ गया बेटा पाई पूर थ्री टू वन बरवर ना कुछ गलत किया मैंने पूरे गलत कर दिया हूं बरवर बुलो don't you think demand curve is below downward sloping to right इंडिविजुल डिमांड कर्व is steeper market demand curve is flatter इस बेसिस पर हम पढ़ते हैं law of demand if the price goes up the demand goes demand goes down and vice versa अच्छा everybody but there are certain exception to law of demand anyone anyone बोलो बिटा याद होगा तो सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला गिफिन गुड्स conspicuous goods demand for necessaries प्राइस कुछ भी जाए necessaries की demand तो रहेगी रहेगी speculative goods shares अगर किसी particular share का प्राइस क्या हो रहा है बढ़ रहा है तो उसकी demand उल्टी बढ़ती है speculative goods irrational consumer irrational consumer कुछ consumer ऐसे होते जिनको कोई लिन दिन नहीं प्राइस क्या चल रहा बेसिकली उनकी income बहुत higher होती है उन्हें कोई फरक नहीं पढ़ रहा कि कितने का मिल रहा हो पूछते भी नहीं कि यह सोनो पूछते भी नहीं थीक है लेना है ओके डन लेते जाओ तो कई बार ऐसा होता है दुबाई मौल में जाके पहते तीन लाके अर्मानी के डिशडला लिया समझ मैं है तो ऐसा भी होता है इर्राशनल consumer ने आपने व्यक्ति इर्राशनल समझा मैं behavior irrational बोल रहा हूं समझ मैं है बरबर बरबर फिर एक था आपको यादो तो future expectation आफ प्राइस प्राइस फ्यूचर में बढ़ने कम होने वाला है तो law of demand आज ही work कर देगा irrespective of price for example gold का price future में बढ़ने वाला है इवन दो प्राइस आज ज्यादा होगा तो भी आपने लेंगे इस पर्टिकुलर यूनिट में हम नहीं क्या किया सबसे पहले समझाए demand मतलब क्या होता है सबसे पहले क्या समझा बड़ा demand मतलब क्या होता है demand must be backed by बुलो purchasing power demand काई प काई पर depend करती है price income related goods taste and preference demand schedule is a table showing price and quantity demanded demand curve is a graphical representation of demand schedule law of demand if the price goes up the demand goes down हला के इसके कुछ exception है अच्छा बेटे यादे and contraction of demand यादे increase and decrease in demand agar because of price demand is affected if because of price the demand is affected बताओ expand किदर किया जाता है demand कर नीचे जाता है याद आ रहेगा तो इधर होता है expansion इधर होता है contraction if the demand reduce expansion if the demand increase so अगर price अगर price के चकर में आपकी demand effect हुई we called it as expansion or contraction of demand yes we called it as expansion or contraction of demand you stay on the same demand curve either move upward or downward आप सेम डिमांड कर पे बैठे होते हो आप सिर्फ या तो contraction की तरफ जाते हो या तो expansion की तरफ जाते हो because there is only one factor and that factor is बोलो ना विडा price there is only one factor and that factor is price तुम्हे तुम्हे त्रों आप सेम डिमांड कर पे होते हो या तो सिर्फ उपर जाते हो या तो सिर्फ नीच्चे आते हो अच्छा if the demand is affected by any factor other than बुलना मिडा price इदर गया increase in demand increase in demand तो हुआ तो आपका right shift रहेगा इदर गया तो decrease in demand कौन सा shift रहेगा बोलो बिटा left shift कौन सा shift रहेगा बिटा left shift is that done अब आपको याद हो तो इस यूनिट में लास्ट चीज बचिए बताओ जल्दी इस यूनिट में लास्ट चीज बचिए कौन सी इलास्टिसिटी ओफ डिमांड येस और नो येस अब ध्यान जा सुनिये इलास्टिसिटी ओफ डिमांड अगर आप ध्यान लेंगे इलास्टिसिटी मतलब क्या होता है इलास्टिसिटी का मतलब होता है रिस्पॉंसिवनेस ओफ चेंज रिस्पॉंसिवनेस ओफ चेंज कोई भी फैक्टर जब चेंज होता है तो उससे आपकी डिमांड पर फरक पड़ता है इसे हम डिनोट करते हैं थ्रू इलास्टिसिटी ओफ डिमांड मेरी एक बात समझ एलास्टिसिटी ओफ डिमांड किस पे बेज़ होती है पहला प्राइ बिस्टिस्टी दूसरा इंकम आस्टिसिटी तीसरा क्रास्टिसिटी चौथा अद एलास्टिसिती चौथा अड़िजमेंड एलास्टिसिटी अन देरार मेंथध तो मेंगर Acho कौन कौन सी मेफ़ड है कि परसंटेज मेफ़ड कि पॉइंट इलास्टिसिटी हाँ हाँ है तोटल आउटले आर्क मेफ़ड याद आ रहा है या लिख फड़ाबट चार तरीके की इलास्टिसिटी मेजर करने के चार तरीके हर तरीके में चार तरीके है हर तरीके में चार तरीके है हां जी बुझे को बात बताओ इस में से सबसे ज्यादा कॉश्चन आता या तो प्राइज इलास्टिसिटी पे और इस में से सब से ज्यादा कॉश्चन या तो आर्ग पर या तो परसंटेज पर ये एकदम factual point है यह गम factual point है कि इसके ऊपर आपको question बनते है येस अच्छा जी अगर price के चक्कर में आपकी demand change हुई we called it as price elasticity इन सब को बाजु करो पहले ये तो समझ ले type of elasticity क्या होती है type of elasticity इन चार पांच काश मुझे बता होता बोलो पहला perfectly in elastic दूसरा वेरी good perfectly elastic चल बटा है यूद्टरी elastic रिलेटिवली इन इला स्वारी रिलेटिवली इलास्टिक रिलेटिवली इन इलास्टिक रिलेटिवली इन इलास्टिक दम लगाना हम पड़ेगा बहुस ऐसी नहीं होता एनर्जी डाउन करके तोड़ी चलेगा ब्रो थक गया इत्ता इदम थागा इत्ता इदम थागा डॉंट यू थिंक यहां e is equal to 0, e is equal to unlimited, e is equal to 1, e is more than 1, e is less than 1, आहो बरबर दूसरा इनलास्टिक इनलास्टिक वल्टिकल स्ट्रेट लाइन टू य एक्सिस इनलास्टिक प्राइज उपर जाए नीच्छे आहे आमाला काही परक पड़ा नाहीं आमची डिमांड पर्फेक्ली इनलास्टिक जैसे मेरे लिए नॉन वेज अंडे का प्राइज दस रुपे भी पहुच जाए मेरे को कोई फरक पड़ने हाला नहीं है मेरी डिमांड उसके लिए क्या है इनलास्टिक येस तो माई माई क्वांटिटी डिमांड इड विल रिमें जीरो अनली प्राइज कुछ भी जाए दूसरा क्या है बिटा पर्फेक्ली इलास्टिक डोंट यू थिंग अनलीमिटेड कॉंटिटी तो बुलो बिटा पैरलल टू एक्स एक्सिस इनका रेक्टांग्यूलर हाइपरबोला कर्व इस केस में प्राइज 10 परसेंट से नीचे जाए है तो कॉंटिटी डिमांडेड प्राइज पी वन से पी जीरो गया कॉंटिटी क्यू से क्यू वन पे शिफ्ट हो जाएगी इधर प्राइज नीचे और इधर कॉंटिटी डिमांडेड अप प्राइज वन से पीजिद रिवागांडेगा है पर शिफ्ट हुआ, Q से Q1 पर शिफ्ट हो जाएंगे यह 10% से चेंज, यह 30% से चेंज last, anyone BC is steeper बस हाँ जी सर सर एक बात बताईए एक बात बताईए मेथड्स के उपर अगर मैं आऊं मेथड्स में पहला क्या था, पर्संटेज मेथड, what is the formula पर्संटेज चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड अपॉन पर्संटेज चेंज इन प्राइज याड आ रहे ग्या आर्क मेथड हाँ q1-q2 upon q1 plus q2 into p1 plus p2 upon p1 minus p2 सबसे ज्यादा चलने वाले मेथड पॉइंट को कोई पूछता नहीं टोटल आउटले मेथड भी लिख लो फिर भी टोटल आउटले प्राइज इन्टू क्वांटिटी कितना टोटल खर्चा हुआ एक और चीज़ पूछी जाती है क्रॉस इलास्टिसिटी क्रॉस इलास्टिसिटी कब वक करता है वेन सब्स्टिटीटीज अवेलेबल देख जब सब्स्टिटीट अवेलेबल होता है तो तेरा क्रॉस इलास्टिसिटी वक करता है लोग एक्स के जगह काई पर शिफ्ट हो सकते हैं येस तो सब्स्टिटीट के अवेलेबल होने से मेरे प्रोड़क्ट पर क्या इंपक्त पड़ता है तो इलास्टिसिटी कैसे मेजर की जा सकती है इसकी change in quantity of x upon change in price of y into price of y upon quantity of x price of y into quantity of x is that done इसके आगे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पूरा forecasting का थेरी था इसके आगे क्या था पूरा forecasting forecasting क्या था भहिया निकालना कि हमारे को कितनी demand आ सकती है तो इसके आगे पूरा forecasting का थेरी था वह आप घर पे कर सकते हो right दो पेजेस थे I guess forecasting को consider करते वे दो पेजेस थे जो किसको consider कर रहे थे forecasting को consider कर रहे थे उस time पे अगर आप ध्यान से देखोगे इसके बाद आपका matter आता है किसका विड़ा supply supply में हम सिर्फ एक ही चीज़ कंसेडर करते है price elasticity of supply चलिए supply के कुछ बाते पूछता हूँ what is law of supply if the price goes up supply goes up याद आ रहा है आपको yes if the price goes up supply goes up what are the determinants last के 10 minute what are the determinants of supply supply किन किन चीजों पे बेज़ दोता है पहला price दूसरा price of related goods तीसरा factor of production arrests technology तोय सर्फ प्राइस पर dependent करता है प्राइस ओफ रिलेटिव पर तपर प्राइस पर तक्पर से करता है तक्नोलोजी पर डिपर गरता है गॉवर्मेंट पॉलिसी पर डिपर से करता है येस इसके अलावा भी there are many other factor अगर हम बात करें supply curve की supply curve don't you think supply curve is upward moving supply curve is upward moving मतलब supply curve कैसा होता है बेटा positive upward towards right क्या ही है direct relationship करता है direct relationship with price that is if the price goes up supply goes up तो इसका जो relation है ये direct relation है price के साथ अब याद होगा तो आगे की तीन चीजे कॉमन है आप से वेसी पूछ लेता हो लिखने का भी काम नहीं expansion and contraction of supply अगर एक मिनिट रुकी है अब लिखी लो चलो इतना भी क्यों छोड रहे हो चलो लिख लो लिख लो expansion and contraction of supply बुलो expansion and contraction of supply if the supply change बुलो because of price अगर आपका supply change होता है किस वज़े से चीज़े होता है बुलो price के चक्कर में तो आपको क्या लगता है sir don't you think supply कर वैसा होगा तो नीचे क्या मिलेगा sir contraction यहां पे उपर क्या मिलेगा sir expansion यहां इस कर्व को आईसा उठाके आपको आईसा होगा आईसा रख देना बढ़ता है demand curve नीचे जा रहा था इसको उपर उठाके रख दीज़े expansion उपर पहुच जाएगा contraction नीचे पहुच जाएगा सिर्फ situation को reverse करना है इस के आगे क्या था बटा increase or decrease in supply increase or decrease in supply if supply change because of pulvida other factor other than price increase decrease increase increase हुआ तो किदर shift होगा right decrease हुआ तो किदर shift होगा left वो थार्ड है ना पक्का लास्ट पॉइंट तुमारी एक्स की कसम हाँ जी एक्स है नहीं ना कितों के नहीं बताऊ चरह अच्छा इन लोगों की एक्स नहीं है अच्छा जनूइन ली कितने लोग सिप्व Bonuto है ज्यूत हिए तोदू का तट तुम में तो चनी की गुए कशा का कम तुम में तुम में कमि यह यह आपपर्चनेटी की क्या Ann để यह आपपरचनेटी के है न लड़किआम लड़ा यह नहीं सब इसमें दो वर्ड थे एक था मो और दूसरी थी माया यहां पे भी दो वड़ते मो और माया सही बात है विटा और कुछ लोगों का तो मुए मुए न मुए न माया है मुए मुए यह एस और नो बट सर अनेश्ली स्पीकिंग सबसे पहले खुद के लिए जोड़दार ताली बजाओ जैनुएनली जब शुरुवात करा था सुबरे ग्यारा वजे तुमने नहीं सोचा था हम इसको खतम भी करेंगे बहुत से लोगों को लगा था भाई एक दो चैप्टर एक दो गंटा अपन आउट बट यू डिडिट बी प्रावड अफ यह सेल्फ हां क्या गाना ना मैं कि इदर लिक लिक के लिक लिक के हाथ दुख्या है उस पेसे गाना भी कवालो नहीं तुम्हारी मांगे मजदूरों जैसी बढ़नी रही है पांच मिट का आइस ब्रेकिंग चल रहा है बागी रुको रजिस्टर रजिस्टर सब बाहर रगो बाकी बाकी इतल दे नहीं चोड़ता मैं किसी भी फैनल वाले से इंटर वाले से पूछ नहीं मैंने अधा़ टका भी टाइम पर नहीं छोड़ा मैंने आज आपको कित्य बढ़ी तक टाम दिया था यह एलो साथ यह अलो साथ बजे तका टाइम था फॉलतू की बाद मैं बता रहो दोस्तियारी गई मारा पिट्यों हो जाएंगे इदर है कि साथ बजे तका टाइम दिया गया था साथ है मारा पिटी हो जाएंगे देखो दोस्ति यारी भूल जाओंगा मैं सब ठीक है मैं भी मेरे एरिया के गुंड़ने को बुलाओंगा उन्हीं होते है छपरी भाई चलो वाई सही है सही है सुनो बट एक बात जैनूइनली तुमको भी नहीं लगा था बढ़ा है इसमें भी जैनूइनली सिफ इलास्टिसिटी वाला पॉइंट बचा है क्योंकि इसमें कर्व के पॉइंट्स होते हैं तो 4-5 पॉइंटे जोंदे लिखने बट कुछ बातों को बहुत अच्छे से याद रखना इवन दो भी आर कंप्लीटिंग इस पर्टिकिलर माराथान दो बाते आपको याद रखनी है इस लास्ट 25 डेज जिसमें हम लोग को सब कुछ खतम करना है अगेन आइम स्पीकिंग अगेन आइम स्पीकिंग अगेन उसका एक बहुत बड़ नहीं करता ना वहां बोल देते ना भी रिसेंडलिए इंडिया कंटिनियूसली जीते जा रहा है जीते जा रहा है अगर कुछ चीजे लास्ट में भी सही होती है तो हमने गड़बड का की एंड में सेम गड़बड हमें नहीं करना हमें वर्ल्ट कप लेके ही आना है सेम गड़बड हमें नहीं करना है आकरी के 20 दिन है और मैं फिर आपको सीधह सीधह कहा मिलूँमा इंट मैं चाहता है नहीं तुम दुबारा मेरे को बैच में देखो इदर सीधह इंटर हम लोग इंटर हो करेंगे एंड एक बात मैं अब इसको अफरंट बोलता हूं इधर तभी आना जब बिल्कूल महनत करने के लिए मस्ती मजा कि यह वो सब होगा यह तुमको भी मालूम है सारी चीजे तुमको भी मालूम है बढ़ हां हमें इंपोर्टेंटली जो चीज करनी है वो है कि बहुत गोल्स के ऊपर अपने को थोड़ा सा at this point of time रहना बहुत चरूर है सी तुम्हारे पास होने का expectation से तुम्हारा नहीं है तुम्हारे parents का भी है तुम्हारे teacher का भी है तुम्हारे classes का भी है everybody has this expectation and you have this responsibility not so easy कोई भी गोल जब आप चालू करते हो तो इतना easy नहीं होता आज के तरह से देख लो सुबह जब आये थे तब यह सोच रहते एक गंड़ा बैटेंगे दो गंड़ा बैटेंगे दीरे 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 मजा आने लगा और तुम धीरे दीरे इस पूरे marathon को खतम करने लगे यह सोनो फिर तुम्हारा दिल मुलता चल ठीक है नहीं एक और टॉपिक बैड़े आते हैं बस यहीं जील और commitment हम लोग को वापस ही है एक बात रखना है जब result लेकर के आओ तो यह जरूर याद रखना कि हमारे अलावा एक और जन होगा जो बहुत कुश मैराथान है बिल्कुल मच छोड़ना मस्ती मस्ती में खतम हो जाएगा क्योंकि देख तू 11 बजे से शामवे 6 बजे तक के बैठता ना वे तू ब्रेक्स तू भी तेरा complete नहीं हो पाता तो भी नहीं हो पाता आज तू इस बात पे तो शौर है कि एक subject BCK को खतम आज तू इस क्योंकि तुमको यहां फसंद आए नहीं आए जख मारके बैठना है और जख मारके लिखना है ओनलाइन में तुम क्या बोलोगे यह हो रहा है यह चल रहा है यह होता है यह होता है तो मैट्स का मैरेथान अका भी मैरेथान आपका YouTube पे रहेगा और मैं आप सभी को कहना चाह होते हैं and let's do it बिल्कुल मत छोड़ो मतलब अगर आप इसके पहले कभी भी फेल हुए हो तो इसको बस इस attitude के साथ सौल करना attitude का पूरा का पूरा फरक है अगर इसके पहले कभी फेल हुए हो तो इस attitude से करना कि मेरे को फेल किया तो किया ही है और अगर तुम first time exam दे रहे हो इस attitude से देना कि मैं fail नहीं हो सकता है मेरे को fail होने से ज्यादा डर लगना चीए rather than pass होने से तो चले इसलों। या है और चुम्हाट होने चली, नरेके इसले हैं। फाती है दोंसा हुआ रहा है रहा है। मेरे कस भी की थेμεना सोफोनी आधे, ठेंग, यहां अफेड़ कना सब्सक्राइब चते पासान और आठ, seven and eight, मैं एकदम plan बना के देना हूँ ध्यान तर सुनना, seven and eight यह होना चाहिए कि तेरा पूरा BCR खतम हो जाए, और BCR तीन घंटे से उपर मत पढ़ना, तुम जहेल भी नहीं पाऊगे, सब्जेक्टिव ऐसा है, उसको कोई कुछ नहीं कर सकता, yes, तो तीन घंटा, तीन घंटा, अगले दो दिन में BCR खतम करो, प्लस, बच्चे वे दो दिन, मतलब जो बचावा टाइम है, तीन घंटे के अलावा, तुमने strategically क्या करना चाहिए, जो सब्जेक्ट हो गए, जैसे BCK का MCQ का MCQ दो घंटा कर लेना, इको का MCQ दो घंटा कर लेना, इससे होगा क्या theory वाले तेरे सब पहले ready हो जाएंगे, बच्चे वे दो दिन, तुने क्या करना है, मैच के MCQ, अकाउंट के MCQ, बरबर है, अब यहां तु पहुच जाएगा, मैच के MCQ, अकाउंट को सॉल्विए, अन मैच के MCQ, अकॉर्डिंगली, अब यहां पर तु पहुच जाएगा, लगबग-लगबग 10 तारिक तक है, अब इसको पैकेट में डिवाइड कर, जो सबसे लास्ट पेपर है, उसको पहले पढ़ना है, मतलब लास्ट पेपर सबसे कौन से है, बरबर, तो अगले दो दिन, मतलब 11th and 12th, तिरको सिर्फ और सिर्फ BCK and Economics के MCQ ही सॉल्व करने है, जहां MCQ में अटका, वहां concept देखना है, तो तू अपने उपर इतना confidence तो confirm रख सकता है क तो तो इतना confidence ज़रूर रख कि हां भाई तिरको आ जाएगा, तो तो confidence में रहे और MCQ सॉल्व कर, 11th, 12th, तिरे MCQ होने चीए, Economics plus BCK के, एक घंटा Economics के MCQ, एक घंटा BCK के MCQ, बचावा जो टाइम है, Maths और Accounts के Important Chapter को लिखना है, सॉल्व करना है, क्योंकि तू दिन, दिन मर नहीं करेगा, अगें, packet वो ही बनाना तेरे, दो घंटे, डाई गंटे के packet बनाना, अगें, जो hard point है वो, जैसे, तू क्या कर, 10, 12, 14, 16, 18, 20, पांच दिन, तीन सब्जेक्ट में डिवाइड कर दे, Accounts, Eco, Law की प्रैक्टिस, Maths, BCR, अगें, Law की प्रैक्टिस, देख सबसे ज् प्रैंड बजेगी न, वो होगा, Writing of Law, क्योंकि, तेरे English, Mashallah, Writing, Subhanallah, यहां तेरी गड़बड होती है, ऐसा नहीं है, तेरे को concept नहीं पता है, problem है, Writing Practice, Writing Practice उसको इतनी खतरनाक लगती है, दूसरा, BCK, हम उसको बहुत underrated लेते हैं, बहुत underrated लेते हैं, पर उसका प्रैक्टिस करना, उसका प्रैक्टिस करना, तो तुम्हारा ऐसा, अगले 5 दिन के अंदर में, 2-2 subject, 3-3 subject के packet चलने चाहिए, तो तुम पहुच जाते 20 पे, यहां तक तुम्हारा वापस से एक बार revision हो जाना चाहिए, यानि make sure 10th to 20th December, तुम्हारा यह packet में at least एक बार पूरे subject का revision हुआ हो, and when I say revision, here and after I only say solving of MCQ, मैं यहां पर revision मतलब book उठा के वापस पढ़ने को नहीं कह रहा हूँ, solving, solving, अब 20 तारिक से फिर एक बार क्या करना है, तुम्हें उल्टा जाना है, last, that is 21-22, maths के important chapter, या छोटे chapter as the case में भी, plus ECO-BC के BCR, इन 2-3 में डिवाइड कर दो, फिर, law और बचावा, maths का portion, अगले और 2 दिन, क्योंकि BCK, BCR खतम हो चुका होगा, ECO खतम हो चुका होगा, तो अगले 2 दिन, मतलब 23-24, आप क्या करो, again उठा करके, यह 2 chapter लो, maths के बचेवे, ECO का बचावा, या जो भी कुछ बचावा, फिर, balance of law and accounts, थाकि तुम जब तक क 28-29 पे पहुचो, तब तक के तुम्हारा खतम हो चुका हो, please make sure, please make sure, तुम 20 तारीक से पहले ही, RTP, MTP और mock test खतम कर दो, पिछले 2-3 साल के RTP और MTP solve करके जाओ, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, 20 तारीक से पहले, तुम पैनिक में 25 तारीक को उठाओगे, तुम पैनिक हो जाओगे, अगर एक हाथ भी सवाल नहीं जमातो, करने का ही नहीं, तुमारे पास भरपूर टाइम मिला है, एक हफता extra मिला है तुमको, भरपूर यूज करो, 20 तारीक से पहले तुमारा RTP, MTP, MTP टेस्स कतम हो जाना चाहिए, अटलीस दो, दो, तीन, तीन, जिदर से question मिल रहा है, उठाके solve कर, और कुछ, अब मैं तिरको एक बात बताता हूँ, and being completely average student, मैं तिरको एक बात बताता हूँ, being a teacher, मैंने यह नहीं बोलना चाहिए, but being a friend, मैंने यह जरूर बोलना चाहिए, yes, नहीं करना, कुछ चीजे का answer by default में accept करना, मतलब इसका answer A आता, विषय खतम, दो से तीन बार दिख रहा, तेल लगाने क्या, इसके पीछे का concept क्या है, इसका answer A है, विषय खतम, अब उसके पीछे logic ढूंगते, नहीं बैठने का, at the end, क्योंकि तुम लास्ट मोमेंट पे यहीं तुम में और पंदरा दिन होते, मैं तुमको बोलता, वापस से कंचे पढ़ ले, एक बार चाप्टर रिवाइस कर ले, यह कर ले, कुछ नहीं करने का, इसका answer A है, गेम ओवर, विषय खतम, yes, ऐसा हो सकता है, और हर बार होता है, मैं तुमें समझा रहा हूं, first paper जब उदर ब्लैंक ना हो जाओ, नहीं, तो होता क्या है, कोई बच्चा सिर्फ MCQ solve करता और उसको तीन घंटे में solve करने के नहीं, पेपर को genuinely उठा के तीन घंटे में solve करने का देखो, तुमको समझ महांगा का गडबड हो रही है, कुछ चीज़े तुमको खुद से समझ महांगा कि इसमें जादा लिखना है, इसमें जादा नहीं लिखना है, इसमें यहां पे रिस्टिक करके काम खतम हो सकता था, राइटिंग वाले paper है, ऍरखो 1.8 मिनिट का mark is game, yes, 1.8 मिनिट का mark is game, 100 mark का paper, 180 मिन्ट, 1.8 मिनिट पर mark, 5 मिनिट का question है, 9 मिनिट से जादा नहीं लगने चाहिए यह स्ट्रेट अवे टाइम जोन है वापस से सम्झाता हूँ प्लीज ध्यान दे सुन हंडेड मार्क का पेपर 180 मिनिट तीन गंट लेके जाब से 180 मिनिट 60 मिनिट पॉर 3 1.8 मिनिट पर मार्क सिम्पल कैलरेशन है किल्कुलेशन करे बगैर अगर तुम जाओगे तो गडबड करोंगे औस्ट्रेलिया ने सबसे जबरत स्टाम यहीं क्या था औस्ट्रेलिया और क्या था घार प्लियर का इतना जबरता study करके गया था कि भीया शामी है किस side ball डालता है इस player को किस side खेलना है पिछले 9 चीज़ों का उठा करके study किया था उन्होंने सेम चीज तुमको करनी है end में आ करके study करना है कि कहां गढ़बढ हो सकती है तो 20 तारीक से पहले पूरे paper solve करो सारा solving वाला पार्ट सारे paper तीन गंडे के अंदर में होते है की नहीं एक से ज्यादा paper solve कर होते है के नहीं इस से मटर की paper आनी रहा ऐसे 10-20 mcq रहेंगे आरे मैं बोलता 50 में से 30 mcq ऐसे रहेंगे जो तू आल नहीं कर पाएंगा कर तो सरी पहले दर से लड़ बाद में देखेंगे तेरा paper कैसे आता है पहले दर से तो लड़ कि तीन गंडे में paper कैसा भी जाए अच्छा जाए बूरा जाए next paper को जाने का है यह सोच रखना ही नहीं कि account paper का बिगड़ गया तो मैं next paper में जाऊंगा ही नहीं बिल्कुल यह सोच नहीं रखने की चुप चाप जाने का देने का तीन बार ऐसा हुआ है पिछले तीन अटम से देखते आने तीन बार ऐसा हुआ है बच्चा जाता पहले इसमें उसको लगत चालीस भी नहीं मिलने वाले आगे पूरे paper छोड़ देता 42 आए paper में कितना पच्चतावा हुआ रहेगा जिनमेगी में paper कैसा भी आये तुम्हारा objective यह की है white आएगा black भेजना है तुम्हारा objective क्या है क्या बुला विटमेन है white आएगा black भेजना है विशेक कतम दिमाग नहीं लगाने का paper अच्छा गया की बुरा गया कैसा गया paper में जाने के बाद किसी से को discussion नहीं करने के पूरा confidence डाउन हो जाता किसी ने पूछा भाई इसका क्या solve किया भाई पता नहीं कूछ पता नहीं यह प्लीज मेक शौर paper से पहले आप कुछ चीजे लेके जाए है पाँ पानी में ग्लुकोज और इलेक्टरॉल या जो बहुत ही ज्यादा पतले है जिनको हवा बी उडा सकती थोड़ा सा ग्लूकोज और प्लॉड यह क्यों paper में बहुत बहुत एक्जॉस्ट होते हो लिखते लिखते यह आपको रोकना है दूसरा थेयरी पेपर में भी क्या लेके जाओगे लेके जाने का टेंशन नहीं लेने का ठीक तीसरी मेजर गलती पेपर का सामने वाला पाल्ट पूरा फिल करने का आप क्या गड़बड करोगे पेपर का सा अंने का, जो पाल्ट है na, फैर्सट पाल्ट उसको पूरण कुंपलेट करने का जहाँ धाया एंसिख्यून प्रोपर बना के आने का समझे माया, मैं लटी पल पैंसील, म्ल्तिपल शार्कनर, मल् कॉच्बन रबर, तुम मान के चलो की दुनिया की हर वर्स्ची तुमारा सा साथ पहले हो सकती है समझ में आया है क्या अपने आपको दुनिया का सबसे अनलुकिएस्ट परसन मानना भाई साब एक और चीज सुनो सुनो मैं आपको जैनुविनली बता रहो ही गडबड होती है पेपर के दिन सबसे डिल्ले ढले कपड़े पहिंके जाने के हैं बिल्कुल बुचाटाक माटाक नहीं भूत नी जिप्री बनके जानेगा लड़कियों आइसा जिप्री बनके जानेगा इससे दो चीजे होंगी तुमारा पेपर भी ढंक से जाएंगा दूसरों का भविष्य बचेंगा जिप्री बनके जानेगा अन लड़कों ने बैताल शेमडया ब problem बता रहा हूं there are many centers there are many centers यहां पर प्रॉपर facilities नहीं होता है अब सुधर गोंगे अलग बाते पर मैं नैशनल लेवल की बात कर रहा हूं हर जगह इतनी अच्छी facility नहीं होती you have to make sure कि भाया तुम तुमारे हिसाब सजाओ multiple complex box multiple calculator end में calculator नहीं चल रहा हो तुम दुनिया की सारी गलत्ची तिरसाथ हो सकती है be ready दुनिया की सारी गलत्ची तिरसाथ हो सकती है be ready getting the point and please have multiple copies of haul tickets बहुत important है बाबु इसको गलती से मत लेना क्योंकि वो जो college वाले ना उनको नहीं समझता तुम जैनुइनली सर मां कसम मेरा haul ticket आया था वो कोई मां कसम बाप कसम नहीं हो अधर समझमारी बात येस चलो लास्ट पर आते हैं और marathon over करते हैं बुलो हाँ आयू रेड़े तुम भूल जाओगे में को elasticity of supply आई ला ये वर्क नहीं कर रहे गया ओ माई गॉड हाँ जी आजओ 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 elasticity of supply पहला क्या है बोलो बड़ा है पर्फेक्ली है इनलास्टिक मतलब आपका इज इक्वल टू जीरो इज इक्वल टू जीरो इज इक्वल टू जीरो कर्व कैसा रहेगा है इस ट्रेट लाइन टू वाई टू वाई पर्फेक्ली स्ट्रेट लाइन कर्व पैरलल टू वाई एक्सिस सेकेंड बूलो बिटा क्या है पर्फेक्ली इलास्टिक इस इक्वल टू अनलिमिटेड यू ठू जू एक्वल टू एक्वल टू यू एक्वल टू लाइ Nations ऑफोर्थ ले डिज्टिवली लास्टिकीज्डेटर देन 1 देखो मैंने कर वाय एकसस को कट चरते वी निकाला प्रसा प्रसेयी बनान www.beam ch.size supply curve कैसा रहीगा विटा flat and pass through y-axis pass through y-axis relatively inelastic e is less than one steepy sloped pass through x-axis oh yeah to a-cho marathonees sir बहुत मैनत किये तुम लोगो ने हाँ genuinely I am proud of you all yes और तुम बहुत जल्दी सक्सेस पाने वाले हो बस थोड़ा सा डिसिप्लीन की जरौत है थोड़ा सा डिसिप्लीन में आजाना सब सही हो जाएगा I hope you have liked the marathon हमारी मेनत सपल होगी and see you in interns for your new syllabus मैं आप लोग का बहुत जल्दी वेट कर रहा हूं मैं चाहता हूं जो मजे फन हम लोगो ने पांडेशन में किये पास्ट्राक में रेगिलर में VCR में वह सब तुम वापस से जल्दी से करो इस दान येस बाए बोलो अच्छो हां तुमको में इता थकवान नी दीकरा गाना कावा रहे मेड़सी क्या लाओ नी शलो मेरे को गाना भी नहीं आता है यार भाई चलो ठीक है एवरिवन विल सिंग विद मी येस पापा कहते हैं बड़ा ना करेगा बच्चा हमारा ऐसा काम करेगा मगर ये तो कोई न जाने ये मेरी मंजिल है का हां ये तो मजग गई बाइबाइ टेक करें ये बाइबाइ टेक करें ने घर जाओ यू हाव यू हाव एक्जाम्स मस्ति करेंगे ना इंटर पड़ा है सब करेंगे अभी जाओ कल आपका मैट्स का मैराथोन है अगेन एट इलेवन और ग्रूप पे जो भी टाइम आ जाएगा उसके उपर येस जी मैं कि चल जाएगा हां कोई प्रॉब्म में बंदास कि टाइम में क्या बेटा अब फिर काई को दिमाग लगा रही चोड़ना बुल कि लोजिकली आ जाएगा गुरूप पे लोजिकली इस से ज़्यादा की ज़रत नहीं है फिर भी मॉड्यूल पकड़ ले नोटस एक बार कर ले वापस एक बार सॉल कर ले उससे ज्यादा कुछ भी नहीं चाहिए पचास माग के लिए साट माग के लिए क्या ही करेगी तो हाँ जी अब नॉर्मन लॉस्ट जो जनरली अराइज नहीं होता अभी जैसे अगर आप बोलोगे तेंगे हाँ हाँ